Hello students, myself Dayal Choudhary, team CLC chemistry faculty. अपन पहले पंद्रहवां एपिसोड है Chemistry Punch का, पीरियडिक टेबल का अपन स्टडी कर चुके हैं। आज अपन बात करेंगे Chemical Bonding, अपना इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का episode number 16, Chemistry Punch. First question है आपका, the phosphate of a metal has the formula M P O four. मतलब मेटल फॉस्फेट का एक फॉर्मूला दे रखा है M P O four. The formula of its nitrate, अगर इसी मेटल का नाइट्रेट बनाना हो तो उसका फॉर्मूला क्या होगा? बिल्कुल सिंपल सा, आप इसको सोल्व कर लो। एम पी ओ फोर, आपको पता है इसका चार्ज क्या है, माइनस थ्री, मतलब इस पर चार्ज कितना लिया गया है, इसने प्लस थ्री चार्ज लिया है। इसी वजह से जब इसको चार्ज क्रॉस किया तो थ्री से थ्री कैंसिल और ये क्या बन गया, एम पी ओ फोर, राइट। तो मेटल आपकी कैसे है, प्लस थ्री फॉर्म में है, तो प्लस थ्री। नाइट्रेट आपका आयन क्या होता है, N O three minus, clear. तो यहां पे चार्ज क्रॉस कर दो इनका, तो एम एन ओ थ्री इसका वैलेंसी यहां लग जाएगी, तो आपका फॉर्मूला कौन सा आ गया, फोर्थ। तो fourth option is correct. Next question की अपन बात करते हैं, which one is least ionic in the following compound. In compound में सबसे कम आयनिक कौन सा है, बस इस बात को आपको बताना है। निम्न में से कौन सा यौगिक सबसे कम आयनिक है। तो सिंपल सी ध्यान रखो आप, पोलराइजेशन बताता है कोवेलेंट करेक्टर को, पोलराइजेशन पावर, पोलराइजेशन है पावर, ये किसके लिए, केटाइन के लिए। मतलब ये होता है चार्ज अपॉन साइज, जिसका चार्ज ज्यादा होगा वो पोलराइजेशन ज्यादा करेगा, उसमें कोवेलेंट करेक्टर ज्यादा होंगे। जिस केटाइन की साइज छोटी होगी उस वो पोलराइजेशन ज्यादा करेगा, उसमें कोवेलेंट करेक्टर ज्यादा होंगे। कोवेलेंट जहां करेक्टर ज्यादा होंगे वहां जाहिर सी बात है आयनिक करेक्टर उसके क्या होंगे, कम होंगे। इसी प्रकार एनाइन के लिए क्या होता है, पोलराइजेशन की बात करें, पोलराइजेबिलिटी जिसको कहा जाता है फॉर एनाइन, मतलब एनाइन का पोलराइजेशन कौन ज्यादा करेगा, तो वही चार्ज के डायरेक्टली, एनाइन का चार्ज कितना भी हो उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू, और एनाइन की साइज के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होगा। क्लियर। तो यहाँ पे एनाइन तो सब में सेम है। अब बात करते हैं केटाइन की, प्लस वन चार्ज है, इसमें प्लस टू चार्ज है, इसमें प्लस टू चार्ज है, इसमें प्लस वन चार्ज है। अब देख के तो ये लग रहा है कि इससे ज्यादा तो इन दोनों का होना है ही, क्योंकि चार्ज ज्यादा है तो पोलराइजेशन ज्यादा होगा, पोलराइजेशन ज्यादा है तो उसमें कोवेलेंट करेक्टर आपके ज्यादा है, कोवेलेंट करेक्टर ज्यादा है तो आयनिक करेक्टर कम है। लेकिन यहां पर अपन देखें ये प्लस वन में है, लेकिन इसका स्यूडो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन है। ए जी प्लस के वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन कितने हैं, तो इसके वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन, भाई आप इसका कॉन्फ़िगरेशन लिख के देख लो आप, सिंपल सा आर्गन से आगे का लिखता हूं, आर्गन, फिर आपका क्या होता है आर्गन के बाद में यहां तक तो हो गया सेम, फिर उसके बाद में फोर एस टू आपका थ्री डी टेन, फिर आपका क्या आ गया five S two four D ten. तो इसको सही तरीके से अगर अपन लिखें तो आप ये ले लो, वो तो समझ में आएगा ना। इसके अपन बात करते हैं एजी प्लस, तो इसका हो जाएगा आपका argon three D ten four S two, फिर उसके बाद में फोर पी सिक्स, फिर आपका आ जाएगा four D ten five S zero, ये तो होगा ना इसका। तो आप यहां पे देखो ये सेल तो हो गया फिनिश, अब वैलेंस सेल ये बन गया, तो कितने इलेक्ट्रॉन हो गए 18, स्यूडो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन। इन पे चार्ज प्लस टू था, लेकिन इनका कैसा है, इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन है, इनके आउटर सेल में 8 इलेक्ट्रॉन है। तो pseudo, pseudo inert gas configuration, configuration वाला केटायन ज्यादा पोलराइजेशन करता है, ज्यादा पोलराइजेशन करता है तो उसमें आयनिक कैरेक्टर ज्यादा होंगे। तो आपका यहाँ पे कौन सा आ जाएगा, AgCl, ठीक है, लिस्ट आयनिक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Formula of a metallic oxide is MO। एक मेटेलिक ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या है, MO। MO इसका मतलब ये प्लस टू में है, clear. The formula of phosphate, इसके फॉस्फेट का फॉर्मूला क्या होगा, तो बना दो सीधा सा, PO four minus three, charge cross कर दो तो M ये थ्री लग जाएगा, PO four, PO four ये इसका टू लग जाएगा, तो कौन सा है M three P O four two, आपका फोर्थ आंसर इसका हो जाएगा। क्लियर। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। The bond present in N two O four are, N two O four में कौन से बॉन्ड प्रेजेंट है, तो इसकी स्ट्रक्चर बना लो। एन डबल बॉन्ड ओ एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड होता है, फिर एन डबल बॉन्ड ओ एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड होता है, तो इसमें कौन कौन से बॉन्ड है, तो देखो कोवेलेंट बॉन्ड है, ठीक है, इसके साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, तो अपना आंसर कौन सा हो गया, थर्ड। बात समझ में आ गई, बिल्कुल सिंपल से क्वेश्चन होते हैं एग्जाम में, कोई ज्यादा टफ नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन मूव होते हैं। Which is the correct electron dot structure of N2O। तो आपको N2O की स्ट्रक्चर पता होनी चाहिए, बस N2O की स्ट्रक्चर बना के देखो, N triple bond N और इधर की तरफ ये होता है कोऑर्डिनेट बॉन्ड। कैसे, इसके वैलेंस सेल में 5 इलेक्ट्रॉन है तो 3 इलेक्ट्रॉन तो यहां आ गए और 2 इलेक्ट्रॉन अभी इसके पास पड़े हैं। क्लियर। इसके 5 होते हैं, 3 आगे, 2 इसको डोनेट कर गया, इसके 6 के 6 अभी भी पड़े हुए हैं, तो इधर की तरफ जो लोन पे डोनेट करता है उस पर प्लस और जो ले रहा है उस पर माइनस। तो कौन सी स्ट्रक्चर है आप देख लो यहां से, बस इसने कोऑर्डिनेट शो नहीं किया तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, यह आ जाएगा आपका answer second. Clear. Next question की ओर चलते हैं अपन। Boron form covalent compound due to, ये कह रहा है कि बोरॉन कोवेलेंट कंपाउंड क्यों बनाता है। कोवेलेंट कंपाउंड की कंडीशन क्या है, आयन छोटा होना चाहिए, चार्ज ज्यादा होना चाहिए, कोवेलेंट बना देगा। तो एक तो बोरोन स्मॉल साइज का है, बिल्कुल ये इसकी फेवरेबल कंडीशन है। फिर दूसरा कह रहा है हाई आयनाइजेशन एनर्जी, बिल्कुल बोरोन स्मॉल होता है, छोटा होने की वजह से इसकी आयनाइजेशन एनर्जी बहुत ज्यादा होती है, तो कभी भी बोरोन आपका प्लस थ्री केटायन नहीं बनाता है। हाँ, आपने प्लस थ्री देखा है, वो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, जैसे H three B O three, ये प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेज में होता है, ये इसका कोई आयन नहीं है। फ्री आयन कभी भी ये नहीं बनाता, जब फ्री आयन ही नहीं बनाएगा तो फिर आयनिक बॉन्ड कहां से हुआ। इसलिए हमेशा ध्यान रखो, आयनाइजेशन एनर्जी हाई होने की वजह से ये आपका आयनिक कंपाउंड नहीं बना पाता है। तो आपका ये भी सही जा रहा है, आयनाइजेशन एनर्जी हाई बता दी तो ये तो हो ही नहीं सकता। तो अपना आंसर कौन सा आ गया, फोर्थ, फर्स्ट एंड सेकंड। बात समझ में आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन चलते हैं। Among the following grouping which one represent the set of isoelectronic species. Isoelectronic species का सेट देखना है। आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज मतलब जिसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इक्वल हो। तो आ जाओ सबसे पहले NO plus. तो देखो आप नाइट्रोजन, नाइट्रोजन में जो जितना एटॉमिक नंबर होता है उसमें उतने इलेक्ट्रॉन होते हैं। नाइट्रोजन में सात हैं, इसमें कितने ऑक्सीजन में आठ हैं, एट और सेवन कितने हो गए पंद्रह, एक इसने डोनेट कर दिया तो वापस कितने हो गए चौदह इलेक्ट्रॉन। फिर ऐसे ही सी टू माइनस टू, तो यहां पे क्या हो गया सी टू माइनस टू की बात करें तो कार्बन का कितना होता है, एक कार्बन में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो में बारह, दो इसने गेन कर लिए, कितने हो गए चौदह हो गए। आगे चलते हैं ओ टू माइनस, तो ऑक्सीजन में एक में कितना होता है आठ, दो ऑक्सीजन में हो गए सोलह, एक इसने गेन कर लिया, इलेक्ट्रॉन कितने हो गए सत्रह। इसका मतलब ये आइसो इलेक्ट्रॉनिक नहीं रहा। फिर आठ और छह चौदह ये भी हो गया, तो ये वाला ऑप्शन तो गया। इसके पास आ जाओ, इसमें चौदह इलेक्ट्रॉन है, इसमें कितने हैं छह छह बारह और दो चौदह, इसमें भी है आठ छह चौदह, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन इसमें, और इसमें कितने हो गए फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन हो गए इस वाले में, तो ये गया क्लियर। इसके पास आ जाओ, एट और सिक्स कितना हो गया आपका फोर्टीन, राइट, एट और सेवन कितना हो गया फिफ्टीन, प्लस है मतलब एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, फिफ्टीन में से एक गया तो फोर्टीन, क्लियर। कार्बन के सिक्स, सेवन हाइड्रोजन के कितने, सॉरी नाइट्रोजन के, तो सेवन और सिक्स कितना हो गया थर्टीन, एक गेन कर लिया फोर्टीन। कार्बन के कितने होते हैं सिक्स, दो कार्बन है ट्वेल्व है, दो गेन कर लिए कितने हो गए फोर्टीन, मतलब ये आइसो इलेक्ट्रॉनिक का सेट हो गया। इसमें देखे एट और सेवन, एट इसके हो गए, सिक्स इसके हो गए, तो कितना हो गया, सॉरी सेवन, एट इसके सेवन इसके, तो कितना हो गया फिफ्टीन, तो ये फिफ्टीन है। फिर सेवन इसके सिक्स इसके कितने हो गए थर्टीन, और एक फोर्टीन, मतलब इसी की वजह से ये कैंसिल हो गया, समझ रहे हो ना। ऐसे आप यहाँ पे देख सकते हो। तो आपका कौन सा आंसर आ गया थर्ड, समझ में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
Coordinate covalent compound are formed by, यह कह रहा है कि coordinate covalent compound are formed by, तो उपसहसंयोजक बॉन्ड कैसे बनता है? कहने की बात सिंपल सी है, तो लोन पेयर डोनेशन से बनता है। क्लियर। इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होने से आयनिक बॉन्ड बनता है। जैसे ये है, ये बी है, इसने अपना इलेक्ट्रॉन इसको ट्रांसफर कर दिया, तब तो बन जाएगा आयनिक बॉन्ड। इसमें क्या होगा, ट्रांसफर करने से ये तो ए प्लस हो जाएगा और ये बी माइनस, अपोजिट आयन के बीच अट्रैक्शन हो जाएगा। या फिर ये मान लो ये ए है, इन्होंने एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर लिए, तो ये आपका कोवेलेंट बॉन्ड हो जाएगा। कोऑर्डिनेशन में क्या होता है कि मान लो ये ए है और ये बी है, इसके पास लोन पेयर था, इसने अपना इसको दे दिया, मतलब कि शेयर्ड इलेक्ट्रॉन एक ही एटम प्रोवाइड करवा रहा है, तो डोनेशन से बनता है, हमेशा ध्यान रखना। ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, तो ये किससे बनेगा, donation of electron. Next question की तरफ मूव होते हैं अपन। The bond that exist between NH3 BF3 is called NH3 BF3। तो ये कह रहा है कि NH3 और BF3 के बीच कौन सा बॉन्ड होता है। तो सिंपल सी चीज, NH3 का देख लें अपन। NH3 के पास लोन पेयर पड़ा है, BF3 की बात कर लेता हूं, तो BF3 में बोरॉन का हाइब्रिडाइजेशन देखो, one S two, two S two और टू पी वन, तीन बॉन्ड बना रहा है, मतलब तीन अनपेड इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो boron in excited stage first में जाएगा ये, और एक्साइटेड स्टेज फर्स्ट में जाएगा तो यहाँ पे क्या होगा, टू एस में होगा एक इलेक्ट्रॉन तो, और अपना एक इलेक्ट्रॉन ये किसमें दे देगा, टू पी में। ये हो गए दो, ये मिल गया हाइब्रिडाइजेशन बना लेंगे एस पी टू। अभी भी इसके पास एक वेकेंट ऑर्बिटल पड़ा है, मतलब ये लोन पेयर ले सकता है कोई देने वाला हो तो। तो यहाँ पे क्या होगा, ये जो बी एफ थ्री है आपको, इसको एन एच थ्री क्या करता है, लोन पेयर शेयर कर देता है। तो कौन सा बॉन्ड होगा, कोऑर्डिनेट बॉन्ड होगा। तो इनके बीच में कौन सा बॉन्ड होगा, कोऑर्डिनेट। ये JEE में क्वेश्चन पूछा हुआ, इसको थोड़ा अलग तरीके से पूछा था वहां पे, इसका दोनों का ज्योमेट्री पूछा था, तो देख लो यहाँ पे इसका एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है, ये पिरामिडल शेप है, इसका हाइब्रिडाइजेशन कैसा है, एस पी टू है, तो ये कैसा हो गया आपका, ट्राइगोनल हो गया। लेकिन जैसे ही बॉन्डिंग हो गई तो ये भी एस पी थ्री हो जाएगा और ये भी आपका एस पी थ्री हो जाएगा, तो ये भी टेट्राहेड्रल, ये भी टेट्राहेड्रल, ये पूछा गया था दोनों के लिए। यहाँ पे इसके वैलेंस सेल में सिक्स इलेक्ट्रॉन है, थ्री और थ्री सिक्स, तीन तो बोरॉन के, तीन इसने शेयर किए, इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, इसका ऑक्टेट कंप्लीट है, फाइव इसके थ्री इसके एट, लेकिन यहाँ पे दोनों का ही ऑक्टेट कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन। The structure of orthophosphoric acid. Orthophosphoric acid कौन सा होता है आपका, एस थ्री पी ओ फोर। तो सबसे पहले हाइब्रिडाइजेशन निकालो। हाइब्रिडाइजेशन निकालने का वही तरीका क्या, N is equals to V plus M minus C plus A upon two. अगर एन की वैल्यू आपकी दो आ गई तो एस पी, एन की वैल्यू तीन आ गई एस पी टू, एन की वैल्यू चार आ गई एस पी थ्री, ऐसे आगे आप बढ़ाते चलना। क्लियर? तो एन यहाँ पे क्या है, नंबर ऑफ हाइब्रिड ऑर्बिटल। तो V valence electron of central atom phosphorus है, इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, फाइव। फिर मोनोवैलेंट एटम, मोनोवैलेंट कौन, जो सिंगल बॉन्ड बनाते हैं, हाइड्रोजन हमेशा सिंगल बॉन्ड बनाता है, उनको काउंट कर दो। पॉलीवैलेंट यहाँ पे काउंट होते नहीं है, इस पर चार्ज कोई है नहीं, के केटाइन का चार्ज होता माइनस कर देते, एनाइन का चार्ज होता वो यहाँ पे प्लस कर देते, डिवाइड बाई टू। ऑक्सीजन काउंट होगा नहीं क्योंकि ऑक्सीजन पॉलीएटॉमिक आयन है, सॉरी आपका ऑक्सीजन यहाँ पे बाइवेलेंट है, जिसकी वैलेंसी वन से ज्यादा, मतलब जो पाई बॉन्ड बनाता है उसको नंबर काउंट नहीं की जाती है। तो ये कितना आ गया, फाइव और थ्री एट, एट में टू का डिवाइड कर दो, क्या आ गया फोर, मतलब हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री। तो अब इसकी स्ट्रक्चर बनाएंगे। फॉस्फोरस, सबसे पहले आप क्या करो, ऑक्सीजन जोड़ दो, सारे के सारे जोड़ दिए। फिर क्या होगा, एक ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से जोड़ दो और बचे हुए के पास हाइड्रोजन जोड़ दो। लेकिन ऐसी स्ट्रक्चर तो इसमें है नहीं, तो इसने क्या किया है, ऑक्टेट को कंसीडर किया है। ऑक्टेट कंसीडर करने का मतलब है अगर ऑक्टेट पूरा हो जाए ना तो ऑक्सीजन डबल बॉन्ड नहीं बनाती, कोऑर्डिनेट बना लेती है। तो इसमें देखो टू टू फोर टू सिक्स, और अभी इसके बाद दो है तो एट हो चुका था पहले ही, तो इसलिए यहाँ पे इसने ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना देना है। तो देखो O H, O H, O H और ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड। स्ट्रक्चर फर्स्ट आपकी यहाँ पे क्या हो जाएगी, राइट हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अपन। निम्न में से किस यौगिक में आयनिक सहसंयोजक और उपसहसंयोजक बंध है? In which of the following ionic covalent and coordinate bond are present. सबसे पहले वाटर, वाटर में सिर्फ कोवेलेंट बॉन्ड है तो ये तो गया। अमोनिया, अमोनिया के पास भी सारे के सारे कोवेलेंट बॉन्ड है, ये भी गया। सोडियम साइनाइड, सोडियम साइनाइड आ जाओ, NaCN, तो इसको तोड़ेंगे कैसे, Na plus और Cn minus, तो यहाँ पे आयनिक बॉन्ड हो गया एक तो। फिर इसका बनाओ क्या होता है, C डबल बॉन्ड और ये कोऑर्डिनेट, कोवेलेंट है, कोऑर्डिनेट है, तो आयनिक भी है इसमें, सहसंयोजक भी है और कोवेलेंट भी है, किसमें, सोडियम साइनाइड में। पोटेशियम ब्रोमाइड की बात करें तो K plus और Br minus, यहाँ पे सिर्फ आयनिक बॉन्ड है। क्लियर? तो अपना आंसर कौन सा हो गया, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। ये कह रहा है the electronegativity difference nitrogen and fluorine is greater than that between nitrogen and hydrogen, yet the dipole moment of NH3 1.5 debye is larger than that NF3 0.2 debye. This is because, ये कह रहा है कि नाइट्रोजन और फ्लोरीन में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज्यादा है किससे, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन से, फिर भी NH3 का डायपोल मोमेंट ज्यादा है किससे, NH3 का डायपोल मोमेंट ज्यादा है किससे, NF3 से। तो ऐसा क्यों, तो अपन देख लेते हैं इसको, सिंपल सा बिल्कुल आसान सा तरीका है। हाँ, तो इसके लिए क्या अपने को थोड़ा सा एक खाली स्लाइड की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो देखो N S three, N S three में आपका हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एस पी थ्री, और ये आपका N F three, N F three में हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एस पी थ्री। दोनों की स्ट्रक्चर बना ली, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन, ये इसके पास एक लोन पेयर है। वैसे ही नाइट्रोजन, फ्लोरीन, फ्लोरीन और ये फ्लोरीन, एक लोन पेयर इसके पास है। बिल्कुल सिंपल सी चीज है। अब यहाँ पे देखो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कितनी है, 3.0 और इसकी 2.1। तो यहाँ पे अगर देखा जाए बॉन्डों का अट्रैक्शन किधर है, नीचे की, एक मिनट, इनमें किधर है, ऊपर नाइट्रोजन की तरफ। तो बॉन्ड पोलैरिटी किधर जा रही है, ऊपर की ओर, और लोन पेयर की वजह से मॉलिक्यूल पोलैरिटी भी किधर जा रही है, ऊपर की ओर जा रही है। कुल मिलाकर के आपकी जो मॉलिक्यूल पोलैरिटी है और बॉन्ड पोलैरिटी है वो दोनों ऐड हो गई, इस वजह से इसका डायपोल मोमेंट क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। इधर अपन बात करें तो फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 4.0, इसकी 3.0, तो इलेक्ट्रॉनों का मूवमेंट किधर है, फ्लोरीन की तरफ। तो बॉन्ड्स की पोलैरिटी तो कहां आ रही है, नीचे की ओर, और मॉलिक्यूल लोन पेयर की वजह से मॉलिक्यूल की पोलैरिटी कहां जा रही है, ऊपर की ओर। तो ये एक दूसरे का क्या कर रही है, अपोज कर रही है, इस वजह से इसका डायपोल मोमेंट कम हो जाएगा। तो यहाँ पे मॉलिक्यूल पोलैरिटी और डायपोल पोलैरिटी, बॉन्ड पोलैरिटी एक ही डायरेक्शन में, यहाँ पे मॉलिक्यूल पोलैरिटी और बॉन्ड पोलैरिटी अपोजिट डायरेक्शन में। चलो क्वेश्चन के पास चलते हैं, अपन ऑप्शन की बात करें। पहला ऑप्शन क्या कह रहा है, in NH3 as well as NF3 the atomic dipole and bond dipole are in opposite side. ये कह रहा है कि दोनों में ही अपोजिट साइड में जा रहे हैं, तो पहला तो फॉल्स हो गया। दूसरे के पास चलें, in NH3 the atomic dipole and bond dipole are in the opposite side, क्या इसमें अपोजिट साइड में नहीं है ना, तो इसी को कैंसिल कर दो। फिर आओ, in NH3 as well as NF3 the atomic dipole and bond dipole are in same direction. तो यह कह रहा है कि इसमें और इसमें दोनों में ही सेम डायरेक्शन में है, मतलब बॉन्ड डायपोल और एटॉमिक डायपोल एक ही डायरेक्शन में, ऐसे ही इसके लिए बोल रहा है, मतलब ये भी गया। इसके पास आओ, in the atomic dipole and bond dipole are in same direction, मतलब NH3 में तो क्या है, सेम डायरेक्शन में है, तो बिल्कुल देखो आपके सेम डायरेक्शन में है। फिर कह रहा है in NF3 these are in opposite direction, और इसमें अपोजिट में बिल्कुल साफ, तो अपना कौन सा आंसर चला गया, फोर्थ आंसर। समझ में आया? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Which of the following fluoride of xenon है जीरो डायपोल मोमेंट। इसमें यह कह रहा है जीनॉन का कौन सा फ्लोराइड है जो जीरो डायपोल मोमेंट रखता है। तो इधर आ जाओ, यहाँ पे पहली बात तो ये फ्लोराइड ही नहीं है, फ्लोराइड की बात की थी, तो यहां आ जाओ, इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या आ गया, एट और टू टेन, क्लियर, तो टू का डिवाइड हो गया five, S P three A D. तो इसकी स्ट्रक्चर कैसे आएगी, xenon high electronegative axial condition पे जाएगा भाई, double bond O double bond O, और लोन पेयर कहां आ गया, यहां पे आ गया। इसका मतलब इसके लिए डायपोल मोमेंट जीरो नहीं है, क्योंकि बॉन्ड पोलर, मॉलिक्यूल पोलरिटी इधर की तरफ आ रही है। इसमें हाइब्रिडाइजेशन क्या है, sp3, तो देखो जीनॉन, ये आपका लोन पेयर आ गया, double bond oxygen, double bond oxygen, double bond oxygen, तो देखो मॉलिक्यूल पोलरिटी आ रही है, क्लियर। तो यहां पे भी नहीं है। फिर नेक्स्ट में चले XeF4, hybridisation कितना आ गया इसका, sp3d2, तो स्ट्रक्चर बना लें इसकी, ये xenon, fluorine, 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 fluorine. तो आप यहां पे देख सकते हैं आपके पास एक स्क्वायर स्ट्रक्चर बन गई, इसमें एक लोन पेयर ऊपर है, एक लोन पेयर नीचे है, तो इस लोन पेयर की वजह से पोलैरिटी नीचे, इसकी तरफ ऊपर, तो बैलेंस कर दिया। ऊपर से क्या हो रहा है, जो फ्लोरीन है वो चारों 90 के एंगल पे एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं, मतलब इसके लिए डायपोल मोमेंट आपका हो गया जीरो। आंसर कौन सा चला गया, थर्ड। क्लियर। ऐसे ही आप इसमें देख लो sp3d है, D3, ठीक है। तो इसमें अगर आप नोट करोगे चीज, तो जीनॉन पांच फ्लोरीन तो ये हो गए, सिक्स फ्लोरीन थे, और एक लोन पेयर आ गया। इस लोन पेयर की वजह से कहां चली गई मॉलिक्यूल पोलैरिटी, ऊपर की तरफ चली गई, तो म्यू is equals to इसके लिए नॉट जीरो। तो अपना आंसर कौन सा सही है, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अपन। Fluorine is more electronegative than either boron और phosphorus. What a conclusion can be draw from the facts that BF3 has no dipole moment, put PF3 dot. देखो इधर देखो, फ्लोरीन आपका जो है वो बोरॉन अथवा फास्फोरस से अधिक विद्युत ऋणी है, क्लियर। फिर भी BF3 का है ना डायपोल मोमेंट द्विध्रुव आघूर्ण है ना, वो क्या है आपका जीरो है, जबकि PF3 का डायपोल मोमेंट जीरो नहीं है। तो आ जाओ BF3 में हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, sp2, तो कोई लोन पेयर नहीं है, इसकी एक रेगुलर स्ट्रक्चर है, दिख रहा है साफ साफ। रेगुलर स्ट्रक्चर होने की वजह से यहां पे डायपोल मोमेंट हो गया जीरो, जबकि यहां पे क्या आ रहा है हाइब्रिडाइजेशन फास्फोरस का देखो sp3, तो फास्फोरस फ्लोरीन फ्लोरीन और एक लोन पेयर ऊपर है, तो इसकी वजह से ऊपर की तरफ पोलैरिटी जा रही है कि नहीं जा रही, तो इस वजह से यहां पे डायपोल मोमेंट जीरो नहीं होगा। किसकी वजह से, लोन पेयर की वजह से जीरो नहीं है। तो आ जाओ इसमें BF3 गोलाकार सममित नहीं होगा, BF3 रेखीय कहां है भाई, ट्राइगोनल है। The atomic radius, atomic radius का कोई रोल नहीं होता है भाई पोलैरिटी में, तो ये तो गए। The BF3 molecule must be planar, बिल्कुल ये प्लेनर ट्राइगोनल है, इस वजह से ये जीरो है, मैंने यही तो बताया, और क्या था। तो फोर्थ आंसर आपका करेक्ट होगा। समझ में आया? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अपन।
बहुत शानदार क्वेश्चन है। डायपोल मोमेंट ऑफ, ये आपका एक हेलोबेंजीन दे दिया, एरिल हेलाइड दे दिया, उसका डायपोल मोमेंट दे दिया आपको 1.5 डी। अब इसका पूछ रहा है तो ज्यादा कुछ नहीं करना है, ये देखो इसका ये सेंटर बना लो, ये एक दूसरे को 120 के एंगल पे बैलेंस कर गए, 120 120 120। अब बच गया कौन, ये बेंजीन पे यहां पे भी एक हेलोजन जुड़ा हुआ है, यहां पे भी एक हेलोजन, ये भी इसकी वजह से डायपोल मोमेंट था, अब एक हेलोजन की वजह से यहां होगा, तो अपना आंसर क्या आ जाएगा, वही 1.5 डे बाई। समझ में आया? बिल्कुल शानदार क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, According to Fajans rule covalent bond is favourable. ये कह रहा है कि फेजान्स रूल के अकॉर्डिंग आपको कोवेलेंट करेक्टर ज्यादा चाहिए तो क्या होगा। तो अब एक सिंपल सी चीज देख लो आप, तो पोलराइजेशन है पावर ऑफ केटाइन, केटाइन की पोलराइजेशन पावर वो होती है चार्ज अपॉन साइज। ये चार्ज भी केटाइन का है, साइज भी केटाइन की है, क्लियर। और दूसरा पोलराइजेबिलिटी देख लो, पोलराइजेबिलिटी देखी जाती है किसके लिए, एनाइन के लिए, क्लियर। तो वो होती है चार्ज, चार्ज ये किसका है, एनाइन का, और साइज, मतलब एनाइन के लिए तो चार्ज और साइज दोनों के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू, लेकिन केटाइन के लिए चार्ज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू और साइज के इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू। अब देखो फेजान्स ने क्या कहा था, कोई भी आयनिक, आयनिक बॉन्ड कैसे बनता है, ए है बी है, ये इसको इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कर देता है, आयनिक बॉन्ड बन गया। लेकिन फेजान्स ने यह कहा था अगर आपका केटाइन बहुत ज्यादा छोटा हो गया या फिर इसके ऊपर चार्ज ज्यादा आ गया, चार्ज ज्यादा आने का मतलब वो छोटा ही हो जाएगा कुल मिलाकर के, सिंपल सी चीज है एकदम। और एनाइन पे जितना ज्यादा चार्ज होगा तो वो बड़ा होता जाएगा, या फिर एनाइन जितना बड़ा होगा तो ऐसे में क्या करेगा, ये इसके इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर मूव करेगा, जिससे इसकी शेप क्या हो जाएगी, थोड़ी बिगड़ जाएगी। और जो इलेक्ट्रॉन इसने ट्रांसफर किया था वो इन दोनों के बीच शेयरिंग के रूप में आ जाएगा, मतलब एक आयनिक कंपाउंड में कोवेलेंट करेक्टर जनरेट हो जाएंगे। ये तो फेजान्स रूल था। ऐसा नहीं है कि केटाइन ही एनाइन का पोलराइजेशन करता है, आपका एनाइन भी केटाइन का पोलराइजेशन करता है, लेकिन केटाइन की साइज छोटी होने की वजह से इतना ज्यादा अप्रोच नहीं कर पाता एनाइन, इस वजह से अपन जनरली यही कहते हैं कि केटाइन एनाइन का पोलराइजेशन करता है। क्लियर? तो अब आ जाओ, मैंने पहले बता दिया कोवेलेंट करेक्टर ज्यादा होंगे पोलराइजेशन ज्यादा होगा, तो आ जाओ कोवेलेंट करेक्टर कब ज्यादा होंगे, लार्ज साइज केटाइन। नहीं भाई, अगर केटाइन की साइज लार्ज कर दी तो पोलराइजेशन पावर कम होगी, पोलराइजेशन पावर कम होगी तो कोवेलेंट करेक्टर कम हो गए, इसका मतलब ये तो नहीं होगा। लार्ज साइज केटाइन ये गया, मतलब आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। स्मॉल केटाइन बिल्कुल ये बात सही है, लार्ज एनाइन, एनाइन बिल्कुल ज्यादा बड़ा होना चाहिए, तो आपका कौन सा आंसर आ गया, थर्ड। स्मॉल केटाइन बात सही है, स्मॉल एनाइन तो फिर गया, इसकी वजह से चला गया ये, ये दोनों इसकी वजह से कैंसिल हो गए थे, तो ऐसे मिला के इसमें ये भी गलत था। तो बस ये ध्यान रखना, ये दोनों फेवरेबल कंडीशन होगी, तो आपका आंसर कौन सा चला गया, थर्ड। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन मूव होते हैं। अब अपन बात करते हैं सत्रहवें क्वेश्चन की, सेवनटीन।
Choose the correct statement. आपको यहाँ पे इनमें से सही कथन कौन सा है उसको पहचानना है, ठीक है। एनायन पोलराइजेशन is more, ये कह रहा है कि जो ऋणायन है उसकी ध्रुवणता अधिक होती है, किसके द्वारा? उच्च आवेशित धनायन के द्वारा। मतलब कि अगर केटाइन पर ज्यादा चार्ज है तो वो एनायन का पोलराइजेशन ज्यादा करेगा। तो पहले सबसे पहले देखते हैं पोलराइजेशन में होता क्या है। पोलराइजेशन पावर की अपन बात करें, ये पॉजिटिव जो चार्ज होता है, चार्ज ऑफ केटाइन, उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है, और साइज ऑफ केटाइन उसके ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होता है। ऐसे ही अपन बात करें जो पोलराइजेशन है, नेगेटिव चार्ज है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है, और साइज ऑफ एनायन, एनायन की साइज के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है। बस ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, ये ध्यान में तो सवाल हो जाएगा। कैसे हो जाएगा देखो, ये कह रहा है कि उच्च आवेशित धनायन है, मतलब कि हाईली चार्ज्ड जो केटाइन है वो एनायन का पोलराइजेशन ज्यादा करता है। तो यहां देख लो, बिल्कुल पॉजिटिव चार्ज ज्यादा है तो पोलराइजेशन पावर उसकी ज्यादा होगी। फिर कह रहा है छोटे आयन में एक ऋणायन को ध्रुवित करने की न्यूनतम क्षमता होती है। तो अगर इनमें से देखें, अगर आयन आपका कैसा है, छोटा है साइज, अगर इसकी साइज क्या है, छोटी है, तो पोलराइजेशन पावर कम होगी, तो गलत है। अगर साइज ज्यादा होगी, ठीक है, तो पोलराइजेशन पावर कम होगी, लेकिन अगर साइज आपकी कम है तो पोलराइजेशन पावर ज्यादा होगी, क्योंकि जो केटाइन की साइज है उसके ये कैसा जाता है, इन्वर्सली जाता है। तो ये वाला तो आपका स्टेटमेंट गलत हो गया, क्लियर। फिर कह रहा है small anion has minimum polarizability, ठीक है, ये पोलराइजेबिलिटी की बात कर रहा हूं। तो ये कह रहा है जो छोटा ऋणायन है उसकी अधिकतम ध्रुवणता होती है। तो यहां पे देखो एनायन की साइज ज्यादा होगी तो उसका पोलराइजेशन ज्यादा होगा, पोलराइजेबिलिटी उसकी क्या होगी, ज्यादा होगी। और अगर साइज स्मॉल हो गई तो ये भी कम होगी। तो इसके अंदर देखा जाए तो ये भी फॉल्स हो गया। तो आपका कौन सा सही है, ये सिंपल सी चीज है, केटाइन पर जितना ज्यादा चार्ज होगा उसकी पोलराइजेशन पावर उतनी ज्यादा होगी, और जितनी पोलराइजेशन पावर ज्यादा होगी वो एनायन का पोलराइजेशन उतना ही ज्यादा करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 18, The charge and size ratio of cation determines its polarizing power. Which one of the following sequence represents the increasing order of the cationic species, cationic species? Potassium, calcium, magnesium ion and beryllium ion. यह कह रहा है कि एक धनायन है मतलब केटाइन है, उसके चार्ज का और आकार का ये रेशियो आपको, ठीक है, ये किसको, ध्रुवण शक्ति को मतलब पोलराइजिंग पावर को इफेक्ट डालता है ये वाला। क्लियर? कैसे डालता है, अभी थोड़ी देर पहले देखा था, केटाइन के रेस्पेक्ट में ही देख लेते हैं। तो पोलराइजेशन पावर है, पोलराइजेशन पावर है वो क्या होती है, चार्ज ऑफ केटाइन उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू और साइज ऑफ केटाइन उसके ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू। मतलब पोलराइजेशन पावर के लिए कंडीशन हो गई, जो चार्ज है किसका, केटाइन का, वो तो होना चाहिए ज्यादा, और जो साइज है केटाइन की वो होनी चाहिए कम। ये Best कंडीशन हो गई। तो यहां पे देखा जाए तो इसमें देखो ये एक स्पीसीज ऐसी है जिसका चार्ज कम है, बाकी इन सब में चार्ज इक्वल है, ठीक है। तो चार्ज प्लस वन से चार्ज प्लस टू ज्यादा है, मतलब कि पोटेशियम से तो इन सबकी पोलराइजेशन पावर ज्यादा होनी है, किनकी, कैल्शियम की, बेरिलियम की और मैग्नीशियम की। सिंपल सी चीज है। अब आपको इसके अंदर देखना होता है सिंपल सा कि पोलराइजेशन कौन ज्यादा करेगा, तो पोटेशियम तो सबसे कम हो ही गया, इसमें तो कुछ सोचने की जरूरत है ही नहीं। उसके बाद में देखें, उसके बाद में अपने को देखना है जैसे beryllium plus two, magnesium plus two और एक आपको दिया गया है कैल्शियम प्लस टू, और यहां आपका होता है पोटेशियम प्लस। पीरियडिक टेबल में यही इनकी पोजीशन होती है। तो देखो साइज की बात करूं, इससे बड़ा ये है, इससे लार्ज ये है, क्लियर, और इससे भी लार्ज कौन है, पोटेशियम, ठीक है। तो साइज लार्ज होगी तो पोलराइजेशन पावर कम होगी, तो सबसे कम पोलराइजेशन पावर किसका हो गया, पोटेशियम का। इससे ज्यादा पोलराइजेशन पावर किसका हो गया, कैल्शियम प्लस टू का। इससे ज्यादा पोलराइजेशन पावर किसका हो गया, मैग्नीशियम प्लस टू का। और सबसे ज्यादा पोलराइजिंग पावर किसकी होगी, प्लस टू की। या यूं देख लो, इन तीनों का तो आप चार्ज से डिसाइड कर, साइज से डिसाइड कर दो, और इसका चार्ज से, इस पर चार्ज कम है तो सिंपल सी बात है इसकी पोलराइजिंग पावर कम है। तो अपना आंसर मैच कौन सा कर रहा है, थर्ड। तो अपना एटीन्थ क्वेश्चन है, उसका आंसर अपना कौन सा हो जाएगा, थर्ड।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करता हूं, क्वेश्चन नंबर 19, lithium chloride, rubidium chloride, beryllium chloride and magnesium chloride the compound with the greatest and least ionic character respectively are. मतलब कि आपको लिथियम, रूबिडियम और बेरिलियम और मैग्नीशियम क्लोराइड दिए गए। इनमें यह देखना है कि आयनिक करेक्टर किसमें तो मैक्सिमम है और किसमें मिनिमम है। क्लियर? तो देखो इसके लिए कंडीशन देखो, कंडीशन है for best ionic bond. Ionic bond कब Best बनेगा इसके लिए कंडीशन है large size of cation. Cation की साइज क्या होनी चाहिए? लार्ज होनी चाहिए। दूसरा कंडीशन है low ionization energy of cation. तो ये तो केटाइन से रिलेटेड हो गई दो condition, condition first, condition second. Clear? और एनाइन से रिलेटेड कंडीशन क्या होती है? स्मॉल एनाइन होना चाहिए। एनाइन कैसा होना चाहिए? स्मॉल, और हाई इलेक्ट्रॉन एफिनिटी होनी चाहिए। दो कंडीशन हो गई ये एनाइन से रिलेटेड। ध्यान से समझ लो ऐसा कैसे, अगर केटाइन आपका स्मॉल हो गया और एनाइन लार्ज हो गया तो उस कंडीशन के अंदर क्या होगा, आपका फेजान्स रूल लग जाएगा, पोलराइजेशन ज्यादा हो जाएगा, तो कोवेलेंट करेक्टर आ जाएंगे। हमेशा ध्यान रखो आयनिक बॉन्ड कब बनता है? इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर से। तो इसमें क्या होता है, केटाइन होता है आपका, वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करता है, वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है। समझ गए? एक एटम इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, जो जो डोनेट करने वाला है उसकी आयनाइजेशन एनर्जी कम होनी चाहिए, तभी तो वो डोनेट कर पाएगा। और दूसरा उसको गेन करता है, तो गेन करने वाले की इलेक्ट्रॉन को गेन करने की एबिलिटी ज्यादा होनी चाहिए, वो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी से देखी जाती है। तो आयनाइजेशन एनर्जी कम हो और जो आपका एनाइन है उसकी क्या हो, ये ज्यादा हो। क्लियर? तो यहां पे आ जाओ, सबसे पहले अपने को क्या देखना है, यहाँ पे एनाइन तो सब में सेम है, तो इन केस की तो अपने को यहाँ पे डिस्कशन में नहीं लेना है। अब बच गए कौन से, ये दो केस, केटाइन को देख के डिसाइड करेंगे। एनाइन तो सब में सेम है तो एनाइन की यहां बात नहीं होगी। फिर देखना है आपको क्या मैक्सिमम देखना है ना सबसे पहले करेक्टर, तो मैक्सिमम करेक्टर देखना है तो वो स्पीसीज ढूंढो जिसकी आयनाइजेशन एनर्जी सबसे कम है, ऐसा केटाइन। तो देखो इनके अंदर देखा जाए आयनाइज, इनमें से सबसे लार्ज साइज का कौन है, रूबिडियम। सबसे लार्ज साइज कौन है, रूबिडियम। ये देख लो, लिथियम हो गया, बेरिलियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, और कौन दिया है यहाँ पे, बस इसी को दिया है। और यहाँ पे कौन दिया है, यहाँ पे सोडियम होता है, पोटेशियम होता है और रूबिडियम होता है। साइज की मैं बात करूं तो साइज का ऑर्डर यही होता है, फिर उसके बाद में ये होते हैं सारे, और फिर लास्ट में ये आ जाता है, ये, फिर ये। तो सबसे लार्ज साइज कौन है? रुबिडियम। और इनमें से सबसे लो आयनाइजेशन एनर्जी भी इसी की है, तो सबसे लार्ज यही है जो भी दे रखे हैं उनमें से, और आयनाइजेशन एनर्जी भी सबसे कम किसकी है? रुबिडियम प्लस। तो आपका यहां पर ये Best आयनिक बॉन्ड बनाएगा। तो ऐसा ऑप्शन अपना कौन सा है? एक तो ये है और एक ये है। अब मिनिमम आयनिक करेक्टर देखने, मिनिमम आयनिक करेक्टर उसमें होंगे जिसमें केटाइन सबसे स्मॉल होगा। केटाइन सबसे स्मॉल कौन सा है? बेरिलियम, मतलब इसकी आयनाइजेशन एनर्जी सबसे ज्यादा है, तो ये आ गया बेरिलियम। तो आपका लीस्ट कौन होगा आयनिक करेक्टर वाला? बेरिलियम क्लोराइड, तो ये आ रहा, मतलब अपना आंसर कौन सा आ गया? सेकंड। क्लियर? हाँ, तो अब अपन बात करते हैं 20 के क्वेश्चन की। Which of the following has P pi D pi bonding. आपको यहां पूछ रहा है कि इसमें P pi D pi bond होता है, ठीक है। तो इसके लिए एक बहुत शानदार फंडा देता हूं आपको। अगर आपके जो दोनों एटम है स्पीसीज में जितने भी एटम है आपके, अगर वो सारे के सारे सेकंड पीरियड से है ना, तो वहां पर तो डी ऑर्बिटल तो होता ही नहीं है, तो वहां पर डी पाई बॉन्ड तो आने की पॉसिबिलिटी है ही नहीं। तो आप यहाँ पे देखो, ये किससे बिलोंग करता है? सेकंड पीरियड से। ये किससे बिलोंग करता है? सेकंड पीरियड से, मतलब यहाँ पर पी पाई डी पाई नहीं है। ये किससे बिलोंग करता है? सेकंड पीरियड से। ये किससे करता है? सेकंड पीरियड से, यहाँ पे भी नहीं है। ये आपका सेकंड पीरियड से हो गया, और ये भी आपका किससे हो गया? सेकंड पीरियड से, तो यहाँ पे भी नहीं है। ये आपका किससे हो गया? थर्ड से, और ये आपका किससे हो गया? सेकंड से, तो यहाँ पर प्रेजेंट है। अब आप कहोगे कि जरूरी थोड़ा ही वहां पी पाई पी पाई भी तो हो सकता है, एक ही पाई बॉन्ड है, तो ऐसा नहीं है। देखो मैं बताता हूं आपको, एक चीज याद रखो आप तो simple C, if a central atom belong, if central atom belong to third and higher period and pi bond present, then 100% p pi d pi bond present. इसका मतलब है अगर आपका सेंट्रल एटम थर्ड पीरियड से बिलोंग कर रहा है और उसमें पाई बॉन्ड है स्पीसीज में, तो वहां पर 100% p pi d pi bond मिलेगा। अगर एक ही पाई बॉन्ड है तो वो पी पाई डी पाई होगा, अगर दो है तो देखना पड़ेगा कि उनमें से पी पाई पी पाई है या नहीं है, लेकिन पी पाई डी पाई तो होगा ही होगा। तो ये अपना आंसर चला गया, ठीक है। ये तो अपना डायरेक्ट ट्रिक से एग्जाम में क्या करना होता है, स्मार्ट वर्क करना होता है, टाइम अपने को बचाना होता है, ठीक है। और अगर इस चीज को आप समझना चाहें तो आप यूं देख सकते हैं, जैसे इसका आपको पता करना है तो हाइब्रिडाइजेशन निकालो। हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गया, sp2। फिर इसकी स्ट्रक्चर बनाओ तो आपको पता है एनायन हमेशा सिंगल बॉन्ड से जुड़ता है। फिर अगर आपका सेंट्रल एटम सेकंड पीरियड से है तो ऑक्सीजन क्या करेगी, वहां पर है अगर ऑक्टेट कंप्लीट हो गया तो कोऑर्डिनेट बॉन्ड से जुड़ेगी, और अगर ऑक्टेट कंप्लीट नहीं हुआ तो वो डबल बॉन्ड से जुड़ेगी। तो अभी तो ऑक्टेट पूरा नहीं हुआ है तो आने वाली ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से जुड़ जाएगी। अब देखो पांच इसके हैं, दो यहां पे सात और एक इसने शेयर कर दिया आठ, ऑक्टेट कंप्लीट। आने वाली ऑक्सीजन कोऑर्डिनेट बॉन्ड से जुड़ेगी। इधर की तरफ क्यों गया, क्योंकि इसका तो ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, तो इसके तीन इलेक्ट्रॉन तो यहां शेयर हो गए, बच गए दो, दो इसको डोनेट कर गया। क्लियर। अब ये पाई बॉन्ड आ गया। अब ये कैसा है पाई बॉन्ड, तो आप इसको यूं समझ सकते हैं। नाइट्रोजन का कॉन्फ़िगरेशन लिखो one S two, two S two, two P three, तो ये तो आपका क्या हो गया, टू एस हो गया, ये आपका क्या हो गया, टू पी हो गया, वन टू वन टू थ्री, यही तो होगा ना। अब हाइब्रिडाइजेशन लेना है तो हाइब्रिडाइजेशन ले लो sp2, ये हो गया। मतलब है एक आपके पास नॉन हाइब्रिड ऑर्बिटल यहां पर बचा हुआ है जो ये है। फिर उसके बाद में ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का देखो one S two, two S two, two P four. अब ओ माइनस का क्यों नहीं लिख रहा, क्योंकि पाई बॉन्ड तो न्यूट्रल ऑक्सीजन के साथ है ना, तो न्यूट्रल ऑक्सीजन का मैं यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन काम में ले लूंगा। ये आ गया two P four, one two three और ये फोर। अब एक चीज हमेशा ध्यान में रखो आप, वो क्या, जब कोई मॉलिक्यूल है उसमें सेंट्रल एटम के तो हमेशा हाइब्रिड ऑर्बिटल बॉन्ड बनाते हैं और साइड एटम के नॉन हाइब्रिड ऑर्बिटल काम में आते हैं। तो इसका तो हाइब्रिड ऑर्बिटल बन चुका है, तो इसको कैसे शो करोगे हाइब्रिड ऑर्बिटल को, यूं ये आ गया वन टू थ्री, तो ये तो हो गया ये एक ये, और ये नॉन हाइब्रिड अभी भी यहाँ पे पड़ा है एक, और ये आपके कौन से हो गए, sp2 वाले हाइब्रिड हो गए। अब यहां पर क्या होगा, सबसे पहले एनायनिक ऑक्सीजन है, तो एनायनिक ऑक्सीजन इसके साथ आपकी सिंगल बॉन्ड से जुड़ जाएगी। क्लियर, अपना इलेक्ट्रॉन यहां शेयर कर लेगी, ठीक है। फिर उसके बाद में न्यूट्रल ऑक्सीजन है, न्यूट्रल ऑक्सीजन इसके साथ शेयर करके यहां पे बन जाएगी सिग्मा बॉन्ड। दूसरा पाई बॉन्ड आएगी, तो हाइब्रिड ऑर्बिटल पाई बॉन्ड तो बनाता नहीं है, पाई बॉन्ड कौन बनाता है, नॉन हाइब्रिड ऑर्बिटल। तो ये जो ऑक्सीजन है इसका एक इलेक्ट्रॉन तो कंज्यूम हो गया यहाँ, और ये दूसरे वाला जो ऑक्सीजन है वो कहां पर आ जाएगा, इसका दूसरा इलेक्ट्रॉन है इस ऑक्सीजन का, वो यहां आ जाएगा, और ये बन गया पाई बॉन्ड। और ये पाई बॉन्ड कैसा है, sp2। तो यहां पे देखो इसका भी पी ही इन्वॉल्व हुआ था, इसका ये पी इन्वॉल्व हो रहा है ना, साफ साफ दिख रहा है ना, नॉन हाइब्रिड पी पड़ा है ये अभी टू पी, ठीक है। तो इसका पी इन्वॉल्व हुआ कि नहीं हुआ नाइट्रोजन का, ऑक्सीजन का भी कौन सा non hybrid P orbital involve हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इसलिए ये बॉन्ड कैसा है, पी पाई पी पाई। बात आ गई समझ में, बिल्कुल सिंपल सा है।
ऐसे ही आप इसके लिए अप्लाई करके देख लेना, ऐसे ही इसके लिए अप्लाई करके देख लेना। इसका और देख लेते हैं अपन, ठीक है। तो वहां पे क्या होगा, सल्फर है तो इसका हाइब्रिडाइजेशन देखो, सल्फर का, सल्फर का हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, यहां पे देखा जाए सिक्स और टू एट, यहां पे हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री आ जाएगा इस मॉलिक्यूल में सल्फर का, क्लियर। तो फिर वही आप बनाने पे आ जाएं, सल्फर है one S two, two S two, two P six, three S two, three P four, right. तो इसको देखें अपन, यह आ गया आपका ground state three S two, three P four, one two three four, और ये टू इसके हो गए। इसके पास थ्री डी वैकेंट पड़ा है, वन टू थ्री फोर फाइव, ये आ गया थ्री डी वैकेंट पड़ा है। तो आप यहाँ पे देखो तीन साइड एटम है, मतलब तीन सिग्मा है, तीन सिग्मा है मतलब तीन अनपेड इलेक्ट्रॉन तो आपको चाहिए ही चाहिए। अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने, दो है, मतलब कि सल्फर इन ग्राउंड स्टेट में तो ये हो गया। अब एक्साइटेशन की जरूरत है, तो sulphur in first excitation state, तो एक्साइटेड स्टेज में बनाएंगे तो यहां से एक इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड होके आगे वाले में चला जाएगा, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, वन टू थ्री फोर फाइव, ये थ्री डी, ये थ्री पी फोर और ये थ्री एस। तो देखो ये दो है ही, यहां से एक इलेक्ट्रॉन निकल के आगे चला गया, बात खत्म। हाइब्रिडाइजेशन क्या था, एस पी थ्री, तो हाइब्रिडाइजेशन में तो यही आएगा ना, यह हाइब्रिडाइजेशन हो गया एस पी थ्री, क्लियर। तो अब क्या होगा आगे, ये एक जगह आ जाएंगे आपके वन टू थ्री फोर, तो ये आगे सारे के सारे एस पी थ्री बोले जाएंगे, ये दो इलेक्ट्रॉन है, फिर ये ये ये। अब आगे ये क्या है, डी है, वन टू थ्री फोर फाइव, ये थ्री डी है, उसके अंदर ये एक इलेक्ट्रॉन पड़ा है, क्लियर। फिर अभी मैंने बताया था न्यूट्रल ऑक्सीजन हमेशा सिंगल बॉन्ड से, तो ये सॉरी एनायनिक ऑक्सीजन हमेशा सिंगल बॉन्ड से, तो दो ऑक्सीजन है जिन पे एनायन है, तो ये यहाँ पे सिंगल बॉन्ड से जुड़ जाएगी, ऑक्सीजन जो आएगी वो ओ माइनस, दूसरे वाली नेगेटिव सिंगल बॉन्ड से जुड़ जाएगी। अब न्यूट्रल है तो अगर सेंट्रल एटम आपका थर्ड पीरियड से है ना, तो आप ऑक्टेट कंप्लीट हो या नहीं हो, न्यूट्रल ऑक्सीजन हमेशा ही डबल बॉन्ड से जोड़ दो। उसका रीजन क्या है, क्योंकि जो थर्ड और हायर पीरियड के होते हैं ना, वो उनके पास वेकेंट डी ऑर्बिटल होता है, तो वो अपनी वैलेंसी को एक्सपेंड कर सकते हैं, तो वो ऑक्टेट से ज्यादा भी आपके रख सकते हैं इलेक्ट्रॉन, मतलब कि एक्सपेंशन हो जाएगा ऑक्टेट का यहाँ पे। तो न्यूट्रल ऑक्सीजन यहाँ पे जुड़ जाएगी ये, ठीक है, अब न्यूट्रल ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से जुड़ेगी तो दूसरे वाला पाई बॉन्ड होगा, क्योंकि इसका नॉन हाइब्रिड ऑर्बिटल काम में आ गया, यहाँ पे ये बन गया। क्लियर? तो यहाँ पे देखो ऑक्सीजन का कॉन्फ़िगरेशन देखें, one S two, two S two, two P four. अगर टू पी फोर को आप रिप्रेजेंट करोगे तो कैसे करोगे, two P four, one two three four. तो आप देखो एक ने तो यहां आ गया, अब दूसरा इस नॉन हाइब्रिड पी से कहां चला जाएगा, यहां पे। तो यहां पे कौन सा बॉन्ड बन गया, पाई बॉन्ड बन गया। और ये पाई बॉन्ड कैसा बना, इसका तो पी इन्वॉल्व हो रहा है, इसका डी, तो ये क्या आ गया, पी पाई डी पाई। कहने का मतलब इसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है यूं। तो अभी देखो इसके पास एक तो लोन पेयर पड़ा है, तो ये रहा लोन पेयर। फिर क्या होगा, नेगेटिव ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड से, ये सिंगल बॉन्ड से जुड़ गई, और न्यूट्रल ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से जुड़ गई। ये एक पाई बॉन्ड आया, वो कैसा आया, पी पाई डी पाई आ गया, वो रहा। तो अपना आंसर कौन सा गया, फोर्थ। तो दोनों तरीके मैंने आपको बता दिए एग्जाम में कैसे आपको इसको स्मार्ट वर्क करना है और कैसे आपको यहाँ पे समझना है इस चीज को। Clear? Next question, which type of overlapping result in the formation of a pi bond. निम्न में से किस प्रकार के अतिव्यापन के द्वारा एक पाई बंध का निर्माण होता है? तो देखो इसमें थोड़ी सी अपन थ्योरी पढ़ लेते हैं। क्लियर? आपको वहीं से वो चीजें समझ में आ जाएंगी। तो देखो अपन सबसे पहले देखते हैं hybrid orbital. Orbital always form sigma bond. Hybrid orbital हमेशा ही सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं, क्योंकि हाइब्रिड ऑर्बिटल क्या होते हैं, डायरेक्शनल होते हैं सारे के सारे। ठीक है, फिर आप यहां पे देखो एक्सेप्शन है इसमें, बेंजाइन। इसमें क्या होता है, hybrid orbital form pi bond. आप इसको यूं समझ लो, ये आपके पास बेंजीन है, ठीक है, ये बेंजीन हो गया। अब इसमें हर कार्बन एटम आपका कैसा होता है, sp2 hybrid होता है। क्लियर? यहाँ पे हर कैसा होता है, sp2 hybrid orbital होता है। क्लियर? तो अब यहाँ पे क्या होगा, एक पाई बॉन्ड जो नॉन हाइब्रिड था वो बना चुका है ऑलरेडी। अब यहाँ पे जो इसके हाइब्रिड लोब होती है ना, वो ही ओवरलैपिंग करके क्या बनाती है, पाई बॉन्ड। तो एक पाई बॉन्ड ये हो गया, एक पाई बॉन्ड ये हो गया। तो जो एक्स्ट्रा पाई बॉन्ड बना है ना वो sp2 sp2 overlapping से ही बना है। तो इसका मतलब ये नहीं कि इसका हाइब्रिडाइजेशन आप चेंज करके, इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन आप चेंज करके sp मान लो, नहीं, ये आपका sp2 ही रहेगा और ये sp2 ही होगा। तो sp2 की तो लोब एक ही तरफ होती है, तो इसकी ओवरलैपिंग एक ही डायरेक्शन में हो पाती है, इस वजह से ये बहुत ही वीक होता है एक्स्ट्रा पाई बॉन्ड बना। इसी वजह से जो बेंजाइन होती है वो कभी फ्री स्टेट में एग्जिस्ट नहीं करता, ये इंटरमीडिएट फॉर्म में बनता है, इसका लाइफ पीरियड बहुत ही कम होता है। तो खैर अपन इसकी बात नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गई अपने कि आपके क्या होता है, हाइब्रिड ऑर्बिटल हमेशा कौन सा बॉन्ड बनाते हैं, sigma. Non hybrid orbital form sigma and pi bond. कैसे, देखो सबसे पहले एस, एस एस से जब भी मिलेगा तो ऑलवेज सिग्मा बॉन्ड बनेगा, ऑलवेज सिग्मा। एस पी के साथ मिलेगा तब भी आपका ऑलवेज सिग्मा बॉन्ड बनेगा। उसका रीजन क्या है, एस पी के साथ हमेशा ऐसे ही ओवरलैपिंग करेगा डायरेक्शनली, तो यहां पे सिग्मा बनेगा। अगर आप इसके साथ यूं करना चाहोगे तो एक ऑर्बिटल को एक्सप्लेन करने के लिए क्या करते हैं, दो वेव साइन काम में आते हैं, प्लस और माइनस। तो जैसे इसका ये हो गया प्लस प्लस, इधर की तरफ माइनस माइनस, तो देखो ये एक तो अट्रैक्शन से मिल रहा है, एक रिपल्सन से। आप देखोगे अपोजिट के साइन में मैं यहाँ पे अट्रैक्शन क्यों बोल रहा हूँ, रिपल्सन क्यों बोल रहा हूँ, तो ये साइन है, कोई चार्ज नहीं है। यहाँ पर प्लस प्लस से मिलता है या माइनस माइनस से मिलता है, उसको तो कहा जाता है अट्रैक्शन, ठीक है। और प्लस का माइनस से आता है वो होता है रिपल्सन। तो एक लोब अट्रैक्शन से मिलेगी, एक किससे, रिपल्सन से। तो ऐसे में इफेक्टिव ओवरलैपिंग नहीं हो पाएगी। इस वजह से पी हमेशा डायरेक्शनली ही आकर के, फेस टू फेस आकर के इससे ओवरलैपिंग करता है, इस वजह से यहां हमेशा सिग्मा बनेगा। अब आता है पी, पी पी अगर कैसा हो गया, एक्सियल ओवरलैपिंग करता है, मतलब ये पी हो गया और ये दूसरा पी हो गया। एक्सियल अगर ओवरलैपिंग करता है तो इनके बीच हमेशा सिग्मा बॉन्ड बनेगा, तो क्या होगा, सिग्मा बनेगा। लेकिन अगर पी पी के साथ साइड टू साइड बोले तो कोलेटेरियल ओवरलैपिंग करता है, तो देखो ये और ये, तो ये प्लस ये माइनस ये प्लस ये माइनस, तो ये भी अट्रैक्शन से मिल रहा है, ये भी अट्रैक्शन से, साइड टू साइड ओवरलैपिंग कर रहा है, तो वो बनेगा पाई बॉन्ड। तो आप हमेशा ध्यान रखो, फेस टू फेस ओवरलैपिंग होती है नॉन हाइब्रिड ऑर्बिटल में तो सिग्मा बनता है, और साइड टू साइड होती है तो पाई बॉन्ड बनता है। तो अब अपना अपने पीछे आ जाओ क्वेश्चन पे।
अब यहां से देखो, अब एक्सियल, अब इसमें तो एक्सियल की बात ही नहीं होती क्योंकि एस एस तो कैसा होता है, स्फेरिकल होता है, तो उसकी तो कोई डायरेक्शन ही नहीं होती और ये हमेशा ही सिग्मा बॉन्ड बनाता है, तो ये तो गया। फिर उसके बाद में मैं बात करता हूं किसकी, इसकी लेटेरियल ओवरलैपिंग पीपी। तो पीपी अभी बताया था कोलेटेरियल होता है, तो यूं और ये यूं, तो आपस में कौन सा बॉन्ड बनाता है, पाई बॉन्ड। तो अपना आंसर कौन सा हो गया, ये पाई बॉन्ड। फिर एक्सियल पीपी, एक्सियल से मैंने अभी बताया था, एक्सियल का मतलब यूं, और तो एक्सियल होता है तो यहां पे कौन सा बॉन्ड बनता है, सिग्मा बॉन्ड बनता है, तो यहां पे तो पाई का तो सवाल ही नहीं उठता। एक्सियल ओवरलैपिंग एसपी, तो मैंने पहले कहा था इसके साथ हमेशा एक्सियल ही ओवरलैपिंग हो पाएगी, ये वाली ओवरलैपिंग तो ये करता नहीं है, और यहां पे ये ओवरलैपिंग होगी तो सिग्मा बॉन्ड बनेगा। तो आप देखो ये भी नहीं होगा क्योंकि इसमें भी सिग्मा बनने वाला है, इसमें भी आपका सिग्मा बनने वाला है, इसमें आपका सिग्मा बनने वाला है, और यहां पे आपका कौन सा बनने वाला है, पाई। तो अपना आंसर हो गया सेकंड। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन चलते हैं। How many sigma and pi bonds are there in the molecules of a tetracyanoethylene? यह कह रहा है टेट्रासाइनोएथिलीन अणुओं में कितने सिग्मा है कितने पाई है। तो एक चीज हमेशा ध्यान रखो, दो एटम के बीच हमेशा एक सिग्मा ही बनेगा। अगर दो एटम के बीच एक ही बॉन्ड है वो सिग्मा है, दो एटम के बीच दो बॉन्ड है तो एक सिग्मा है और एक पाई है। अगर दो एटम के बीच तीन बॉन्ड आ गए तो उस कंडीशन में क्या होगा, एक सिग्मा और दो पाई। मतलब कि दो एटम के बीच पॉलीबॉन्ड आता है तो पहला सिग्मा बाकी सारे पाई। तो यहां पे आ जाओ, जैसे इसमें तीन बॉन्ड आ गए, तीन बॉन्ड आ गए तो इसमें सिग्मा कितना है, एक, और पाई कितने हैं, दो। यहां पे भी तीन आ गए तो सिग्मा एक और पाई कितने हैं, दो। ये है तो ये सिग्मा है, ये है, ये भी सिग्मा है, इसके अंदर एक सिग्मा है एक पाई है, फिर ये सिग्मा है और ये भी क्या है, सिग्मा है। फिर से ये कंडीशन आ गई तो इसमें सिग्मा तो एक है, पाई आपके दो है। फिर ये कंडीशन आ गई, सिग्मा आपका एक है, पाई आपके दो है। सिंपल सी थ्योरी है, पॉलीबॉन्ड जब आए तो पहला सिग्मा बाकी सारे पाई। तो काउंट करो सिग्मा वन टू, सिग्मा काउंट कर लेते हैं, क्लियर। तो सिग्मा वन टू, फिर सिग्मा कहाँ है, three four five six seven eight nine. Sigma कितने होंगे, नाइन। क्लियर। तो नाइन के दो ऑप्शन है, यहां पे भी नाइन है और यहां पे भी नाइन है। खैर वो दो ऑप्शन तो कैंसिल हो गए। फिर पाई बॉन्ड देख लेते हैं। पाई देखो टू टू फोर, फाइव, सेवन और नाइन, नाइन पाई बॉन्ड है, तो आपका ये रहा। तो आपका आंसर कौन सा हो गया, फर्स्ट हो गया। बिल्कुल सिंपल सी चीज है, इसमें ज्यादा कुछ नहीं सोचना होता है। Next question, how many sigma and pi bonds are present in given compound. दिए गए यौगिक में कितने सिग्मा और कितने पाई हैं, सेम पैटर्न पे क्वेश्चन है, बस आपको थोड़ा सा इसको लिखना है खोल के, ठीक है। तो यहाँ पे फेनिल ग्रुप है, तो फेनिल ग्रुप है, आप इसको यूं देख सकते हो, एक मिनट सॉरी, सिग्मा और पाई काउंट करने हैं तो फेनिल ग्रुप को आप यूं बना सकते हो, आ गया, ये आपका हो गया फेनिल ग्रुप, ये इसके साथ जुड़ा हुआ है सी एच, एच बना दो यूं, ठीक है। फिर डबल बॉन्ड के साथ सी है, फिर सी टू एच फाइव है, तो ये लो सी एच एच, फिर सी एच थ्री है, तो सी टू एच फाइव को खोल के यूं लिख सकते हैं, फिर नीचे सी एच थ्री है, कहां से, इससे नीचे, तो यहां पे क्या आएगा सी एच थ्री, तो एच एच और एच। क्लियर? आपको पता है यहां पे देखो वन टू थ्री बॉन्ड बन रहे हैं, मतलब इसके पास एक हाइड्रोजन है, इसके पास भी एक हाइड्रोजन है, इसके पास एक हाइड्रोजन है, इसके पास एक हाइड्रोजन है, इसके पास भी एक हाइड्रोजन। क्लियर? तो यहां पे देखो इसके फोर बॉन्ड बन गए, वन टू थ्री फोर, इसके पास कोई हाइड्रोजन नहीं है। अब सिग्मा बॉन्ड काउंट करते हैं, ठीक है। तो सिग्मा वन टू थ्री फोर फाइव sigma तो ये हो गए। क्लियर? फिर यहां पे भी तो सिग्मा है, six seven eight nine ten eleven, eleven sigma हो गई। फिर twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty one twenty two twenty three twenty four, कोई सिग्मा, और ये एक ट्वेंटी फाइव। तो आपके सिग्मा कितने आ गए यहाँ पे ट्वेंटी फाइव। ऐसा कौन सा ऑप्शन है? यही है। तो आपका आंसर तो यहीं से मिल गया, लेकिन आगे पाई और काउंट कर लेते हैं। पाई में थोड़ा इंक चेंज कर लेते हैं, दिख जाए। एक पाई बॉन्ड तो ये रहा, one two three, three pi bond तो ये हो गए, एक पाई बॉन्ड ये रहा, कितने हो गए फोर। और कोई पाई बॉन्ड दिख रहा है? नहीं है। तो सिग्मा कितना हो गया ट्वेंटी फाइव और पाई कितना आ गया आपका फोर, राइट। तो आपका आंसर कौन सा चला गया यहाँ पे, थर्ड। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन चलते हैं। Question number twenty four, number of bonds in SO2। SO2 में बॉन्ड बनाते हैं, बताने हैं कितने सिग्मा है और कितने पाई है। तो SO2, SO2। सबसे पहले इसका हाइब्रिडाइजेशन निकालो, तो हाइब्रिडाइजेशन कैसा होता है, sp2। Hybridisation निकालना मैंने बता दिया आपको, क्लियर। तो इसका स्ट्रक्चर कैसे होगा, एक तो इसके पास लोन पेयर और दोनों न्यूट्रल ऑक्सीजन है, तो हमेशा ये सेंट्रल एटम से बिलोंग कर रहा है ना, अरे कर रहा है कि नहीं कर रहा? तो इसमें क्या होगा, ये सेंट्रल एटम से बिलोंग कर रहा है तो इससे जुड़ने वाली ऑक्सीजन हमेशा डबल बॉन्ड से ही जुड़ेंगी, थर्ड पीरियड से बिलोंग कर रहा है ना यहाँ पे सेंट्रल एटम, ठीक है। अब एक चीज का ध्यान रखो, आपको एक बहुत प्यारी ट्रिक बताता हूं पी पाई डी पाई के लिए। SO2, in SO2 and SO3, one bond P pi P pi, other all P pi D pi. ये याद रख लो आप, और इसमें पूछता है बहुत बार एग्जाम में, दो बार आ चुका है कंपटीशन में, तो आप इसका ध्यान रखो। कैसे, देखो जैसे इसमें दो हैं तो इसमें एक पी पाई पी पाई है और एक पी पाई डी पाई है। जैसे SO3, SO3 की स्ट्रक्चर ये होती है, तो मैंने क्या कहा, one bond P pi P pi, तो इनमें कोई सा भी ले लो, ये पी पाई पी पाई, ये बाकी बच गए दो, वो क्या है पी पाई डी पाई, मतलब पहला bond P pi P pi और बाकी सारे पी पाई डी पाई। ये सिर्फ बात किसके लिए है, SO2 और SO3 के लिए। ये कुछ पीछे का बताने लग गया मैं आपको। तो यहाँ पे क्या करना था, सिग्मा और पाई। तो देखो सिग्मा काउंट करो, सिग्मा कितना है वन टू, तो सिग्मा हो गया टू। पाई काउंट करो, पाई कितना हो गया वन टू, तो पाई भी हो गया टू, ठीक है। तो ऐसा ऑप्शन फर्स्ट है, लेकिन देखो एक ऑप्शन और दे रखा है जिसमें लोन पेयर भी शो कर दिए, तो इसने पूछा तो हालांकि अपने को सिर्फ बॉन्ड है उस हिसाब से तो ये गया, लेकिन बेटर इनमें से चूज करना चाहिए तो ये भी चूज कर सकते हैं, क्योंकि बाकी ये क्या कर रहा है, लोन पेयर की पोजीशन भी बता रहा है, तो एक ये बोल रहा है एक लोन पेयर भी है, तो बिल्कुल अपन इसके साथ चले जाएंगे, समझ रहे हो, clear. Next question, the structural formula of a compound is, एक कंपाउंड दिया है उसका स्ट्रक्चर फॉर्मूला आपके पास ये है, clear. The types of hybridization at the four carbon from left to right, अगर लेफ्ट टू राइट चले, ठीक है, तो आपको इन चारों कार्बनों में क्या बताना है, हाइब्रिडाइजेशन बताना है। तो एक चीज का ध्यान रखना, हाइब्रिडाइजेशन निकालने का सिंपल सा तरीका, एन is to होता है sigma bond pair plus lone pair, ये आप हमेशा याद रखो। एन is to क्या होता है, sigma bond pair plus lone pair. N यहां पे क्या है, Number of hybrid orbital, ये आपका यहां पे क्या है, number of hybrid orbital. Clear. फिर आगे देखें, अगर n की वैल्यू टू आ जाए तो हाइब्रिडाइजेशन sp, n की वैल्यू थ्री आ जाए तो हाइब्रिडाइजेशन sp2, n की वैल्यू फोर आ जाए तो हाइब्रिडाइजेशन sp3, n की वैल्यू फाइव आ जाए तो हाइब्रिडाइजेशन sp3d, n की वैल्यू सिक्स आ जाए तो हाइब्रिडाइजेशन sp3d2, और n की वैल्यू सेवन आ जाए तो हाइब्रिडाइजेशन sp3d3। तो ये आ जाओ, स्ट्रक्चर को खोल के लिख लेते हैं थोड़ा। कार्बन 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 कार्बन, यहाँ पे डबल बॉन्ड है, यहाँ पे डबल बॉन्ड है, इससे दो हाइड्रोजन अटैच किए हैं, बिल्कुल दो हाइड्रोजन अटैच, इससे एक हाइड्रोजन अटैच और इससे तीन हाइड्रोजन अटैच। बिल्कुल सिंपल सी चीज है, मैंने कर लिया, जो क्वेश्चन बोल रहा है मैंने वैसा कर लिया। अब मेरे को तो हाइब्रिडाइजेशन बताना ही, यहीं से शुरू हो जाता हूं, इंक चेंज कर लेते हैं, थोड़ा दिख जाएगा। क्लियर। अब आओ अपने पास सिग्मा बॉन्ड काउंट करो, वन टू थ्री फोर, इसके पास कितने सिग्मा है, फोर सिग्मा है। क्लियर। और लोन पेयर है क्या, नहीं है। तो जब भी सिग्मा है तो यहां पे लोन पेयर जीरो है और सिग्मा कितने आए, फोर, तो एन की वैल्यू क्या आ गई, फोर। एन की वैल्यू फोर आने का मतलब हाइब्रिडाइजेशन हो गया sp3, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन आ गया sp3। फिर इसके पास चलो, इसके पास सिग्मा कितना है, इंक चेंज कर लेते हैं थोड़ा, वन टू थ्री, ये तो पाई बॉन्ड है ना, लोन पेयर है क्या, नहीं है। तीन सिग्मा बनाए, लोन पेयर है नहीं, तो एन की वैल्यू कैसे निकालोगे, सिग्मा प्लस लोन पेयर, तो सिग्मा तीन है, लोन पेयर जीरो है, तो एन की वैल्यू क्या आ गई, थ्री आ गई। तो एन की वैल्यू थ्री आती है तो हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गया, sp2, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन है sp2। फिर आगे अपन बात करें, इसके पास आ जाओ, नेक्स्ट के पास, तो इसके लिए सिग्मा तो एक सिग्मा तो ये रहा, इसके साथ भी तो होगा ना ये सिग्मा, एक सिग्मा ये रहा, दो सिग्मा है, लोन पेयर है क्या, नहीं है, बाकी तो पाई बॉन्ड है, सिग्मा ही काउंट करने हैं आपको। तो यहाँ पे सिग्मा प्लस लोन पेयर कितना, दो प्लस जीरो क्या आ गया, दो, एन की वैल्यू दो आने का मतलब हाइब्रिडाइजेशन sp, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गया, sp। इसके पास आ जाओ, काउंट करो फिर से, वन टू थ्री, तीन सिग्मा है, लोन पेयर है नहीं, तो सिग्मा प्लस लोन पेयर देखो, सिग्मा कितने हैं, तीन, लोन पेयर क्या है, जीरो, तो एन की वैल्यू फिर से क्या आ गई, थ्री, एन की वैल्यू थ्री आने का मतलब हाइब्रिडाइजेशन इसका क्या आ गया, sp2। तो मैच कर लो, sp3 होना चाहिए पहला ऑप्शन, तो ये मैच कर रहा है। दूसरा ऑप्शन sp2 का होना चाहिए, ये भी मैच कर रहा है। तीसरा ऑप्शन sp का होना चाहिए, यहाँ पे है लेकिन ये मैच नहीं कर रहा। क्लियर, तो ये अपना आंसर हो गया। फिर नेक्स्ट वाला sp2 है, ये भी मैच हो गया, बिल्कुल सिंपल सा। नेक्स्ट क्वेश्चन के पास अपन चलते हैं। The structure and hybridization of, ये आपका सिलेन दे दिया, ठीक है, टेट्रामेथिल सिलेन। तो इसमें आपको क्या करना है, हाइब्रिडाइजेशन बताना है और आपको क्या करना है, उसकी शेप बतानी है। ठीक है, स्ट्रक्चर पूछा है, हाइब्रिडाइजेशन एंड स्ट्रक्चर। तो आ जाओ फिर से, आपको क्या दिया है, S I C H three four, clear. तो इसका हाइब्रिडाइजेशन निकाल लो, वही फॉर्मूला अपना N is to V plus M plus minus C plus A divide by two, formula लगा दो। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एन की value V, V valence electron of central atom. Central atom कौन है, सिलिकॉन, और सिलिकॉन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन कौन से होते हैं, फोर। ये कैसे पता चले वैलेंस इलेक्ट्रॉन का, एक सिंपल सी ट्रिक। पी ब्लॉक में देखें ना तो थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन और एटीन। जो थर्टीन ग्रुप में आए उनमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन तीन है, जो फोर्टीन ग्रुप वाले हैं उनमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन फोर है, जो फिफ्टीन ग्रुप वाले हैं उनमें फाइव है, सिक्सटीन वाले में सिक्स है, इसमें सेवन है और इसमें एट है। एक्सेप्शन है एक हीलियम, हीलियम में दो ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है। ठीक है, ये कोई रूल नहीं है, क्लियर। ये आपकी ट्रिक है जिससे सबका बस यही होगा, आपको वो आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन काउंट करने की जरूरत नहीं है। जैसे इसमें boron, aluminium, gallium, indium, thallium आ गए, उन सब में वैलेंस इलेक्ट्रॉन थ्री है। जैसे इसमें कार्बन आ गया आपका, सिलिकॉन आ गया, तो इन सब के वैलेंस इलेक्ट्रॉन फोर है, तो सिलिकॉन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन फोर। फिर मोनोवेलेंट साइड एटम, तो आपको पता है मिथाइल ग्रुप सिग्मा बॉन्ड ही बनाता है, मतलब मोनोवेलेंट माना जाएगा मिथाइल। ऐसे कितने मिथाइल ग्रुप है, फोर है, तो फोर। चार्ज इसके ऊपर कोई है नहीं, तो डिवाइड बाई टू, ये क्या आ गया फोर। और एन की वैल्यू फोर आती है, तो अभी मैंने बताया था एन क्या है, number of hybrid orbital. N की वैल्यू फोर आने का मतलब हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री, तो ये शो कर रहा है कि हाइब्रिडाइजेशन आपका एस पी थ्री है। तो S P three hybridization, S P three, S P three hybridization एक में ही है बस इसमें। तो सीधा आंसर आप ये टिक लगा सकते हो। लेकिन फिर और देख लेते हैं शेप के बारे में, इसमें क्या जाता है। फिर देखो शेप की बात करें तो देखो यहाँ पे ये सिलिकॉन है, इससे एक C S three, S P three में टेट्राहेड्रल शेप होती है ना, तो ये सी एस थ्री जुड़ गया, ये सी एस थ्री जुड़ गया, ये सी एस थ्री जुड़ गया और ये सी एस थ्री जुड़ गया, टेट्राहेड्रल शेप आ गई क्योंकि कोई लोन पेयर नहीं है। लोन पेयर कैसे पता चले, ये भी एक सिंपल सी ट्रिक है। आप एक काम किया करो, N is to sigma plus lone pair होता है कि नहीं होता, तो लोन पेयर is to क्या आ जाएगा, एन माइनस सिग्मा, तो एन की वैल्यू क्या आई है अभी फोर। फिर इसके सिग्मा कितने बन रहे हैं, तो चार मिथाइल ग्रुप है, चार सिग्मा बनाएंगे, माइनस फोर, तो लोन पेयर क्या आ गया जीरो। और जब लोन पेयर जीरो होता है तो जियोमेट्री होती है वही स्ट्रक्चर और शेप मानी जाती है आपकी, तो वो क्या हो गया, टेट्राहेड्रल हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे ध्यान दो थोड़ा, अच्छा क्वेश्चन है ये भी। In a octahedral structure the pair of orbitals involved in a D two S P three hybridization is. इसमें यह कह रहा है कि अगर हाइब्रिडाइजेशन आपका क्या है D two S P three, क्लियर? तो इसके अंदर है कौन सा डी ऑर्बिटल इन्वॉल्व होगा, तो हमेशा ध्यान रखो इसके अंदर जो डी इन्वॉल्व होता है वो होता है D x square Y square और D Z square, Z square. Clear? आप ये याद ही रख लो, एस पी थ्री डी, तो ये डी आएगा वो होगा डी जेड स्क्वायर। फिर आ गया S P three D two बोल दो या आपका D to S P three बोल दो, तो ये होगा D x square Y square D Z square. और अगर आपका S P three D three आ गया तो इसमें होगा D x square Y square D Z square और डी एक्स वाई। अब कई है ना वो इसको ये बोलते हैं कि डी एक्स वाई हो जाएगा, डी वाई जेड हो जाएगा, डी जेड एक्स हो जाएगा, बोले सेम ऑर्बिटल इन्वॉल्व होते हैं। मैं भाई इसके साथ एग्री नहीं करता, इसका रीजन देखते हैं अपन सिंपल सा। अब आप यहां पे आओ, सबसे पहले स्प्लिटिंग हो गई जैसे इसके अंदर, ठीक है। तो जब स्प्लिटिंग होती है मैक्सिमम तो आप इसको यूं देख सकते हैं, डी की बात कर रहा हूं मैं, one two three four five D, और ये दूसरा हो गया one two three four, one two three four five, ये भी आ गया आपका डी। ध्यान से समझना इस चीज को। तो ऑक्टाहेड्रल के अंदर स्प्लिटिंग कैसे होती है, नीचे तो आता है टी टू जी और ऊपर कौन आता है ई जी। ई जी कौन से हैं, जिनमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी एक्सिस के ऊपर हो, तो वो कौन है, D x square Y square और डी जेड स्क्वायर। और यहां पे डी एक्स वाई, ये टी टू जी आ गए, डी वाई जेड और डी जेड एक्स, ये तो होते हैं ना। क्लियर? तो ये हाई एनर्जी पे है तो ऊपर से इनके क्या हो जाएगा, ओवरलैपिंग हो जाएगी। तो ये हाइब्रिडाइजेशन में इन्वॉल्व होते हैं दोनों, किसमें, D to S P three में। ऑक्टाहेड्रल की स्प्लिटिंग है तो ये ऊपर वाले इन्वॉल्व हो गए। बात आ गई क्या समझ में? तो इसमें कौन सा आ गया, D x square Y square और डी जेड स्क्वायर। तो अपना आंसर ये हो गया। फिर अपन कहेंगे कि इसमें कैसे पता चले, तो देखो आप अगर इससे ज्यादा इनकी स्प्लिटिंग करना चाहो ना तो कैसे होता है, जो स्क्वायर प्लेनर में होता है मैक्सिमम एनर्जी, वो स्प्लिटिंग मैक्सिमम दे देता है, वो आपको बता देता है कि कौन सा कौन सी जगह पे जाएगा। तो इसकी स्प्लिटिंग थोड़ी अलग होती है, ध्यान में हो तो ये तो होता है ना, ये दो होते हैं, फिर आपका ये एक होता है, फिर आपका ये एक होता है, फिर आपका ये एक होता है।
क्लियर? सबसे हाई एनर्जी पे तो कौन सा चला जाता है, D X square Y square. फिर कौन सा आता है, डी एक्स वाई। फिर कौन सा आता है, डी जेड स्क्वायर। नीचे कौन बच गए, डी एक्स जेड और डी वाई जेड। तो हाइब्रिडाइजेशन में इन्वॉल्व होने की बारी आएगी, तो ये तीन हो जाएंगे, D X square Y square, D X Y और डी जेड स्क्वायर। कब, जब hybridisation S P three D three होगा। नेक्स्ट, तो अपना इसमें तो आंसर कौन सा आ गया, ये आ गया। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following molecules has trigonal planar geometry? कौन सा है जो ट्राइगोनल प्लेनर ज्योमेट्री रखेगा? हाइब्रिडाइजेशन निकाल लो, इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या आएगा, valence electron seven, monovalent atom three, seven और थ्री टेन, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन आएगा एस पी थ्री डी। इसका हाइब्रिडाइजेशन निकालो फाइव और थ्री एट, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री। इसका निकालो फाइव और थ्री एट डिवाइड बाई टू, तो वही फोर आ गया, हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री। इसका निकाल लो थ्री और थ्री सिक्स डिवाइड बाई टू, तो हाइब्रिडाइजेशन आ गया एस पी टू। एस पी टू का मतलब है यहां पर एन की वैल्यू दो आई है, इसका मतलब है एन की वैल्यू क्या आई है, एस पी टू है ना, सॉरी, एन की वैल्यू यहाँ पे थ्री आई है, एस पी टू में एन की वैल्यू थ्री आती है ना, थ्री आई है, यहाँ पे एन की वैल्यू फोर आई है, यहाँ पर एन की वैल्यू फोर आई है, यहां पर एन की वैल्यू फाइव आई है। क्लियर? अब आओ यहाँ पे, तो आपको पता है सिंपल सा एक फॉर्मूला पता है, N is equal to sigma bond pair plus lone pair, बताया था आपको। देखो आंसर पे तो अपन सीधे ही पहुंच जाएंगे, लेकिन अपना मेन कंसेप्ट क्या है कि क्वेश्चन की हेल्प के, क्वेश्चन के साथ अपन क्या करेंगे, लगभग उसकी हेल्प से पूरा चैप्टर रिवाइज करेंगे, वही मैं यहाँ पे करने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, एस पी थ्री डी आ गया। क्लियर? एस पी थ्री डी आया कि नहीं आया? तो एन फाइव तो फॉर्मूले की बात कर रहे थे अपन, सिग्मा बॉन्ड पेयर और लोन पेयर। तो यहाँ पे आ जाओ, एन की वैल्यू फाइव है, सिग्मा कितने हैं, जितने साइड एटम है तीन सिग्मा है। तो अब बताओ दोनों बराबर होने चाहिए, मतलब लोन पेयर कितना है, दो लोन पेयर है। तो इसका हाइब्रिडाइज, इसकी शेप कैसे आएगी, आयोडीन दो लोन पेयर, आपको पता है एस पी थ्री डी में इक्वेटोरियल पे जाते हैं, फिर ये आपका फ्लोरीन, ये फ्लोरीन और ये फ्लोरीन, तो ये तो बेंट टी शेप आ जाएगा। क्लियर? पीसीएल थ्री के पास आओ तो यहाँ पे आपको पता चल रहा है एन की वैल्यू फोर है, साइड एटम तीन है, तीन सिग्मा हो गए, तो लोन पेयर क्या आ गया, वन आ गया, और इसके लिए ये लोन पेयर वन आ गया टेट्राहेड्रल में, तो आपका सी एल, सी एल और सी एल, तो ये पिरामिडल आ गई, तो ये भी ट्राइगोनल प्लेनर नहीं है। क्लियर? हाँ ट्राइगोनल है, सॉरी नहीं वो पिरामिडल है। फिर आपका N S three, N S three की बात करता हूं मैं, सिंपल सी वही four is equals to side atom three है, एक लोन पेयर हो गया, तो वही आपकी कैसी आ गई? पिरामिडल शेप आ जाएगी। ध्यान से समझना इन चीजों को, क्लियर। वन एंगल, टू एंगल, हाँ थ्री एंगल, ट्राइगोनल तो है ये, लेकिन ट्राइगोनल पिरामिडल है, ये प्लेनर नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे पहुंच रहा है आपको ट्राइगोनल प्लेनर, ये दोनों है ट्राइगोनल लेकिन ट्राइगोनल पिरामिडल है। फिर इसके पास आओ तो एन की वैल्यू क्या है? थ्री, साइड एटम भी थ्री, तो तीन सिग्मा हो गए, तो लोन पेयर क्या आ गया भैया? जीरो। इसका मतलब है इसमें अंदर कोई लोन पेयर नहीं है और ये सारे के सारे एक ही प्लेन में होते हैं। जैसे ये बोरोन हो गया, फ्लोरीन, फ्लोरीन और ये फ्लोरीन, एक ही प्लेन में होता है पूरा काम। तो तीन एंगल बन गए, या ये लो ट्राइगोनल स्ट्रक्चर बन गई और एक ही प्लेन में बन रही है, तो ट्राइगोनल प्लेनर। किसके साथ जाओगे? फोर्थ के साथ जाओगे। Clear. Next question, in which of the following molecules the central atom does not have sp3 hybridization? निम्नलिखित में से किसका केंद्रीय परमाणु का sp3 hybridization नहीं है? बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, अपना ट्रिक सीधा काम में आएगा। इसके valence electron four, four side atom, four four eight divide by two आ गया फोर, फोर हाइब्रिड ऑर्बिटल होने का मतलब हाइब्रिडाइजेशन है sp3। इसके पास आ जाओ, सल्फर है, सल्फर के वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? Six, side atom four divide by ये तो आ गया फाइव, फाइव का मतलब हाइब्रिडाइजेशन है sp3d। अपना आंसर हो गया ये। फिर आगे और देख लेते हैं, valence electron three, side atom four, A nine को जोड़ा जाता है डिवाइड बाई टू, तो कितना आ गया फोर, फोर का मतलब हाइब्रिडाइजेशन है sp3। फिर आ जाओ यहाँ पे वैलेंस इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन के फाइव हो गए, चार साइड एटम हो गए, केटाइन को माइनस किया जाता है, आ गया फोर, हाइब्रिडाइजेशन sp3। तो अपना आंसर कौन सा आ गया? ये आ गया। बिल्कुल अच्छा सा सवाल। Next question, which one of the following species has planar trigonal shape? Same वैसा ही सवाल फिर से आ गया, ट्राइगोनल प्लेनर शेप देखना है। ट्राइगोनल प्लेनर शेप है ना सिर्फ sp2 hybridisation में आती है, वो भी कब? जब उसके पास लोन पेयर नहीं होता है। तो आ जाओ हाइब्रिडाइजेशन निकालो इसका, तो N is equals to valence electron five हो गए, ऑक्सीजन साइड एटम है, पॉलीएटॉमिक है, इसको काउंट नहीं करेंगे। फिर ए नाइन को जोड़ दो टू, तो आ गया थ्री, थ्री का मतलब हाई स्पीड टू हाइब्रिडाइजेशन। अब देखो यहाँ लोन पेयर है या नहीं है, ट्राइगोनल हो सकता है ये, लेकिन अपने को पहले ये देखना है लोन पेयर है या नहीं है। तो देखो एन की वैल्यू थ्री आ गई, फिर सिग्मा बॉन्ड कितने हैं, अपने फंडा वही लगा रहा हूं मैं, देखो एक बार और लिख देता हूं। अपन क्या करते हैं, एन is to क्या होता है, सिग्मा प्लस लोन पेयर। तो आ जाओ एन की वैल्यू थ्री है, सिग्मा कितने, जितने साइड एटम है, एक ऑक्सीजन एक सिग्मा ही बना सकता है, अगर दूसरा बॉन्ड बनाए तो पाई होगा, तो ऐसे दो ऑक्सीजन है, दो सिग्मा हो गए। क्लियर। तो अब इक्वल नहीं है, मतलब एक आपका यहाँ पे क्या है, लोन पेयर है। तो जब इसकी स्ट्रक्चर बनाओगे तो यहाँ पे क्या आएगा, एक लोन पेयर आएगा। क्लियर। तो इसकी स्ट्रक्चर कुछ यूं हो जाएगी।
नेगेटिव ऑक्सीजन हमेशा सिंगल बॉन्ड से ओ माइनस। तो ये कैसा आ गया, बेंट शेप बोल सकते हो, एंगुलर शेप बोल सकते हो आप इसको, क्लियर, या वी शेप बोल सकते हो, मतलब इसका तो नहीं है। फिर इसके पास आ जाओ, वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या है, 4, साइड एटम ऑक्सीजन काउंट करेंगे नहीं तो कितना आ गया 2, 2 का मतलब हाइब्रिडाइजेशन है sp, तो साइड एटम भी 2 हैं तो वही सिग्मा कितने हो गए 2, तो लोन पेयर क्या आ गया 0, लोन पेयर 0 है, ये सिग्मा है, समझ गए ऐसे। तो क्या हो गया, ये इसकी शेप हो गई, कैसे हो गई, लीनियर शेप आ गया, इसका मतलब ये भी नहीं है। इसके पास आ जाओ, क्लियर है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना भैया, इसकी तरह से यूं निकाल के n is equals to four by two करके 2 कर दोगे आप, sp hybridisation करके सेम यूं कर दोगे, क्योंकि एक के हैं तो ये गलत हो जाएगा। रीजन क्या है, सिलिकॉन है ना, सिलिकॉन इसमें जब इन्वॉल्व होता है डी ऑर्बिटल, उसकी साइज क्या होती है, लार्ज होती है, या मान लो पी, हाँ पी बना रहा है इसका, ठीक है, तो पाई बॉन्ड बना रहा है, तो लार्ज साइज होने की वजह से इफेक्टिवली ओवरलैपिंग नहीं हो पाती है। साइज ऑर्बिटल की जितनी स्मॉल होगी ना, वहां पर ओवरलैपिंग इफेक्टिवली होगी, पाई बॉन्ड स्ट्रॉन्ग बनेगा। लेकिन यहाँ सिलिकॉन की लार्ज साइज होने की वजह से यहाँ पे जो पाई बॉन्ड बनने वाला है वीक बनेगा, तो ऐसे एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो ये स्ट्रक्चर इसके लिए हाइब्रिडाइजेशन बिल्कुल गलत हो जाएगा। ये हमेशा सिलिकेट फॉर्म में रहता है, तो क्वार्ट्ज फॉर्म में आता है, ठीक है। सिलिका कैसे, इसमें क्या होता है, यूं चलता है, सिलिकॉन ऑक्सीजन ऑक्सीजन ऑक्सीजन, ये आगे वाली सिलिकॉन ऑक्सीजन ऑक्सीजन, ये आगे चलती रहेगी यूं, ऑक्सीजन, फिर आपका यहाँ सिलिकॉन, समझ रहे हो ना ये चीज, सिलिकॉन फिर ऑक्सीजन, ये आगे चलती रहेगी यूं, ऑक्सीजन सिलिकॉन, समझ जाना भाई यो आगे। तो देखो कितने सिग्मा हो गए, 1 2 3 4, कोई पाई बॉन्ड नहीं है, sp3, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन sp3 होता है और टेट्राहेड्रल हो गई इसकी स्ट्रक्चर, तो ये वाला भी नहीं होगा। फिर आ जाओ आप किसके पास, इसके पास, तो n is equals to वही वैलेंस इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन काउंट नहीं होगा, ए नाइन जोड़ दो 2 तो 3 आ गया, हाइब्रिडाइजेशन आ गया sp2। फिर वही n की value sigma plus lone pair, तो n 3 है, सिग्मा कितने हैं इसके पास, जितने साइड एटम है 3 सिग्मा हो गए, तो लोन पेयर 0। तो इसकी शेप कैसे बनेगी, नेगेटिव ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड से जोड़ दिया, फिर आने वाला ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से। अब देखो ऑक्टेट पूरा हो गया क्या, तो देखो इसके 5 2 7 1 8, 5 तो खुद गए, दो ये शेयर कर दिया, ऐसे गिन लो, चार तो यहां और दो यहां, छह, और अभी भी दो खुद के बच रहे हैं, आठ। ऑक्टेट पूरा हो गया तो मतलब एक ऑक्सीजन इससे जुड़ेगी कोऑर्डिनेट बॉन्ड से। तो ये कैसे आ गया, कोई लोन पेयर नहीं है, ट्राइगोनल शेप आई कि नहीं आई, ट्राइगोनल प्लेनर, तो कौन सा आंसर जाएगा, फोर्थ आंसर जाएगा इसका। Clear. Next question, the smallest bond angle in found in, सबसे कम बंध कोण उपस्थित है। आ जाओ भैया, यहां पे देखा जाए तो मैं बात करता हूं आयोडीन, एन की value seven plus seven divide by two आ गया सेवन, हाइब्रिडाइजेशन आ गया S P three D three. तो S P three D three की स्ट्रक्चर कैसी होती है, कुछ यूं होती है ना, याद करो। इसमें क्या होता है, ये सेंटर में कौन आ गया, आयोडीन आ गया, इसके साथ यहां fluorine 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 fluorine, यहां फ्लोरीन और यहां फ्लोरीन, समझ रहे हो। ये तो शेप बताने के लिए लाइन बनाई है साइड में, तो पेंटागोनल बाइपिरामिडल। तो ये बॉन्ड एंगल कितने का होता है इसमें पता है सबको, 72। क्लियर। फिर उसके बाद में ये ऊपर वाला बॉन्ड इसके साथ कितने का बनाता है, ये ये इनके साथ, एक ये ऊपर है और एक ऐसा ये नीचे है, 90 का। तो इसमें 70 के बॉन्ड एंगल होते हैं, 90 के बॉन्ड एंगल होते हैं, और ये ऊपर से नीचे सीधा, एक ये फ्लोरीन ऊपर है और ये नीचे की तरफ है। यूं समझ लो आप, ये पेंटागोनल हो गया, एक ऊपर है एक्सियल बॉन्ड, एक नीचे है, तो सीधा का सीधा 180 का हो गया। तो इसमें बॉन्ड एंगल है 180 के। और देखना चाहिए तो ये 72 और 72 144 ये है। तो इसमें सबसे छोटा बॉन्ड है कितने का, 72 का, इतने में तो ठीक है। फिर आओ इसके पास, मैं इसकी बात करता हूं, इसके पास निकालेंगे तो वही एन की value four plus four divide by two आ गया फोर, फोर का मतलब है एस पी थ्री, कोई लोन पेयर है नहीं, एच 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 एच, तो बॉन्ड एंगल कितना आ गया 109 डिग्री का। क्लियर। फिर अब इसमें से देखो सबसे कम छोटा बॉन्ड, बॉन्ड एंगल देखना है ना, स्मॉल कौन सा है, तो इन दोनों में कंपेयर में ये तो हट गया, हट गया। फिर आओ यहाँ पे, तो इसका देखो आप बेरिलियम, बेरिलियम के वैलेंस इलेक्ट्रॉन टू है, दो साइड एटम हो गए, टू तो आ गया टू, टू का मतलब हाइब्रिडाइजेशन आ गया एसपी। तो इसकी शेप कैसी होती है, फ्लोरीन फ्लोरीन, तो ये बॉन्ड एंगल कितने का आ गया 180 का, मतलब ये तो इससे भी ज्यादा चला गया, ये भी गया। फिर इसका आ जाओ तो एन is to क्या आ जाएगा, वही three plus three divide by two क्या आ गया भाई, थ्री आ गया, थ्री का मतलब हाइब्रिडाइजेशन क्या आ गया sp2। Clear. तो इसमें क्या आ जाएगा आपका sp2 hybridisation आ गया, तो वही लोन पेयर तो है नहीं, तो फ्लोरीन फ्लोरीन फ्लोरीन, तो बॉन्ड एंगल कितना आ गया 120 का। इसका मतलब सबसे स्मॉल बॉन्ड एंगल कहाँ है, यहां पर। तो आंसर आपका क्या आ जाएगा इसमें, फर्स्ट आ जाएगा। नेक्स्ट, Which of the following pair has same structure, same structure किसकी है? ओके, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म समान संरचना रखता है? तो आ जाओ पहले ऑप्शन को सोल्व करें। इसका हाइब्रिडाइजेशन फाइव और थ्री एट, समझ गए ना? अब मैं सीधा करूंगा भाई। फास्फोरस है, उसके वैलेंस शेल में इलेक्ट्रॉन फाइव है, तीन साइड एटम है, फाइव और थ्री एट, टू का डिवाइड करो फोर आ गया, फोर का मतलब हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री। तो एन की वैल्यू क्या आई? फोर। सिग्मा जितने साइड एटम है कितने हो गए? थ्री। तो लोन पेयर कितना आ गया अब? एक। लोन पेयर एक क्यों आ गया? क्योंकि इन दोनों का टोटल फोर होना चाहिए। तो इसकी शेप कैसे आ जाएगी? फास्फोरस है क्या? फास्फोरस एच एच एच, ये कैसा आ गया? पिरामिडल। क्लियर? फिर B F three, B C L three sorry, तो आ जाओ एन की वैल्यू क्या आ जाएगी? वही three plus three divide by two, तो आ गया थ्री, हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री। तो एन की वैल्यू थ्री, सिग्मा आपके साइड एटम है उतने थ्री, तो लोन पेयर क्या आ गया? दोनों का टोटल लोन पेयर का इसका तो थ्री प्लस जीरो थ्री आ गया, मतलब जीरो है लोन पेयर। तो आ जाओ बी एफ एफ एफ, ये कैसे आ गया? ट्राइगोनल प्लेनर शेप आ गई। ये ट्राइगोनल पिरामिडल है, ये ट्राइगोनल प्लेनर है, दोनों में फर्क है भैया। इसका मतलब ये आंसर तो गया। नेक्स्ट इसके पास चले, इसका देखो एन की वैल्यू सल्फर है, सल्फर के वैलेंस इलेक्ट्रॉन सिक्स है, ऑक्सीजन काउंट होता नहीं, तो आ गया थ्री, थ्री का मतलब हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू। तो एन कितने हैं? तीन है। सिग्मा कितने हैं? जितने ऑक्सीजन है दो। अब दो सिग्मा और लोन पेयर का टोटल तीन होना चाहिए, तो तीन में से दो गया तो एक लोन पेयर है आपका, सिंपल सी चीज आ गई। क्लियर? तो इसकी शेप बनाओगे तो कैसे बन जाएगा? एक लोन पेयर बना दो, ये double bond oxygen, double bond oxygen, angular बोल दो या वी शेप बोल दो। फिर इसके पास आ जाओ एन एस थ्री के पास, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री होता है, मेजर कर लेना। तो इसके पास एन की वैल्यू फोर है, हाइब्रिड ऑर्बिटल एस पी थ्री, तीन एक चार, चार हाइब्रिड ऑर्बिटल है। तो जितने नॉन हाइब्रिड ऑर्बिटल होते हैं ना उतने ही हाइब्रिड ऑर्बिटल होते हैं। हाइब्रिडाइजेशन में जितने नॉन हाइब्रिड ऑर्बिटल मतलब जितने असंकरित कक्षक हाइब्रिडाइजेशन में संकरण में भाग लेते हैं उतने ही हाइब्रिड ऑर्बिटल बोले तो संकरित कक्षक बनते हैं। तो तीन पी एक एस भाग लिया, चार भाग ले रहे हैं तो चार ही एस पी थ्री बनेंगे। क्लियर? तो हाइब्रिड ऑर्बिटल फोर, सिग्मा कितने, जितने साइड एटम है तीन है, तो चार में से तीन गया तो एक लोन पेयर क्या आ गया एक। तो आ जाओ एच एच एच, तो शेप कैसे आ गई? ट्राइगोनल पिरामिडल आ गई। इसका मतलब इसमें भी दोनों की सेम स्ट्रक्चर नहीं है, ये भी गया। तो ऊपर वाले दो तो ठीक हो गए, दो तो समझ में आ गए ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे चलते हैं।
इसके पास आ जाओ तो वही N is equals to five, valence electron five side atom two, तो फाइव आ गया। फाइव का मतलब S P three D, N की वैल्यू फाइव आ गई, सिग्मा भी यहाँ पे फाइव आ गई, साइड एटम फाइव है, तो फाइव में से फाइव गया तो जीरो, लोन पेयर जीरो है, तो इसकी आ जाएगी क्लोरीन क्लोरीन क्लो क्लोरीन क्लोरीन, एक प्लेन के ऊपर प्लेन, तो ये आ गया ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। अब इसका देखें six plus six divide by two, clear, six valence electron six ये तो आ गया सिक्स, तो हाइब्रिडाइजेशन आ गया S P three D two, तो सोचने की जरूरत नहीं है। Fluorine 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 fluorine, कोई लोन पेयर नहीं है ना यहाँ, सिक्स हाइब्रिड ऑर्बिटल सिक्स हुई तो ऑक्टाहेड्रल आ गई, मतलब यहाँ पर भी, भी सेम है नहीं है, बच गया आंसर है, या फिर सोल्व कर लो। एन की वैल्यू वही फाइव प्लस फोर, केटाइन को माइनस कर दो, टू आ गया फोर, फिर एन कितने आ गए, फोर आ गए, सिग्मा जितने साइड एटम है तो lone pair four minus four zero, तो ये क्या आ जाएगा नाइट्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन, और ये जो H plus है उसको ये अपना लोन पेयर, समझ गए, डेटिव बॉन्ड बन गया यहाँ, तो कैसा आ गया ये टेट्राहेड्रल आ गया, कैसा आ गया, टेट्राहेड्रल आ गया। अब इसके पास आ जाए तो यहाँ पे क्या होगा, एन की वैल्यू वही वैलेंस इलेक्ट्रॉन सिक्स, ऑक्सीजन काउंट नहीं होता है, ए नाइन को जोड़ दो, टू आ गया फोर, फिर सिग्मा कितने हैं यहाँ पे फोर है जितने साइड एटम है, और एन भी कितना है फोर आया, तो लोन पेयर क्या आ जाएगा जीरो आ जाएगा। स्ट्रक्चर कैसे बनाते हैं, जिन ऑक्सीजन पर नेगेटिव है वो सिंगल बॉन्ड से, और थर्ड एटम से है, थर्ड पीरियड से है सेंट्रल एटम, तो बाकी सारे ऑक्सीजन है डबल बॉन्ड से, तो कैसे आ गई टेट्राहेड्रल। तो आपका आंसर यहाँ पे कौन सा चला जाएगा, फोर्थ चला जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अपन अब। A S P three hybridized orbital content, S P three hybridization में संकरित कक्षक में ऐसे लक्षण पूछ रहा है, यहाँ पे पी दे देता तो पी पूछता, मतलब ये देखे बताना कि इसमें कौन सा सही है, ठीक है, तो देख लेते हैं भाई। एस पी थ्री बिल्कुल सिंपल सा, मान लो कि इसके टोटल करेक्टर हंड्रेड परसेंट है, टोटल करेक्टर कितने हैं हंड्रेड परसेंट, ठीक है, या ये मान लो टोटल करेक्टर इसके पास कितने हैं वन है, तो ये देखो इसको यूं कर लेते हैं अपन, एक मिनट ज्यादा बेटर यूं रहेगा। ये लो एस पी थ्री, sp3। Total orbital कितने हैं? 4, यूं कर लो, क्लियर। उनमें से एस ऑर्बिटल कितना है? एक है। ध्यान से समझना, टोटल कितने हैं? 4, एस, उसमें से एस कितना है? एक। तो जब 4 में एक एस है तो एक ऑर्बिटल होगा, उसमें एस का हिस्सा कितना आ गया? 1/4। तो एस करेक्टर कितने हो गए? 1/4। अगर परसेंट में पूछते तो यूं मान लो sp3 है, उसके टोटल करेक्टर मान लो 100% है, तो एक ऑर्बिटल, ऐसे ऑर्बिटल कितने हैं? 4, तो एक ऑर्बिटल का कितना आ जाएगा? 25%। तो देख लो 4 में से एक ऑर्बिटल है एस का, तो एस के लक्षण 25% आ गए। पी के कितने आ गए? 3 पी के, तो पच्चीस तीन पिचहत्तर, 75 उसके आ गए, ठीक है। तो आपका तो यहां सिंपल सा क्वेश्चन था। Next, geometry of ammonia molecule and the hybridization of nitrogen involve in are. Ammonia अणु की ज्यामिति और नाइट्रोजन में संकरण, कितनी बार पढ़ लिया भाई, ये लो। N is equals to valence electron 5, 3 ये डिवाइड बाय 2, हाइब्रिडाइज N 4 आ गया, हाइब्रिडाइजेशन आ गया sp3। Clear. अब देखो यहां पे आप क्या बोल सकते हो, N की वैल्यू 4, सिग्मा कितने हैं? 3, लोन पेयर कितना है? 1। तो N एक तो लोन पेयर हो गया, ये हाइड्रोजन हो गया, ये हाइड्रोजन हो गया, ये हाइड्रोजन हो गया, तो हाइब्रिडाइजेशन तो sp3 आ गया, तो ये तो सब में दे रखा है। अब शेप कैसी आएगी? शेप तो है इसकी पिरामिडल। एक चीज का ध्यान रखना, फर्क होता है भैया इस चीजों में। देखो शेप, शेप का मतलब होता है पोजीशन ऑफ सिग्मा, सिग्मा की जो पोजीशन होती है या फिर ओरिएंटेशन ऑफ सिग्मा। क्लियर। अब मैं बात करता हूं किसकी, ज्योमेट्री। ज्योमेट्री होती है position of sigma and lone pair, मतलब ज्योमेट्री में लोन पेयर की शेप भी मान ली जाती है, यह आप ध्यान रखो। बात आगे समझे, मतलब ज्योमेट्री में लोन पेयर भी इंक्लूड होता है। तो आप तो ज्योमेट्री तो पूछ रहे हैं ना, तो टेट्राहेड्रल है, लेकिन लोन पेयर की वजह से क्या होगा, यहाँ पे रिपल्सन लगेगा, थोड़ा ये अंदर की तरफ दब जाएगा, तो इसको विकृत चतुष्फलकीय आप बोल सकते हो, थोड़ी सी टेट्राहेड्रल है ना, डिस्टोर्टेड टेट्राहेड्रल। क्वेश्चन के पास आए तो ये कह रहा है sp3 hybridisation tetrahedral, tetrahedral है लेकिन थोड़ी डिस्ट्रॉय हो चुकी है, ठीक है। sp3 hybridisation और ये रहा डिस्टोर्टेड टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री। अगर ये ऑप्शन में ना होता, ठीक है, कुछ और होता, तो आप फिर इसके साथ चले जाते हैं। क्लियर। NEET 2016 के सेकंड फेज में ऐसे पूछे हुए हैं दो क्वेश्चन, एक तो एक्स ई एफ सिक्स का पूछा था शायद, हाँ, और एक इसी का था, सेम था, ठीक है। तो आपका आंसर कौन सा जाएगा, सेकंड जाएगा। और अगर आपको यहां पे ज्योमेट्री की बजाय आपको क्या पूछता, शेप, तो शेप हो जाती कौन सी, पिरामिडल, ठीक है। तो next question, the shape of I F seven, shape पूछा है, ठीक है, I F seven, तो I F seven का देख लो, hybridization N is to valence electron seven, seven ये टू, तो आ गया सेवन। फिर देखो एन की वैल्यू सेवन है, सिग्मा साइड एटम भी सेवन है, तो लोन पेयर क्या आ गया, जीरो आ गया। इसका मतलब हाइब्रिडाइजेशन आपका क्या है, S P three D three. तो इसमें क्या होगा, इसमें हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, शेप देख लेते हैं इसकी, ठीक है। अब ये थोड़ा हेल्प के लिए भाई बॉन्ड ठीक बन जाए, ठीक है। तो ये आपका आयोडीन हो गया, यहां पे ये तो आ गए फ्लोरीन, पेंटागोनल शेप बन गई। और ये प्लेनर होती है, एक ही प्लेन में होते हैं, ये 72 का एंगल होता है, मतलब कि एक ही प्लेन में ये सारे के सारे पांच फ्लोरीन, ये एक प्लेन के ऊपर, जैसे ये प्लेन है इसके एक ऊपर और एक प्लेन के नीचे, तो ये तो नीचे आ गया और ये प्लेन के ऊपर आ गया। थोड़ा तिरछा बना रहा हूं इसको, बाकी ये ऊपर है ये, ठीक है। तो कैसे आ गई, पेंटागोनल बाइपिरामिडल, तो पेंटागोनल बाइपिरामिडल अपना आंसर हो गया कौन सा, second. Next question, the incorrectly matched pair among the following is, आपको यहां देखना गलत मैच कौन सा है, इसका मतलब सबसे मैच करवाएगा भाई अपने से। बी आर एफ थ्री, तो बी आर एफ थ्री को सोल्व कर लो भाई, B R F three, B R F three को आप अगर सोल्व करना चाहोगे तो हाइब्रिडाइजेशन इसका क्या आ जाएगा, एन is to, दिखेगा नहीं भाई, थोड़ा इंक चेंज कर लेते हैं, seven plus three divide by two, तो कितना आ गया फाइव, फाइव का मतलब हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री डी। तो इसमें एन की वैल्यू कितनी है फाइव, सिग्मा कितने हैं जितने साइड एटम, तो मतलब लोन पेयर कितने आ गए दो। तो इसका कैसा आ जाएगा, ये ब्रोमीन आ गया, ब्रोमीन है ना सेंट्रल, हाँ, तो ये दो लोन पेयर आ गए इक्विटोरियल पोजीशन पे, ये फ्लोरीन आ गया, ये फ्लोरीन आ गया, ये इसको आप बेंट टी से बोल सकते हो, या फिर आप कहां गया ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। तो ये पहला ही फॉल्स हो गया भाई, समझ रहे हो ना, पहला ही फॉल्स हो गया। समझ में आ गया ना कैसे, क्योंकि बेंट टी शेप है और यहां पे ट्राइगोनल बाइपिरामिडल बोल रहा है। क्लियर? ट्राइगोनल बाइपिरामिडल तो कौन सी होती है, ध्यान में है ना, ये, ये सेंट्रल एटम हो और उसके साथ ही हो, ये होती है ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। इसका मतलब पहला ही फॉल्स हो गया। नेक्स्ट के पास चलते हैं अपन, S F four. S F four का भी सोल्व करके देख लेते हैं। तो एस एफ फोर में देखो एन की वैल्यू क्या आ गई, सिक्स और फोर टू, तो कितना आ गया five S P three D. तो सिग्मा कितने हैं, तो पहले एन कितने हैं फाइव, सिग्मा कितने हैं जितने साइड एटम फोर, तो five minus four lone pair कितना आ गया, एक आ गया। क्लियर? तो बना दो, ये सल्फर हो गया, फ्लोरीन है ना, फ्लोरीन हो गया, फ्लोरीन हो गया, ये फ्लोरीन हो गया, ये फ्लोरीन हो गया, ये लोन पेयर आ गया। तो आप इसको कैसे बोल सकते हो, क्लियर? कापा शेप भी, सॉरी सीसा शेप इसको बोल सकते हो या फिर पाई शेप इसको बोल सकते हो। तो सीसा शेप यहाँ पे लिखा हुआ है, इसका मतलब ये बात तो सही है। नेक्स्ट की ओर चलें अपन, आगे वाला सोल्व करके देखते हैं। सी एल एफ थ्री, तो आ जाओ C L F three, N की value seven plus three divide by two, done. तो ये कितना आ गया फाइव, फाइव का मतलब हाइब्रिडाइजेशन क्या आ गया एस पी थ्री डी। तो एन की वैल्यू फाइव, सिग्मा कितने हैं जितने साइड एटम है, साइड एटम कितने हैं थ्री, तो फाइव में से थ्री गए तो टू, लोन पेयर कितने आ गए दो, तो दो लोन पेयर होते हैं तो वही ये वाली शेप आ जाएगी, क्योंकि सेंटर में वही हाइब्रिडाइजेशन ना, सेंटर में यहाँ पे क्लोरीन आ जाएगा और साइड में ये फ्लोरीन, फ्लोरीन नहीं, कैसे आपका टीया, तो ये भी सही है। फिर ये एन एच फोर प्लस अभी थोड़ी देर पहले देखा था, ये टेट्राहेड्रल होता है, कैसे, बिल्कुल N H four plus hybridization इसका एस पी थ्री बताया ही था, तो नाइट्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन, फिर ये जो एच प्लस है इसका वेकेंट ऑर्बिटल में ये लोन पेयर देके टेट्राहेड्रल शेप यहाँ पे बना लेता है। तो फॉल्स कौन सा आया, फर्स्ट वाला है, ये मैच नहीं है। Next question, the bond angle in water molecule is nearly और directed bonds in water forms an angle of. तो देखो वाटर के अंदर इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या आएगा, N is equal to water के वैलेंस। अभी यहाँ पे सेंट्रल एटम है, सेंट्रल एटम होता है तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन काउंट होते हैं, अगर oxygen as a side atom है तो वो मोनोवैलेंट नहीं होने की वजह से काउंट ही नहीं होता है। तो यहाँ पे तो इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन देखेंगे, साइड एटम हो हाइड्रोजन है टू, तो कितना आ गया फोर, हाइब्रिडाइजेशन आ गया एस पी थ्री। एस पी थ्री में बॉन्ड एंगल होता है one zero nine two eight. Clear? तो अब होना तो ये चाहिए बॉन्ड एंगल, राइट। अब अपन क्या करते हैं, ऐसे हाइब्रिडाइजेशन निकालिए, टिका देते हैं, फिर थोड़ा इसको देखूंगे हम। तो क्या होगा, यहाँ पे एन कितना है 4, सिग्मा कितना है जितने साइड एटम, लोन पेयर कितने हैं 2। और आपको पता है जब भी लोन पेयर आता है ज्योमेट्री डिस्ट्रॉयड हो जाती है और बॉन्ड एंगल बदल जाते हैं, क्योंकि लोन पेयर क्या करता है, ज्यादा स्पेस कवर करता है, ज्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करने की वजह से वो क्या करता है, रिपल्सन ज्यादा क्रिएट करता है, और रिपल्सन ज्यादा क्रिएट करेगा तो बॉन्ड एंगल को दबा देगा, मतलब बॉन्ड एंगल कम हो जाएंगे, मतलब इससे कम आएगा बॉन्ड एंगल। तो वो आंसर हो गया। कैसे, ये ऑक्सीजन हो गए, दो लोन पेयर हैं इसके, एक लोन पेयर, ये सेकंड लोन पेयर, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन। तो ये लोन पेयर लोन पेयर में रिपल्सन लगेगा तो ये फैलेगा, फिर ये इसको दबा देगा इधर की तरफ, ये इसको दबा देगा, तो ये बॉन्ड एंगल क्या हो जाएगा 109 से कम हो जाएगा। ऐसा ऑप्शन कौन सा है, ये रहा, फोर्थ आंसर अपना हो जाएगा। या जनरली पता होता है सबको अमोनिया के एच टू के बॉन्ड एंगल, तो आप सीधा भी टिका सकते हैं। Next question, which of the which of the following molecules is linear. आपको लीनियर यहाँ पे, तो लीनियर आपको दो ही केस में मिल सकता है, एक तो sp hybridisation में लीनियर मिलता है, sp2 में लीनियर कहीं नहीं आता, sp3 में कहीं नहीं आता, और एक लीनियर आपको sp3d में मिलता है। सिर्फ दो ही कंडीशन है लीनियर आने की। हाँ, sp में, sp2 में बन सकता है जब उसके बाद दो लोन पेयर आ जाए, इसी प्रकार sp3 में भी बन सकता है जब उसके पास तीन लोन पेयर आ जाए, स्पेशल केस होता है ये, बिल्कुल ध्यान से निकल गया था। इसको अपन बात करें तो sp, sp2, sp3 और sp3d तक लीनियर आने की पॉसिबिलिटीज होती हैं। तो आओ यहां पे sulphur n is equals to 6 divide by 2, तो क्या आ गया 3, तो n की वैल्यू आ गई 3। सिग्मा कितने हो गए, ये 3 आने का मतलब हाइब्रिडाइजेशन sp2, sigma कितने, जितने साइड एटम 2, मतलब लोन पेयर कितना है 1। तो आओ सल्फर, ये लोन पेयर हो गया, डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड, तो ये कैसा आ गया एंगुलर, तो ये तो लीनियर नहीं है, हटाओ, इसके पास आ जाओ। N valence electron 5, oxygen count होगा नहीं, केटायन को माइनस किया जाता है, डिवाइड बाई 2 आ गया कितना 2, तो हाइब्रिडाइजेशन sp, sigma कितने हैं, जितने साइड एटम है, एन यहाँ पे 2 है ही, इधर वाला देख रहे हैं, एन यहाँ पे कितने हैं 2, सिग्मा भी कितने हैं 2, तो लोन पेयर क्या आ जाएगा 0। तो आ जाओ, ये नाइट्रोजन, ये ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन, इसके पास जो एक इलेक्ट्रॉन था वो डोनेट कर दिया, ये प्लस चार्ज इस पे, तो ये कैसा आ गया लीनियर।
180 का एंगल है और ये शेप कैसी आ गई इसकी, लीनियर। यहाँ पे आ जाओ तो अपना लीनियर ही ढूंढना था, ये आ गया। नाइट्रोजन के पास आ जाओ तो वही हाइब्रिडाइजेशन क्या आ जाएगा, एन is to five. अब ए नाइन होता है वो ऐड होता है, तो एन की वैल्यू थ्री, थ्री का मतलब हाइब्रिडाइजेशन है एस पी टू। अब वही एन की वैल्यू थ्री है तो सिग्मा इसके पास कितने हैं, जितने साइड एटम है दो हैं, तो एक लोन पेयर भी आ चुका है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये नाइट्रोजन डबल बॉन्ड जिस पे माइनस होता है, मैंने कहा था एक लोन पेयर आ जाएगा यूं, तो ये आ जाएगा फिर से वी शेप या फिर आपका कैसा एंगुलर। तो अपन जनरली क्या करते हैं, अच्छा दो ऑक्सीजन इसमें, दो इसमें, नाइट्रोजन नाइट्रोजन, ये क्या, ये तो लीनियर हो गए, नहीं बना के देखो चार्ज का भी फर्क पड़ रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद में एन की वैल्यू सिक्स और टू एट डिवाइड बाई टू, तो एट में तो फोर, सिक्स और टू एट, सही है। तो हाइब्रिडाइजेशन क्या आ गया एस पी थ्री, हाइब्रिडाइजेशन क्या आ जाएगा एस पी थ्री। फिर देखो एन फोर सिग्मा टू, तो लोन पेयर टू, तो सल्फर एक लोन पेयर, ये दो लोन पेयर, ये सी एल और ये सी एल, क्लियर। तो कैसा आ जाएगा एंगुलर। अपना आंसर लीनियर पूछ रहा था तो ये आ जाएगा। Next question, the PCl5 molecule is a result of the hybridization of PCl5। PCl5 के अंदर अपने को क्या बताना है, हाइब्रिडाइजेशन बताना है। तो बिल्कुल सिंपल सी चीज, और यहां पे बहुत प्यारी चीज बताने वाला हूं, ध्यान देना बोर्ड पे, और एग्जाम में इसके बजाय वो क्वेश्चन ज्यादा प्रिपेयर करते हैं, ज्यादा बेटर आता है। कैसे देखो, PCl5 की बताना है, कुछ भी नहीं दिया हुआ, कुछ भी नहीं दिया तो इसको PCl5 ही एज्यूम करके कर दो, मान लो कि ये कोवेलेंट है, क्लियर, यही माना जाएगा, कुछ भी नहीं दिया हो तो साथ। तो इसका क्या आ जाएगा, n is to five plus five divide by two, five, five का मतलब है एस पी थ्री डी। अपना आंसर क्या आ गया, ये आ गया, अपना काम हो गया। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज क्या है, अगर इसको यूं बोल देता PCl5 solid, तो PCl5 solid होता है वो होता है आपका आयोनिक। कैसा होता है, आयनिक। और ये आपका कैसा है, कोवेलेंट। आयनिक कैसे होता है, तो वो यूं होगा PCl4 plus PCl6 minus, clear. तो देखो इसका हाइब्रिडाइजेशन निकालो, एन is to अलग अलग मान के कर दो यूं, येलो जैसे, बाकी अट्रैक्शन से बंधे हुए ही है। तो N five plus four minus one divide by two, तो कितना आ गया फोर। हाइब्रिडाइजेशन क्या आ गया एस पी थ्री, तो इसमें इसका हाइब्रिडाइजेशन तो आ गया एस पी थ्री और ये हो गया टेट्राहेड्रल।
इसका और निकालते हैं अभी हाइब्रिडाइजेशन, तो वही N is equals to five plus six plus one A nine को जोड़ा जाता है ना, तो कितना आ गया six, S P three D two. तो लोन पेयर यहां पर क्या है, जीरो है, क्योंकि सिक्स के सिक्स सिग्मा बॉन्ड है यहां पे। तो इसका हाइब्रिडाइजेशन आपका आया कैसा, S P three D two, और ये हो गया ऑक्टाहेड्रल। तो अगर ये सॉलिड होता ना तो ये दोनों हाइब्रिडाइजेशन इसमें प्रेजेंट है, लेकिन कुछ नहीं दिया तो आप किसके साथ जाओगे, इसके साथ जाओगे, अपने ये आंसर निकाल दिया। क्लियर। नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। हाँ, इसी के साथ एक और बता देता हूं, जैसे एन टू ओ फाइव है तो एन टू ओ फाइव की स्ट्रक्चर कैसी होती है, N double bond O coordinate O oxygen nitrogen double bond O और कोऑर्डिनेट ओ। इसमें हाइब्रिडाइजेशन निकालना हो तो कैसे निकालेंगे, देखो सिग्मा काउंट करो, one two three, lone pair है नहीं, लोन पेयर यहां दे चुका है, तीन सिग्मा है और लोन पेयर जीरो, तो हाइब्रिड ऑर्बिटल तीन आ गए, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू है और इसका भी हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एस पी टू है। बात समझ में आ गई। अब देखो अगर इसी को सॉलिड बोल देता N two O five solid, तो इसमें क्या लोचा होता, तो ये सॉलिड में एग्जिस्ट करता है आपका कैसे, एनओ टू प्लस और एनओ थ्री माइनस। अब हाइब्रिडाइजेशन निकालो, फाइव और वन माइनस हो गया फोर, तो इसका तो हाइब्रिडाइजेशन आ जाएगा एसपी। कैसे, n is equals to five minus one two, तो आ गया टू, तो ये तो एसपी हो जाएगा, और इसका आपको पता है ही एसपी टू हो जाएगा। कैसे, n is equals to five A nine को जोड़ा जाता है टू, तो ये आ गया थ्री, तो हाइब्रिडाइजेशन एसपी टू। क्लियर। तो एन टू ओ फाइव में पूछे नाइट्रोजन का तो S P two, S P two, लेकिन सॉलिड एन टू ओ फाइव में पूछे और ये सॉलिड वाला आपका होता है आयनिक, तो इसमें एसपी भी होता है और एसपी टू भी होता है। क्लियर। इंपॉर्टेंट है भाई, इस चीज को थोड़ा फोकस कर लेना। थर्टी नाइन के क्वेश्चन में मैंने आपको बहुत शानदार चीज बताई है कंपटीशन के हिसाब से। Next question, which one is false in the following statement, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असत्य है। पहला कह रहा है each carbon in ethylene is S P two, ethylene में हर कार्बन एसपी टू, एथिलीन बना लो, एथिलीन कौन सा होता है, अब आपको स्ट्रक्चर पता होनी चाहिए भैया, ये होती है एथिलीन एच एच। तो देखो सिग्मा बॉन्ड काउंट करो, आपको रूल पहले बता ही दिया था, एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, और ये रूल फिर से बता रहा हूं मैं, n is equals to sigma plus lone pair, और n की वैल्यू टू थ्री वो क्या आती है वो याद रख लो। तो देखो थ्री सिग्मा आ गई, लोन पेयर इसके पास है नहीं, तो एन की वैल्यू क्या आ गई, तीन आ गई, मतलब इसका हाइब्रिडाइजेशन sp2। वैसे ही वन टू थ्री सिग्मा, एन की वैल्यू इसके लिए तीन आ गई, लोन पेयर है नहीं तो इसका भी हाइब्रिडाइजेशन sp2। तो एथिलीन में हर कार्बन sp2 होता है, बात ये सही है, लेकिन अपने को तो यहां पर यही अपन मिस्टेक करते हैं, फॉल्स स्टेटमेंट ढूंढना है। अपन पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ते तो पहला ही सही मिल जाएगा और अपन आंसर लगा के निकल लेते हैं, नहीं क्वेश्चन सही पढ़ो। फिर each carbon in acetylene sp3, acetylene देखो भैया, यह आपकी एसिटिलीन हो गई, तो सिग्मा कितने हैं देखो, एक सिग्मा, दो सिग्मा, दो एटम के बीच पॉलीबॉन्ड बनता है उनमें एक ही सिग्मा होता है, और लोन पेयर जीरो, तो दो सिग्मा मतलब है हाइब्रिड ऑर्बिटल भी यहाँ दो हैं क्योंकि लोन पेयर तो जीरो है, तो ये एसपी हो गया, और ऐसे ही ये भी आपका क्या हो गया एसपी। तो ये वाला स्टेटमेंट आपका फॉल्स है। क्लियर। चलो इसके पास देखिए बेंजीन, तो बेंजीन में तो सबको पता है, ये लो ये आ गया, सबके पास एक एक हाइड्रोजन होता है, तो देखो वन टू दो सिग्मा, ये थ्री, तीन सिग्मा, लोन पेयर है नहीं, हाइब्रिडाइजेशन क्या आ गया sp2, one two three sigma hybridization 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 sp2। तो बेंजीन में हर कार्बन sp2 hybrid होता है, बात सही है। एथेन में, तो एथेन की स्ट्रक्चर बना लो, one two three four sigma sp3, one two three four sigma sp3, ये बात भी सही है। तो फॉल्स कौन सा है, सेकंड। तो अपना आंसर कौन सा हो जाएगा, सेकंड। अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अपन। In which of the following species the interatomic bond angle is 109। आ जाओ भैया देख लेते हैं। देखो हाइब्रिड, इसका हाइब्रिडाइजेशन देखो, क्लियर। इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, sp3। sp3 मतलब n की वैल्यू फोर आई है, यहाँ पे फाइव फोर नाइन, एक माइनस कर दिया। ये बहुत बार मेजर कर लिया, मैं सीधे लिख रहा हूं भाई। सिग्मा कितने हैं, फोर, मतलब लोन पेयर क्या है, जीरो, मतलब यहां पर कोई भी लोन पेयर नहीं है, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है, तो ये बॉन्ड एंगल होगा वन जीरो नाइन।
फिर आ जाओ इसका निकालो, एन वही three plus four valence electron, फिर साइड एटम और ए नाइन को जोड़ा जाता है टू, तो आ गया फोर, एस पी थ्री, एन इसके लिए फोर आ गया, सिग्मा भी इसके लिए साइड एटम फोर है तो लोन पेयर इसके लिए जीरो आ गया। तो इसमें बोरॉन, फ्लोरीन, फ्लोरीन, फ्लोरीन और ये एक आपका फ्लोराइड, इसके वेकेंट ऑर्बिटल में लोन पेयर दे देगा। यहाँ पे इस पे प्लस है तो इधर की तरफ है ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड, क्लियर। तो इसमें भी बॉन्ड एंगल कितना होगा, कोई लोन पेयर नहीं है, ये लो। तो अपना आंसर कौन सा आ गया, फर्स्ट। आगे देखा जाए तो वही आ गया ये, इसमें तो वन जीरो नाइन है, लेकिन इसमें हाइब्रिडाइजेशन क्या है, देखो एस पी टू है और लोन पेयर यहाँ पे जीरो है, तो B F F F, bond angle कितना आ गया वन ट्वेंटी, तो इसका बॉन्ड एंगल तो वन ट्वेंटी का है, मतलब ये तो नहीं होगा। फिर इसके पास आओ तो अमोनिया, तो इसका देखें एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है, इसके पास एक लोन पेयर है तो यूं आता है, तो बॉन्ड एंगल वन जीरो नाइन से कम हो जाता है, इसका बॉन्ड एंगल आता है लगभग वन जीरो सेवन के समथिंग। ऐसे ही इसका भी अपन ने निकाला था वन जीरो नाइन है भैया। फिर इसकी बात करें एन एच टू, तो आ जाओ, इसका तो वन ट्वेंटी है ही, तो आंसर तो देखो गलत हो गए, वो वहीं पे मिल गया था, अब वन ट्वेंटी हो गया, ये भी कैंसिल हो गया। इसका कितना होता है तो देखो n is to five plus two plus one divide by two, तो फोर। साइड एटम दो ही है, साइड एटम दो होने का मतलब चार होने चाहिए थे, तो सिग्मा इसमें दो है तो लोन पेयर भी इसमें कितने होंगे, दो होंगे। लोन पेयर कितने होंगे, दो। तो ये नाइट्रोजन हो गया, ये हाइड्रोजन हो गया, ये हाइड्रोजन हो गया, ये आपका एक लोन पेयर हो गया, ये आपका लोन पेयर हो गया, ये यहाँ पे माइनस रखता है। तो क्या होगा, ये इसको दबा देगा, वन जीरो नाइन से बॉन्ड एंगल कम हो जाएगा, वेस्पर थ्योरी। ठीक है, तो अपना आंसर कौन सा जाएगा, फर्स्ट जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अपन। The correct order of bond angle smallest first in H two S N H three B F three. ये कह रहा है कि इनका बॉन्ड एंगल का करेक्ट ऑर्डर आपको बताना है, और कैसे बताना है, सबसे पहले स्मॉल एंगल, फिर उससे थोड़ा लार्ज, और फिर सबसे लार्ज इनके पास, ओ सॉरी इनके पास एक और रह गया, आ जाओ। सबसे पहले मैं बात करता हूं एच टू एस हाइब्रिडाइजेशन निकाल लो सल्फर का, सिक्स और to eight S P three होगा, जिसके लिए एन की वैल्यू तो फोर है, सिग्मा इसके लिए दो है, तो लोन पेयर क्या आ जाएंगे, दो आ जाएंगे। क्लियर। तो इसका बॉन्ड एंगल है क्या होगा, यहाँ पे सल्फर, ये दो लोन पेयर, ये, ये लेस देन वन जीरो नाइन आ जाएगा। और एक चीज बहुत प्यारी बताता हूं आपको, अगर सही रूल देखा जाए ना तो ड्रेगो रूल लगाए ना, तो यहां पर यह हाइब्रिडाइजेशन मेरा लिखना भी गलत होगा।
है ना। ड्रेगो रूल क्या बोलता है, ध्यान से सुनना। अगर आपका सेंट्रल एटम थर्ड पीरियड या उससे हायर पीरियड से बिलोंग करता है, अगर आपका सेंट्रल एटम है थर्ड पीरियड या उससे हायर पीरियड से बिलोंग करता है और साइड एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी या तो 2.1 है या उससे कम है, तो वहां पर हाइब्रिडाइजेशन नहीं होता, प्योर पी ऑर्बिटल बॉन्ड बनाते हैं और प्योर पी ऑर्बिटल में तो 90 का एंगल होता है। इस वजह से अगर हाइब्रिडाइजेशन काउंट नहीं करूं, अगर इस स्टेटमेंट को मैं पूरे को रॉन्ग करूं, तो यहाँ पे बॉन्ड एंगल ऑलमोस्ट 90 का आ गया, वो चाहे 92 का ही क्यों ना हो। बात आई कि नहीं आई समझ में? तो ये आ गया, तो सबसे कम बॉन्ड एंगल तो यही हो जाएगा, सोचने की जरूरत नहीं है। ऐसा आंसर कहाँ है, तीन आंसर ऐसे हैं, कोई बात नहीं। एन एच थ्री का देखते हैं, तो एन एच थ्री में क्या होगा, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है, एन की वैल्यू कितनी आ गई 4, सिग्मा कितने हैं 3, लोन पेयर कितना आ गया 1, डन। तो आ जाओ नाइट्रोजन, ये लोन पेयर, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन और ये आपका हाइड्रोजन। तो बॉन्ड एंगल इसका 10928 से कम हो गया, लगभग 107 के समथिंग होता है, 107 पॉइंट या 108 बोल दो, ठीक है। तो कुल मिलाकर के ये हो गया। तो अब तक ऑर्डर देखे उसमें से सबसे कम तो एच टू एस, इससे बड़ा एन एच थ्री। चलो आगे, फिर क्या दिया है बी एफ थ्री, तो बी एफ थ्री का निकालें तो बी एफ थ्री का हाइब्रिडाइजेशन आपको पता है एस पी टू, एन की वैल्यू यहां पर 3 है, सिग्मा भी 3 है, लोन पेयर 0 है, तो ये बोरोन, फ्लोरीन, फ्लोरीन और ये फ्लोरीन, तो यहाँ पे बॉन्ड एंगल आ गया 120 का। फिर बच गया कौन, ये एस आई एच फोर, इसका हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री है, इसमें भी लोन पेयर 0 है, सोल्व करके देख लेना। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सिलिकॉन, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन, तो ये फिक्स एग्जैक्ट 1098। तो इन दोनों में से स्मॉल ये हो गया, तो यहाँ पे आ जाएगा एस आई एच फोर और फिर सबसे ज्यादा हो गया बी एफ थ्री का। ऐसा आंसर कौन सा है, H two S, N H three, ये भी नहीं है, एच टू एस ये भी नहीं है, H two S, N H three, S I H four, B F three. तो फर्स्ट आंसर के साथ अपन चले जाएंगे। बात क्लियर, समझ में आई। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ जी, the correct order regarding the electronegativity by hybrid orbital of carbon is. यह कह रहा है कि इन हाइब्रिड ऑर्बिटल के रिगार्डिंग आपको यह देखना है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का सही ऑर्डर कौन सा है। तो एक चीज का ध्यान रखना, electronegativity directly proportional to percentage S character.
किसमें? In hybrid orbital. ये बात किसकी कर रहा है? In hybrid orbital. Hybrid orbital में आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी परसेंट एस करेक्टर के इक्वल होती है। तो देखो एसपी है वही करेक्टर हंड्रेड परसेंट मान लो आप, तो टोटल ऑर्बिटल दो हैं, उनमें एक हिस्सा किसका है? एस का है, दो का डिवाइड कर दो, परसेंटेज एस करेक्टर कितना आ गया? पचास परसेंट। फिर एस पी टू है तो सौ में तीन का डिवाइड कर दो, उसमें एक भाग इसका है तो कितना आ गया? तैतीस पॉइंट तीन परसेंट। फिर आ गया एस पी थ्री, तो सौ में चार का डिवाइड कर दो और वो चौथा एक भाग किसका है? एस का, क्योंकि चार भाग करोगे तो उसमें एक भाग एस है तो कितना आ गया? पच्चीस परसेंट। तो सबसे ज्यादा एस करेक्टर किसमें है? एस पी में, तो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एस पी की, फिर उससे कम एस पी टू और सबसे कम एस पी थ्री की। कौन सा है आंसर देख लो, S P, S P two, S P three, आपका फोर्थ आंसर है सही हो गया। अच्छा क्वेश्चन है। Next, which of the following molecules has pyramidal shape. इनमें से आपको यह देखना है किसकी शेप कैसी है, पिरामिडल है। पिरामिडल शेप वाले को आइडेंटिफाई करना है, कोई दिक्कत नहीं, हाइब्रिडाइजेशन निकालो। तो n is equals to five plus three divide by two, तो कितना आ गया? फोर। हाइब्रिडाइजेशन क्या आ गया? एस पी थ्री, तो n की वैल्यू फोर, सिग्मा तीन, लोन पेयर एक, तो क्या हो गया? फॉस्फोरस, ये लोन पेयर, ये आपका क्या आ गया? Cl, ये Cl, ये Cl, कैसे आ गई? पिरामिडल शेप आ गई, तो ये आ गया फर्स्ट आंसर। इसकी देखना चाहें तो हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है? एस पी टू बना के देखो, double bond O, double bond O, double bond O, कैसा आ गया? ट्राइगोनल, तो ये तो नहीं होगा। इसकी देखो हाइब्रिडाइजेशन क्या आ गया? एस पी टू, सोल्व करके देख लो, वैलेंस इलेक्ट्रॉन फोर, फोर और टू, सिक्स डिवाइड बाई टू, ठीक है, S P two hybridization, negative oxygen हमेशा सिंगल बॉन्ड से, फिर देखो ऑक्टेट पूरा नहीं हो रहा है तो ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से, और अगर ऑक्टेट पूरा हो गया तो ऑक्सीजन कोऑर्डिनेट बॉन्ड से जुड़ जाएगी। ये भी ट्राइगोनल आ गया। इसके पास चलो, वैलेंस इलेक्ट्रॉन वही फाइव और वन सिक्स डिवाइड बाई टू थ्री, मतलब S P three hybridization, lone pair यहाँ पे भी जीरो है, ये नेगेटिव कई बार बना चुका हूं इसकी स्ट्रक्चर, ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड होगा, ये भी ट्राइगोनल हो गया। तो आपका आंसर कौन सा गया? फर्स्ट। क्लियर? ये फास्टली इसलिए जा रहा हूं भाई, ये चीजें मैं आपको करवा चुका हूं, ये एग्जांपल रिपीट हो रहे हैं। Next, which one of the following conversion involve change in both hybridization and shape. निम्न में से किस परिवर्तन में संकरण और आकार दोनों परिवर्तित हो रहे हैं? मतलब कि यहां पे मैं कह सकता हूं हाइब्रिडाइजेशन और शेप दोनों चेंज हो रही है, कोई दिक्कत नहीं। बहुत प्यारा क्वेश्चन है। सी एच फोर को कन्वर्ट कर रहा है सी टू एच सिक्स में, क्लियर। तो यहां आओ, कार्बन यहां पे हाइब्रिडाइजेशन निकालो। हाइब्रिडाइजेशन इसका क्या आ जाएगा? एस पी थ्री। इसके हाइब्रिड ऑर्बिटल कितने हैं? फोर। तो सिग्मा भी कितने हैं? फोर। लोन पेयर क्या है? जीरो। तो ये कैसा हो गया? टेट्राहेड्रल। इसकी स्ट्रक्चर बना के देखो, क्लियर। सिग्मा बॉन्ड काउंट करो, one two three four, four sigma मतलब है S P three hybridization, one two three four मतलब है एस पी थ्री, और कोई लोन पेयर नहीं है तो S three, S P three hybridization की शेप कैसी होती है? टेट्राहेड्रल। क्लियर। यहां पे इसमें ना तो हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो रहा है और ना ही आपकी शेप चेंज हो रही है, तो ये तो गया। क्लियर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आ जाओ। एन एच थ्री से अपन गए एन एच फोर प्लस, तो देखो इसका हाइब्रिडाइजेशन है फाइव और थ्री एट, मतलब एस पी थ्री आ जाएगा। इसका हाइब्रिडाइजेशन फाइव और फोर नाइन, एक माइनस हो जाएगा, ये प्लस को माइनस करते हैं ना तो फोर ही आ जाएगा, तो एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन आ जाएगा। बस इसमें लोन पेयर कितना है? एक। इसमें लोन पेयर कितना है? जीरो। ये कैसा होता है? पिरामिडल। ये कैसा होता है? टेट्राहेड्रल। क्लियर। तो यहां पे ना तो हाइब्रिडाइजेशन चेंज हुआ है, सिर्फ शेप चेंज हुई है इसमें, ओनली शेप चेंज, इसमें सिर्फ शेप चेंज हुई है, इसमें कुछ भी चेंज नहीं हुआ। ये भी टेट्रा है और ये भी टेट्रा है, समझ रहे हो? इसमें ओनली शेप चेंज हुई है। ये कैसा हो गया? पिरामिडल, और ये कैसा हो गया? टेट्रा। बाकी हाइब्रिडाइजेशन की बात करूं तो ये भी एस पी थ्री है और ये भी एस पी थ्री है। नेक्स्ट की बात करते हैं बी एफ थ्री की। बी एफ थ्री के पास आ जाओ, बी एफ थ्री चला गया बी एफ फोर माइनस। इसका हाइब्रिडाइजेशन देखो एस पी टू थ्री और three six divide by two, lone pair है नहीं तो फ्लोरीन फ्लोरीन फ्लोरीन। तो देखो इसका हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू, ये कैसा है? ट्राइगोनल है, प्लेनर।
क्लियर? आगे वाले के पास चलें, इसके पास एन इज टू वही three plus four plus one, A nine को जोड़ा जाता है ना टू, तो क्या आ गया फोर, मतलब हाइब्रिडाइजेशन sp3। तो हाइब्रिडाइजेशन तो बदल चुका है। फिर देखो एन की वैल्यू यहाँ पे फोर आई है और सिग्मा भी आपके फोर है, मतलब लोन पेयर क्या है यहाँ पे जीरो है। तो बोरोन, फ्लोरीन, फ्लोरीन, फ्लोरीन और ये आपका फ्लोराइड, तो ये कैसा है टेट्राहेड्रल। तो यहाँ पे ये कैसा आ गया टेट्राहेड्रल। तो शेप भी बदल रही है और हाइब्रिडाइजेशन भी बदल रहा है। यही तो देखना था किसमें हाइब्रिडाइजेशन और शेप दोनों बदलते हैं। अपना आंसर ये हो गया। आगे चलो इसके पास, आपको पता है इसका हाइब्रिडाइजेशन कैसा होता है sp3, और इसका हाइब्रिडाइजेशन भी कैसा होगा sp3, major करके देख लेना भाई। सिक्स वैलेंस इलेक्ट्रॉन थ्री है, सिक्स और थ्री नाइन, केटाइन को माइनस किया जाता है, एट, एट में टू का डिवाइड दो फोर, फोर का मतलब हाइब्रिडाइजेशन sp3, और यहाँ पे सिक्स और two eight divide by two four, four का मतलब हाइब्रिडाइजेशन sp3। अब इसमें दो लोन पेयर हैं तो ये तो आपका वी शेप आ जाएगा और ये कैसा आ जाएगा पिरामिडल आ जाएगा। तो शेप तो चेंज हो गई यहां, लेकिन हाइब्रिडाइजेशन सेम है, तो ये गया। तो अपना आंसर कौन सा आ गया थर्ड। बहुत शानदार क्वेश्चन है। Next, pentagonal pyramidal structure contain bond angles approximately. पंचकोणीय द्विपिरामिडीय संरचना में बंध कोण होते हैं, ये चीज समझो भाई, बनाता हूं पहले। ये देखो, ये पांच जो बॉन्ड होते हैं एक ही एंगल में होते हैं। तो आप एक सर्किल का बात करें तो बॉन्ड एंगल कितना हो गया 360। अब 360 में 5 का डिवाइड करो तो 72, तो ये एक बॉन्ड एंगल कितने का आ गया 72 का। तो एक तो इसमें बॉन्ड एंगल होता है 72 का। बात आई समझ में। फिर दूसरी बात करूं, अगर इन दोनों एंगल को मैं जोड़ लेता हूं तो बॉन्ड एंगल कितना आ गया 144 का भी हो सकता है। क्लियर। फिर इनको जोड़ेंगे तो वो इधर से 144 हो जाएगा, तो बस इसको जोड़ने की जरूरत नहीं है। फिर उसके बाद में अपन क्या करेंगे, ये तो इतनी स्ट्रक्चर होगी। अब क्या होता है इसके अंदर सेवन बॉन्ड होते हैं, पांच तो हो गए। अब ये तो प्लेनर स्ट्रक्चर है, एक बॉन्ड प्लेन के ऊपर एक्सियल बॉन्ड, ठीक है, और एक बॉन्ड प्लेन के नीचे। तो ये तो प्लेन के नीचे वाला बॉन्ड बना दिया मैंने, एक प्लेन के ऊपर है, तो ऊपर वाला इस बॉन्ड के ना टच हो इसलिए मैं थोड़ा इसको तिरछा बना देता हूं, बाकी ये ऊपर है, आप ये ध्यान रखना। तो देखो यूं हो गया, ये ऊपर वाला है, इसके साथ कितने का आ गया 90 का, इसकी बात कर रहा हूं मैं, ये इसके साथ 90 का, इसके साथ 90 का, इसके साथ 90 का, मतलब एक एंगल आपके पास और आ चुका है, वो कितने का आ गया 90 का। फिर दूसरी चीज वही प्लेनर में एक बॉन्ड ऊपर था और एक बॉन्ड जस्ट नीचे है, तो इन दोनों बॉन्ड एक सिद्ध में एक्सियल कितने का हो गया बॉन्ड एंगल है 180 का, हुआ कि नहीं हुआ? तो 180 वाला तो ये एक हो गया, फिर 72 के टोटल 5 एंगल ये हैं, वैसे ही 142, सॉरी 140 लिख दिया तो ये आएगा 144, ठीक है। तो ये कितने हो गए, 5 ये हो गए। फिर 90 के कितने होंगे, तो देखो 5 बॉन्ड एक ही प्लेन में, ये ऊपर वाला है तो पांचों के साथ 90 का, वैसे ही नीचे वाला पांचों के साथ 90 का, टोटल कितने हो गए 10, 10 ये हो गए। अब देख लो आप अपने ऑप्शन में आ जाओ, 120 का होता है क्या, नहीं होता, तो ये तो गया। 120 का नहीं होता, 72 का बिल्कुल होता है, 5 एंगल होते हैं, 90 के बिल्कुल 10 एंगल होते हैं, 120 का इसकी वजह से ये गया। फिर आ जाओ 70 का मैच कर लिया, 190 का हो गया, 180 का हो गया। अगर 144 बोलता तो उसका भी इसमें था, तो आपका आंसर चला गया फोर्थ। ओके, तो अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव होते हैं। The hybridization of atomic orbital of nitrogen in NO2 plus NO3 minus NH4। अब देखो भाई, मैं इनको बता चुका हूं, कम से कम अपन ने 47 क्वेश्चन डिस्कस किए, उसमें से 3 या 4 बार इसका निकाल चुका हूं, 8-10 बार इसका निकाल चुका हूं, और 2 बार तो मेरे को याद है इसका कर चुके हैं। फिर भी एक बार देख लो, NO2 की मैं बात कर लेता हूं, NO2 plus, वही अपना नाइट्रोजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन के 5 केटाइन को माइनस किया जाता है, तो केटाइन को कर दो माइनस डिवाइड बाई 2, तो आ गया 2, और 2 हाइब्रिड ऑर्बिटल मतलब है sp hybridisation, तो इसका तो हो गया sp। फिर NO3 के पास आ जाओ भैया, NO3 minus, तो N की वैल्यू वही 5, अब A9 को जोड़ा जाता है 2, तो आ गया 3, हाइब्रिडाइजेशन हो गया sp2, तो इसका हो गया sp2। और NH4 plus के पास आ जाओ भैया, वही N की value 5 plus 4 minus 1 divide by 2 4, hybridization आ गया sp3, तो sp3 कर लो मैच, आ जाओ sp, sp2, sp3, ये रहा भाई, perfect. Next question, identify the incorrect statement regarding the molecule XeO4। XeO4 के रिगार्डिंग आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट यहां पे देखना है, तो एक काम करते हैं, सबसे पहले XeO4 ही बन, XeO4 बनाते हैं। XeO4, valence electron है जीनॉन के 8 डिवाइड बाई 2। ऐसा क्यों किया, क्योंकि ऑक्सीजन साइड एटम होता है, पॉलीवेलेंट है, इसको नहीं जोड़ेंगे, बाईवेलेंट है, तो आ गया 4। 4 का मतलब हाइब्रिडाइजेशन इसका हो गया sp3, right. अब आओ n की value 4 sigma 4 pi, sorry lone pair 0, कोई लोन पेयर नहीं है, तो आ जाओ बनाओ। ये आपका जीनॉन आ गया, डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड। मैंने क्या कहा था, अगर सेंट्रल एटम थर्ड या हायर पीरियड का है तो सारी ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से जोड़ दो। तो देखो इसके अंदर पहले तो सिग्मा काउंट करो, एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, चार सिग्मा। सिग्मा कितने हो गए? चार। फिर पाई बॉन्ड काउंट करो, one pi, two pi, three pi, four pi. Pi कितने हो गए? फोर। हाइब्रिडाइजेशन ने क्या आया था? एस पी थ्री, तो हाइब्रिडाइजेशन हो गया S P three. Lone pair zero, कोई लोन पेयर नहीं है जीनॉन के रिगार्डिंग, ठीक है। और स्ट्रक्चर कैसी आ गई? टेट्राहेड्रल। स्ट्रक्चर कैसी आ गई? टेट्राहेड्रल। क्लियर। तो पहला कह रहा है, अच्छा मॉलिक्यूल कैसा है? स्क्वायर प्लेनर है, तो भैया ये पहला ही गलत हो गया क्योंकि ये कैसा है? टेट्रा है। There are four pi P pi D pi, इसके अंदर सारे bond P pi D pi ही होते हैं, ये याद रखना। एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है तो एस वाले में भी सिग्मा तीन, देखो एस है वो तो हाइब्रिडाइजेशन में इन्वॉल्व हो चुका है, नहीं भी होता तो वो कभी पाई बॉन्ड नहीं बनाता। एस पी थ्री तीन पी थे, इसके बाद तीनों के तीनों हाइब्रिडाइजेशन में इन्वॉल्व हो गए, समझ रहे हो ना चीज को। तो यहाँ पे क्या हो गया, पी तो पाई बॉन्ड बना ही नहीं सकता क्योंकि हाइब्रिड हाइब्रिडाइजेशन में आ गए तीनों पी। अब बच्चा कौन है जिन्होंने उनके पास डी बचा है और ऑक्सीजन का पी, तो यहाँ पे जितने भी बॉन्ड बनेंगे पाई सारे पी पाई डी पाई, तो आप यहाँ पे आ जाओ पी पाई डी पाई होते हैं चारों के चारों बॉन्ड, बात बिल्कुल सही है। अच्छा अपने को इनकरेक्ट स्टेटमेंट देखना था ना, तो अपना तो काम बनता, ये बन गया, इनकरेक्ट यही है, ये तो आपका करेक्ट हो गया। फिर आओ, there are four S P three P sigma, बिल्कुल इसका पी और ये एस पी थ्री, तो सारे के सारे सिग्मा कैसे हैं, ये एस पी थ्री पी है। पाई कैसे हैं सारे, पी पाई डी पाई, तो ये बात भी सही होगी। फिर xenon tetrafluoride molecule is tetrahedral, बिल्कुल टेट्राहेड्रल है, ये भी सही है। तो अपना इनकरेक्ट कौन सा हो गया, फर्स्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन चलते हैं। Select the incorrect statement about the following, निम्न में से गलत कथन का चयन कीजिए। O three is used as germicide for purification of air, बिल्कुल इसका जर्मिसाइड के लिए काम में लिया जाता है, बात तो सही है, बात ध्यान रखना, क्लियर। फिर उसके बाद में in O three O O bond length is identical with that of molecular oxygen, ये कह रहा है कि इसकी जो बॉन्ड लेंथ है और ऑक्सीजन की बॉन्ड लेंथ है वो इक्वल है। देखते हैं, देखो ऑक्सीजन ऑक्सीजन में क्या होता है, डबल बॉन्ड, तो इसका बॉन्ड ऑर्डर क्या आया, दो।
ओजोन में हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, sp2, इसकी स्ट्रक्चर कैसी होगी, ऑक्सीजन डबल बॉन्ड, ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड और ये लोन पेयर, ये है कि नहीं है? तो देखो एक बार तो ये हो गया, दूसरी रेजोनेटिव स्ट्रक्चर में ये मान लो इधर की तरफ कोऑर्डिनेट आ गया, ये डबल बॉन्ड आ गया और ये लोन पेयर आ गया, तो टोटल बॉन्ड कितने हैं, तीन, रेजोनेटिव स्ट्रक्चर कितनी है, दो, तो बॉन्ड ऑर्डर कितना आ गया, 1.5, 1.5 आ गया ना bond order. Bond order poly, देखो डाईएटॉमिक स्पीसीज में तो बॉन्ड ऑर्डर निकाल लेंगे एमओटी से, पॉलीएटॉमिक स्पीसीज में बॉन्ड ऑर्डर निकाला जाता है किससे, किससे, जितने आपके पास बॉन्ड है, नंबर ऑफ बॉन्ड्स, उसकी रेजोनेटिव स्ट्रक्चर, ठीक है। तो बॉन्ड ऑर्डर 1.5। अब एक चीज हमेशा ध्यान रखो, बॉन्ड लेंथ वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होती है बॉन्ड ऑर्डर के। बॉन्ड ऑर्डर जितना कम होगा बॉन्ड लेंथ उतनी ही ज्यादा होगी, बॉन्ड ऑर्डर जितना ज्यादा होगा बॉन्ड लेंथ उतनी ही कम होगी। तो दोनों आइडेंटिकल कैसे हो सकते हैं, इसकी बॉन्ड लेंथ कम होगी और इसकी बॉन्ड लेंथ ज्यादा होगी, तो यह आपका इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। फिर O3 molecule is angular in shape, बिल्कुल एंगुलर है भाई, सही है। O3 is an oxidising agent, बिल्कुल O3 है वो आपका O2 और O नेनेस्ट ऑक्सीजन यहाँ पे देता है, जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और ब्लीचिंग एजेंट दोनों का काम करती है ये, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और bleaching agent. Old lead paint होता है उसको व्हाइट कन्वर्ट कर देता है, यही कैसे आप इसके लिए रिएक्शन देख सकते हो, जैसे old lead paint lead sulphide की वजह से ब्लैक हो जाता है शीशा धीरे धीरे, उस पर O3 से करवाएंगे तो ये खुद तो O2 में चली जाएगी और उसको PbSO4 white में बदल देगी, व्हाइट ब्लैक, तो ऑक्सीडेशन का काम करेगी ये यहाँ पे। तो आपको ये ध्यान रखना है, बिल्कुल सिंपल सी चीज, क्लियर। तो next, which one in the following is not resonance structure of CO2। देखो एक तो CO2 की स्ट्रक्चर आपकी होती है ये, क्लियर। अब मान लो मैं इसकी रेजोनेटिव स्ट्रक्चर और बनाना चाहता हूं, तो हमेशा ध्यान रखो, कोशिश ये करो उसका ऑक्टेट पूरा हो। तो आओ एक ये बना सकता हूं सी ओ ओ, तो इसमें क्या होगा आपका, इसकी इस तरह की स्ट्रक्चर जब भी बनेगी ना, तो यहां पर क्या होगा, ये इधर की तरफ कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, ये इधर की तरफ है, तो इस पर माइनस होगा। फिर अगली बार क्या होगा, सी ये इधर कोऑर्डिनेट बॉन्ड हो जाएगा तो माइनस है, और ये आपका प्लस। इसमें देखो क्या होता है, अब बनाने को तो यूं बना दिया जाता है, लेकिन इसमें होता क्या है, ये इधर की तरफ यूं कोऑर्डिनेट बॉन्ड जा रहा है, तो इसके दो ही शेयर हुए, दो इससे मिल गया, अब इसके दो दो है ना, वो इधर आगे की तरफ कोऑर्डिनेट कर देता है, तो लोन पेयर जिधर की तरफ मूव होता है ना उधर माइनस होता है, ठीक है। तो ये आ गया, इसका तो पूरा हो गया भाई, इसने इसको दे दिया तो इस पे प्लस, इस पे माइनस, और वो जैसे ही माइनस आया आगे चला गया, ठीक है। वैसे ये इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है होती है, देख लो कौन कौन सी है। ये वाली रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होती है, ये वाली भी होती है, ये वाली भी होती है, ये वाली नहीं होती है, ठीक है। तो ये वाली रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इसकी नहीं है। आप यू भी काउंट करके देख सकते हैं भाई, थ्री और टू फाइव फाइव बॉन्डिंग कर रहा है ये, जो नहीं है possible. Clear. Next, BCl3 is a planar molecule while NCl3 is pyramidal because, ये कह रहा है BCl3 planar है जबकि N, NCl3 आपका पिरामिडल है। तो देखो BCl3 की बात करें तो इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, sp2, lone pair क्या है, जीरो है। NCl3 की बात करें हाइब्रिडाइजेशन इसका होता है sp3 और इसमें आ गया लोन पेयर एक, लोन पेयर एक आते ही इसकी ज्योमेट्री डिस्टर्ब हो जाएगी और इसका कैसा होगा, B C L C L C L. तो दो हो सकते हैं, एक तो हाइब्रिडाइजेशन इसमें मुद्दा बता सकते हैं, अगर हाइब्रिडाइजेशन है तो हाइब्रिडाइजेशन, नहीं है तो लोन पेयर बता दो। तो आ जाओ, BCl3 has no lone pair, बात तो सही है, of electron, but NCl3 has a lone pair of electron. तो पहला ऑप्शन बिल्कुल ठीक जा रहा है। और पढ़ लेते हैं, BCl3 polarity का यहां कोई रोल नहीं होता है भाई शेप के अंदर, मैं इसके साथ एग्री नहीं करता। फिर नाइट्रोजन है, atom is smaller than boron atom, तो इसका कोई फर्क नहीं पड़ता, साइज का भी हाइब्रिडाइजेशन पे फर्क पड़ता है, तो मैं तो इसको भी कैंसिल कर रहा हूं। NCl bond is more covalent, covalent का इसका तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ता भाई, बॉन्ड नेचर का तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा, सिर्फ हाइब्रिडाइजेशन की वजह से शेप बदलती है, फिर लोन पेयर की वजह से शेप बदलती है। तो अपना आंसर लोन पेयर के हिसाब से दे देंगे यहाँ पहला। Next question, the correct order of increasing bond angles in the following triatomic species, निम्नलिखित त्रिपरमाणु प्रजातियों में बंध कोण का बढ़ता हुआ क्रम। इसको यूं करो आप, NO2 plus है, NO2 है, NO2 minus है। सबसे पहले हाइब्रिडाइजेशन निकालो। हाइब्रिडाइजेशन इसका मैं निकाल चुका हूं, sp, sp2, ऐसे कैसे हुआ देखो, अपना आप कहोगे अब आपकी ट्रिक फेल हो गई, नहीं हुई भैया। देखो n is equals to, ठीक है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन फाइव टू, तो कितना आ गया टू पॉइंट फोर फाइव आया कि नहीं आया। अब देखो अगर आपका बॉन्ड ऑर्डर है टू पॉइंट फाइव, थ्री पॉइंट फाइव ऐसे आ जाता है, सॉरी बॉन्ड ऑर्डर क्या है ये, number of hybrid orbital, clear, fraction में आ जाते हैं आपके, जैसे फ्रैक्शन में आ गया भाई फाइव बाई टू आ गया, ठीक है, तो टू पॉइंट फाइव रिजल्टेंट आ गया। तो क्या करें, तो आप देखो साइड एटम ऑक्सीजन या फ्लोरीन है क्या, अगर साइड एटम ऑक्सीजन और फ्लोरीन है तो आप उसमें प्लस जीरो पॉइंट फाइव और जोड़ दो, तो ये कितना आ जाएगा थ्री, तो हाइब्रिडाइजेशन sp2। Clear. फिर दूसरा अपने NO2 minus का देखें तो NO2 minus का आपको मेजर करके देख लेना, sp2 आएगा, पहले कर चुके हैं। और वो ट्रिक आप ये देख लो, इसका फर्क सीधा सीधा CH3 free radical. तो देखो वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, four plus three side atom two, तो कितना आ गया 3.5। अब साइड एटम हाइड्रोजन है, साइड एटम हाइड्रोजन है ना, तो एक चीज का ध्यान रखना, अगर साइड एटम फ्लोरीन और ऑक्सीजन है तो 0.5 जोड़ दो, और अगर अदर कोई एटम है तो माइनस जीरो पॉइंट फाइव कर दो, तो यहाँ पे माइनस जीरो पॉइंट फाइव, तो कितना आ गया 3, तो हाइब्रिडाइजेशन हो गया sp2। और अगर इसी की जगह ये फ्री रेडिकल किसके साथ होता, CF3 के साथ, तो वही आपका 3.5 आता, लेकिन साइड एटम कौन है, फ्लोरीन, तो प्लस जीरो पॉइंट फाइव, तो कितना आ गया 4, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन हो गया sp3। तो आप ये ध्यान रखो, अगर आपके हाइब्रिड ऑर्बिटल फ्रैक्शन में आ गए हैं, डेसिबल में आ गए, तो आप एक काम करो, साइड एटम ढूंढो, साइड एटम ऑक्सीजन या फ्लोरीन है तो उसमें प्लस जीरो पॉइंट फाइव जोड़ दो, और अगर अदर कोई एटम है तो उसमें से माइनस जीरो पॉइंट फाइव कर दो। बात सिंपल सी है, क्लियर। तो ये हो गया। अब देखो इसके पास लोन पेयर 0 है, तो ये लो nitrogen double bond double bond, क्योंकि एन की वैल्यू 2 है और 2 सिग्मा है, ये प्लस हो गया, बॉन्ड एंगल कितना आ गया 180 का। इसके पास आ जाओ, इसके पास लोन पेयर नहीं है, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि देख लो आप यहां से 5 होते हैं, 2 और 2 4, यहां आगे बच गया एक, तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कोई ज्यादा स्पेस नहीं करता है, और ऊपर से यहां पाई बॉन्ड पाई बॉन्ड में हाई रिपल्सन लगेगा, तो बॉन्ड एंगल लगभग 132 के आसपास आ जाता है। क्लियर। फिर आए अपन NO2 minus के पास, होना तो 120 सही है, लेकिन 120 से भी ज्यादा चला गया ये, ठीक है। फिर आ जाओ NO2 minus, इसके पास लोन पेयर कितना है, 1 है, क्योंकि 3 होने चाहिए तो सिग्मा तो 2 ही है, तो एक लोन पेयर है, तो नाइट्रोजन ये lone pair double bond O और O minus, तो ये लोन पेयर इसको अंदर दबा देता है, तो बॉन्ड एंगल कितना आ जाएगा 109 से थोड़ा सा कम हो जाएगा। क्लियर। तो सॉरी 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 sp2 है ना, सॉरी 120 से थोड़ा सा कम हो जाएगा। अरे मिट जा भाई, ये लो। तो देखो आपको कैसा ऑर्डर बताना है, इंक्रीजिंग ऑर्डर। तो सबसे ज्यादा NO2 plus, फिर उसके बाद में 132 NO2, सबसे कम NO2 minus. कौन सा है NO2 minus? हाँ NO2 minus, NO2, NO2 plus, fourth. Clear.
ऐसे ही आपको एक सवाल दे देता हूं, आप खुद कर लेना। N H two minus, N H three और एन एच फोर प्लस, आप करना, देखिए आपका क्या आता है आंसर, ठीक है। इसका आंसर का सही ऑर्डर ये रहेगा, एन एच थ्री रहेगा, एन एच फोर प्लस रहेगा, फिर एन एच थ्री रहेगा, फिर एन एच टू माइनस रहेगा। करना देखिए सोल्व इसको, ठीक है। Next question, which of the following is the correct increasing order of bond angle. आपको बॉन्ड एंगल का ऑर्डर बताना है, ठीक है। तो आ जाओ, सबसे पहले तो इन स्पीसीज कौन कौन सी हैं वो अलग कर लो। एक तो है N H three, N H three में हाइब्रिडाइजेशन होता है एस पी थ्री, एन इसके अंदर होते हैं, एस पी थ्री का मतलब चार है, सिग्मा लेकिन इसमें तीन है, लोन पेयर कितना है, एक है। ये डेटा लिख लो पहले। फिर आपका आ जाओ सी एच फोर, हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एस पी थ्री है, एन की वैल्यू फोर है, सिग्मा भी फोर है, लोन पेयर जीरो है, तो इसका तो बॉन्ड एंगल सीधा ही लिख दो आपका वन जीरो नाइन एट है, इसमें तो सोचने की जरूरत ही नहीं है। फिर आ जाओ आपके पास C two H two, C two H two, C two H two में देखो सी ये होगा सी एच एच, इसका भी एस पी हाइब्रिडाइजेशन, इसका भी एस पी, तो हाइब्रिडाइजेशन होगा एस पी, ठीक है। और इसके अंदर लोन पेयर की बात कर लेते हैं, क्योंकि ये तो पॉलीएटॉमिक है ना, सॉरी पॉलीसेंट्रिक, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, लोन पेयर जीरो है, और बॉन्ड एंगल कितना आ जाएगा आपका वन एटी, क्लियर। फिर उसके बाद में आ जाओ कौन है, एच टू ओ है, तो एच टू ओ में देख लो हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एस पी थ्री है, तो एन की वैल्यू फोर, सिग्मा कितने टू है, तो लोन पेयर कितने आ गए टू। तो देखो ये, ये और ये सबसे ज्यादा तो ये हो गया सी टू एच टू, सोचने की जरूरत ही नहीं है। अब एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन का एस पी से कम होता है बॉन्ड एंगल, अब ये बच गए, इसमें कोई लोन पेयर नहीं है इसलिए बॉन्ड एंगल आ गया अब इसका सी एच फोर। अब देखो एन एच थ्री और एच टू ओ में क्या होता है, ये तो रहा एन एच थ्री एक लोन पेयर, और ये रहा आपका एच टू ओ दो लोन पेयर। तो यहां पर देखो लोन पेयर इसको अंदर दबाएगा, और यहां पर तो lone pair lone pair repulsion है, इधर से भी लोन पेयर इधर से भी लोन पेयर ज्यादा दबाएगा, तो ये भी वन जीरो नाइन से कम होगा, ये भी वन जीरो नाइन से कम होगा, लेकिन ये बहुत ज्यादा कम हो जाएगा क्योंकि दो लोन पेयर यहां पर काम कर रहे हैं रिपल्सन के लिए। तो ये तो लगभग एक सौ चार के आसपास आएगा और ये ऑलमोस्ट वन जीरो सेवन के आसपास आएगा। तो देखा जाए तो पहले तो आ जाएगा एन एच थ्री और सबसे कम आ जाएगा एच टू ओ। तो देखो ऐसा कौन सा है, हो हो फोर्थ ही आ गया, बिल्कुल सिंपल सी चीज थी, कोई दिक्कत नहीं। Next question, Bond angle in H2O is 105. This fact can be best explained with the help of. ये कह रहा है कि इसका बॉन्ड एंगल है sp3 hybridise ना होने को <laughs> तो होना तो कितना चाहिए, 10928 का होना चाहिए, लेकिन ये 104 ही आ रहा है, 104.5। ऐसा क्यों हो रहा है? तो बिल्कुल सिंपल सा, यहाँ पे देखो दो लोन पेयर है, एक लोन पेयर ये रहा, एक लोन पेयर ये रहा, तो ये लोन पेयर क्या करेंगे, इसको अंदर की तरफ दगाएगा और ये इसको अंदर की, तो 109 से कम हो जाएगा। ठीक है, तो लोन पेयर के द्वारा ज्योमेट्री को डिस्ट्रॉय करना या बॉन्ड एंगल को चेंज करना, ये वेस्पर थ्योरी होती है, valence shell electron pair repulsion theory. Clear? तो आ जाओ, valence shell electron pair repulsion theory, बिल्कुल valence shell electron pair repulsion theory से इसको अपन समझा सकते हैं। यही एक्सप्लेन करेगा इसको कमाने का मतलब, भाई लोन पेयर ज्यादा स्पेस कवर करता है तो वो दबाएगा तो बॉन्ड एंगल कम हो जाएगा। तो वेस्पर थ्योरी है जो इस बात को समझाती है। बात आ गई समझ में। फिर दूसरा देखें मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी, इसके कोई रोल नहीं है। बाकी फिर क्या कह रहा है हाइड्रोजन बॉन्ड, इसका भी कोई रोल नहीं है। हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन परमाणु के मध्य इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का भी कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, होता है डिफरेंस। देखो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस अगर मान लो कि ज्यादा है तो बॉन्ड क्या हो जाएगा, स्मॉल हो जाएगा। छोटा बॉन्ड होता है कम जगह घेरता है, कम जगह घेरता है तो बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर में रिपल्सन कम होता है, तो इस वजह से बॉन्ड एंगल कम हो जाएगा। बड़ा बॉन्ड है तो बॉन्ड ज्यादा जगह घेरेगा, ज्यादा जगह घेरेगा तो बॉन्ड बॉन्ड में रिपल्सन ज्यादा होगा तो बॉन्ड एंगल फैल जाएगा। पड़ता है फर्क, लेकिन इतना नहीं है। यहाँ पे जो रीजन है ना वो कौन सा आ रहा है, valence electron repulsion theory. Clear? Next, the correct order in which the oxygen oxygen bond length increase in the following in, तो सही ओ ओ की बंद लंबाई का क्रम, बंद बॉन्ड लेंथ है ना वो आप बता सकते हो बॉन्ड ऑर्डर से। मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था आपको कि जो आपकी बॉन्ड लेंथ होती है वो बॉन्ड ऑर्डर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होती है। तो आ जाओ, एक तो आपको H2O2 दिया है, तो इसकी स्ट्रक्चर बना के देखो, HOOH, तो ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच सिंगल बॉन्ड है तो यहां बॉन्ड ऑर्डर क्या आ गया एक। Clear? Half open book like structure होती है इसमें। हाफ ओपन बुक लाइक कैसे समझ सकते हो आप, यूं समझ सकते हो, जैसे बुक है क्लोज है उसको यूं खोल दिया, क्लियर? तो एक ऑक्सीजन यहां, एक यहां, फिर एक हाइड्रोजन इस पे और एक इस पे। बात आ गई समझ में? ऐसे half open book like structure होती है। तो ये हो गया बॉन्ड। फिर दूसरा क्या दिया है, O3, O3 का भी देख लेते हैं। तो O3 में क्या होता है, देखो oxygen double bond O और दूसरी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इसकी ओ, ये लोन पेयर रही, ये कोऑर्डिनेट और ये डबल बॉन्ड। तो बॉन्ड ऑर्डर कैसे निकालोगे? बॉन्ड ऑर्डर निकाला जाता है टोटल बॉन्ड तो दो और एक तीन, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कुल दो, तो टू का डिवाइड कर दो, कितना आ गया वन पॉइंट फाइव। इसका बॉन्ड ऑर्डर है वन पॉइंट फाइव। O two की बात करूं तो O2 का O double bond O, तो बॉन्ड ऑर्डर कितना होता है दो, दो बॉन्ड है ना, कोई रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इसकी है नहीं, या एमओटी से इसका निकाल सकते हैं बॉन्ड ऑर्डर। क्लियर? एमओटी से कैसे निकाल सकते हैं, चलो ये चीज मैं बता ही देता हूं, आगे काम में आएगी। नेक्स्ट पेज लेते हैं, वेकेंट। O2 है तो एमओटी से इसका कॉन्फ़िगरेशन लिखो। ऑक्सीजन में कितना इलेक्ट्रॉन होता है आठ, दो ऑक्सीजन में कितना हो गया सोलह, तो कॉन्फ़िगरेशन लिखो। एक चीज का ध्यान रखना, अगर मोनोएटॉमिक स्पीसीज है उसके इलेक्ट्रॉन एटॉमिक ऑर्बिटल में भरे जाते हैं, किसमें, one S one, one S two S है। और अगर आपके पास क्या है डाई एटॉमिक है, जैसे ओ टू डाई एटॉमिक है, दो एटॉम है, मॉलिक्यूल है, तो मॉलिक्यूल्स के इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में भरे जाते हैं। मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बोले तो एमओटी के अनुसार। आ जाओ, sigma one S two, sigma one S star two, sigma two S two, sigma two S star two. फिर देखो अगर इलेक्ट्रॉन फोर्टीन से ज्यादा हो जाते हैं तो सिग्मा टू पी जेड है वो नीचे आ जाता है, ये ध्यान रखो। पाई तो दो साथ में होते हैं, पी एक्स और पी वाई, और सिग्मा अकेला होता है, एक हल्का होता है, हमेशा बाद में रहता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन चौदह से ज्यादा हो गए तो हल्का हल्का नहीं रहेगा, हल्का भारी हो जाएगा, इसका मतलब वो पहले पर आ जाएगा। ये देख लो आप, वह रीजन ये नहीं है, ये ट्रिक है अपनी, बाकी तो एनर्जी के ऑर्डर में भरे जाते हैं, ठीक है। सिग्मा टू पी जेड ये पहले भरा जाएगा, फिर पाई टू पी एक्स, इनकी बराबर एनर्जी है पाई टू पी एक्स, तो पहले दोनों में एक एक जाएगा, फिर एक एक और जाएगा, फिर आपका pi two P X star pi two P Y star, ठीक है। अब देखो कितने इलेक्ट्रॉन हो गए यहां तक, two four six two eight two ten, एक मिनट, हाँ टेन, टेन और फोर फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन। अब बॉन्ड ऑर्डर कैसे निकालते हैं? Bonding electron minus anti bonding electron. Bonding देखो टू फोर सिक्स, सिक्स और फोर टेन। एंटी बॉन्डिंग देखो टू स्टार वाले एंटी बॉन्डिंग है two two four four four, two two four two six, six divide by two. मतलब है बॉन्ड ऑर्डर कैसे निकाला जाएगा? Bond order is equal to bonding electron minus non bonding electron बटे हुए टू, या एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन।
एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन। तो कितना आ गया? टू आ गया। तो बॉन्ड ऑर्डर मैंने टू ही तो निकाला है वहां पे, क्लियर। तो बॉन्ड ऑर्डर के बेस से ही बॉन्ड लेंथ होती है। तो सबसे ज्यादा बॉन्ड लेंथ किसमें? एच टू ओ टू में, क्योंकि इसका बॉन्ड ऑर्डर कम है, बॉन्ड लेंथ ज्यादा है। फिर किसमें? ओ थ्री में, फिर किसमें? ओ टू में। क्वेश्चन के पास आते हैं। बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा एच टू ओ टू में, फिर ओ थ्री में, फिर ओ टू में। तो आपका आंसर कौन सा आ गया? Third. Clear. Next, the pair of species of oxygen and their magnetic behavior are noted below. Which of the following presents the correct description? Oxygen की प्रजाति के युग्म तथा उसके प्रतिचुंबकीय गुण उनके साथ दिए गए निम्न में से कौन सा मिलान सही है? तो इसमें तो सिंपल सी चीज है, ये तो पता तब चलेगा जब आप इसके लिए एमओटी लिखोगे, एमओटी के अनुसार बॉन्ड ऑर्डर निकालोगे। तो एक काम करता हूं, आपको एकदम प्यारी सी ट्रिक देता हूं। अगर आपको एमओटी में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन फिल करना नहीं आता है तो भी आप बॉन्ड ऑर्डर निकाल सकते हो। कैसे? देखो, खाली पेज ले लेते हैं अपन, वहां पे समझ लेंगे, फिर मैं उसको हटाऊंगा, आप तुरंत नोट कर लेना भाई इस चीज को। देखो ये हो गया, क्लियर। इधर तो बॉन्ड ऑर्डर बढ़ेगा और इधर मैं बता रहा हूं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, क्लियर। अब आ जाओ, बॉन्ड ऑर्डर मान लो यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव है, यहाँ पे बॉन्ड ऑर्डर वन पॉइंट जीरो है, यहाँ पे वन पॉइंट फाइव है, यहाँ पे टू पॉइंट जीरो है, यहाँ पे टू पॉइंट फाइव है, यहाँ पे थ्री पॉइंट जीरो है। इससे ज्यादा बॉन्ड ऑर्डर नहीं होता है, एक एक्सेप्शन होता है सीओ प्लस, वो बाद की बात करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया। अब क्या करना है, जब एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, जब इलेक्ट्रॉन कितना होता है, एक, एक तो इसमें होता नहीं है, सीधे दो से शुरुआत होती है इसमें, ये ध्यान रखना। शुरुआत कितने से होती है, दो से। तो बॉन्ड ऑर्डर जीरो तो होगा नहीं, अपन यहीं से शुरू करेंगे। देखो यहां से, ठीक है, जीरो इलेक्ट्रॉन, फिर दो इलेक्ट्रॉन, ऐसे चलते हैं अपन। ये आ गया, फिर ये, फिर आपका ये, फिर ये, फिर वापस से ये, फिर वापस से ये, फिर ये, फिर आपका ये। अब वापस बढ़ाओ इसमें वन टू। अब थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा इसमें, रुको। इसमें क्या करना है, यूं जो लाइन बना लेना आप पहले, ताकि समझ में आ जाएंगी चीजें, ताकि तिरछा ना बन जाए। मैं सीधी सीधी लाइन ही खींच देता हूं, क्लियर।
ये हो गया, ये हो गए। अब आप इस चीज को समझो, ये हो गया, क्लियर। थोड़ी सी इंक चेंज कर लेते हैं, मिक्स में ना हो चीजें। यहां से हो गया था। ये आपको चार्ट बना लेना है। देखो पहले मैंने क्या किया, जीरो से शुरू किया, एक तक लेके गया, फिर जीरो आ गया, फिर एक तक लेके गया, फिर जीरो आ गया, फिर तीन तक लेके गया, फिर जीरो आ गया। कुछ नहीं करना है और काउंटिंग रखनी है जी पॉइंट फाइव के डिफरेंस से ही। तो देखो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, ये कितने इलेक्ट्रॉन है, दो। यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन होंगे जब इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएं, चार। यहाँ पे कितने हो जब इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएं, छह, आठ, दस, बारह। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, सॉरी सॉरी, हम्म, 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 कहाँ गया, कहाँ गया, मिटाना पड़ेगा, एक मिनट, ये पूरा हो गया, एक मिनट रुकना भाई, ये हो गया, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, इधर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है तो आ जाओ काउंटिंग दे दो नंबर से। जब इलेक्ट्रॉन आपके पास कितने हो जाएं, दो हो जाएंगे तो जीरो हो जाएगा। एक इलेक्ट्रॉन हो, दो हो, तीन हो, चार हो, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और ये बीस। ये टेबल आपको बनानी है। ये नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं इधर, ये जीरो इलेक्ट्रॉन है यहाँ, क्लियर। अब देखो पीछे चलते हैं अपन, यहां से आओ, सबसे पहले आ रहा है O two plus. O two plus का बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा? क्लियर? तो O two plus का बॉन्ड ऑर्डर कैसे निकालोगे? ऑक्सीजन में कितना इलेक्ट्रॉन होता है? आठ, तो दो ऑक्सीजन में कितना हो गया? सोलह। फिर एक इलेक्ट्रॉन उसने निकाल दिया प्लस का मतलब, तो वापस इलेक्ट्रॉन कितना हो गया? पंद्रह, तो पंद्रह इलेक्ट्रॉन हो गया। तो देखो पंद्रह, पंद्रह इलेक्ट्रॉन पे आप यहां आ जाओ, ये बॉन्ड ऑर्डर क्या आ गया? टू पॉइंट फाइव। मतलब है O two plus का बॉन्ड ऑर्डर होता है टू पॉइंट फाइव। फिर ऐसे ही O two का कितना होता है? सोलह इलेक्ट्रॉन होते हैं, सोलह इलेक्ट्रॉन पे बॉन्ड ऑर्डर आ जाओ, दो आ रहा है। ऐसे ही O two minus की मैं बात करूं तो इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? सत्रह होते हैं, तो सत्रह का बॉन्ड ऑर्डर कितना आता है? वन पॉइंट फाइव, इसका बॉन्ड ऑर्डर होगा वन पॉइंट फाइव। क्लियर? फिर किसके आ गया? O two minus two आ जाए, जैसे O two minus two, तो अठारह इलेक्ट्रॉन हो गए, बॉन्ड ऑर्डर क्या आ गया? एक आ गया। समझ रहे हो ना इन चीजों को? इसके अलावा जैसे नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन में कितने? चौदह इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो चौदह के बॉन्ड ऑर्डर तीन आ गया एन टू का। जैसे आपको कहे एल आई टू, लिथियम में कितना इलेक्ट्रॉन है? सिक्स, सिक्स इलेक्ट्रॉन का बॉन्ड ऑर्डर एक आ गया। तो बात समझ रहे हो ना, बिल्कुल सिंपल सी चीज है। ये आपकी टेबल है, इसको आप ड्रॉ कर लीजिएगा, ठीक है। मैं इसको अब हटा रहा हूं, पीछे आओ। अब अपना क्वेश्चन है the pair of species, अब इसमें से आपको मैच करना है, जैसे O two plus, ठीक है। बॉन्ड ऑर्डर मैंने बता दिया है, यहाँ पे बॉन्ड ऑर्डर की जरूरत है नहीं, बाकी मैंने बता दिया आपको वो चीज, ठीक है। अब अपना वापस क्वेश्चन के पास आते हैं, ठीक है। तो आओ पहला O two plus और O two both are paramagnetic. तो O two, O two का एमओटी में कॉन्फ़िगरेशन लिखो, sigma one S two, sigma one S star two, sigma two S two, sigma two S star two, फिर sigma two P Z two, pi two P X, pi two P Y, two two, फिर pi two P X star, pi two P Y star, यहाँ पे वन वन। अब आ जाओ सिंपल सा, O two है ये, O two में दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो ये कैसा हो गया? Paramagnetic. O two plus, plus का मतलब एक इलेक्ट्रॉन निकाल दे, ये गया, फिर भी एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, ये कैसा हो गया? पैरामैग्नेटिक। तो बोथ are paramagnetic, ठीक है। तो ये पहला वाला, तो आपको क्या है, कौन सा मिलान सही है, सही ढूंढना है भाई, तो आपका पहला मिलान ही आपका क्या आ गया, सही आ गया। क्लियर। आगे वाले देखो, ओ, ओ को यूं देखेंगे अकेला है ना, तो one S two, two S two, two P four, four बना के देखो, one two one two three four, दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है।
ठीक है, तो ये कैसा हो गया आपका, दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होने का मतलब पैरामैग्नेटिक। O two minus two, तो देखो O2 का ये है माइनस टू का मतलब दो इलेक्ट्रॉन और गेन कर लिया, दो इलेक्ट्रॉन और गेन करता है तो O2 minus two हो जाएगा, माइनस टू होते ही यहाँ पे टू और यहाँ पे टू, तो ये डायमैग्नेटिक हो जाएगा। तो ये तो पैरामैग्नेटिक है लेकिन ये आपका डायमैग्नेटिक है, ये गया। वैसे ही O2 minus है, O2 minus होने का मतलब है, O2 minus का मतलब है यहाँ पे इलेक्ट्रॉन कितना आ जाएगा, एक। ये लो, ये O2 minus के लिए हो गया। तो O2 minus कैसा है, ये लो O2 minus कैसा है, पैरामैग्नेटिक। O2 minus two अभी देखा था डायमैग्नेटिक है, तो ये भी गया। फिर O plus, O plus है, ये एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, फिर भी एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बचेगा, तो पैरामैग्नेटिक। O2 minus two अभी बताया था डायमैग्नेटिक, तो ये गया। सही मैच कौन सा है, फर्स्ट। नेक्स्ट, ये आ गया वो question, arrange the following in the increasing order of their bond order. तो अपन ने थोड़ी देर पहले इसके बारे में पूरा बताया था भाई। तो देखो इसका बॉन्ड ऑर्डर तो कितना आया था, देखो इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आ गया दो, इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आ गया, बॉन्डिंग एंटी बॉन्डिंग में से एक इलेक्ट्रॉन कम हो गया तो 2.5, इसका कितना आ गया 1.5, और इसका कितना आ गया 1। ये बॉन्ड ऑर्डर हो गया, क्लियर। या एक कॉन्फ़िगरेशन लिख लो और उससे सबके निकाल लो। जैसे O2 का लिख देता हूं मैं, O2 का क्या होता है, sigma one S sigma one S star two two sigma two S sigma two S star two, फिर sigma two P Z two, फिर pi two P X pi two P Y two two, फिर pi two P X star pi two P Y star, दोनों में एक एक इलेक्ट्रॉन है। डन। अब इसको देखो आप, O2 का बॉन्ड ऑर्डर, बॉन्डिंग में से एंटी बॉन्डिंग के माइनस कर दो, तो O2 का बॉन्ड ऑर्डर देखो कितना आ गया, बॉन्ड ऑर्डर, बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन कितने हैं, दस, दो, दो, चार, दो, छह, दो, आठ, दो, दस, और एंटी बॉन्डिंग के दो, दो, चार, दो, छह, डिवाइड बाई टू, तो कितना आ गया टू, बॉन्ड ऑर्डर कितना आ गया टू। फिर आपको O2 plus का करना है, प्लस का करना है मतलब एक इलेक्ट्रॉन यहां से कम हो जाएगा, प्लस का मतलब है एक इलेक्ट्रॉन यहां से कम हो जाएगा, हट गया एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन हट गया तो ये O2 plus बन गया। O2 plus के लिए एक कहां से हटा, एंटी बॉन्डिंग से, एंटी बॉन्डिंग से कम होने का मतलब ये यहाँ पे कितने हो गए, फाइव हो गए, तो ये कितना आ गया 2.5 आ गया बॉन्ड ऑर्डर O2 plus के लिए, वही मैंने निकाला। O2 minus, तो O2 का कितना होता है एक, और O2 minus का मतलब एक और जोड़ दो, और जैसे एक और और जोड़ोगे तो क्या होगा यहां पर O two minus one के लिए तो इसमें एक बढ़ जाएगा, सेवन हो जाएंगे टू, तो ये आ जाएगा वन पॉइंट फाइव, समझ गए। और अगर इसको मैं क्या कर दूं, ओ टू माइनस टू कर दूं तो एक इलेक्ट्रॉन और बढ़ जाएगा, तो कितने हो गए, ये भी एट हो गए टोटल। तो बॉन्ड ऑर्डर कितना आ जाएगा वन पॉइंट जीरो, तो वो आ गया। तो आओ अरेंज करो, कौन सा और अरेंज करना है, बढ़ता हुआ क्रम बोले तो इंक्रीजिंग ऑर्डर, और अगर यहां नहीं है तो वो टेबल बनाई थी आपका, वहां से बॉन्ड ऑर्डर निकाल के करो, ठीक है। तो यहां पे आओ, कहां पे थे, हाँ इंक्रीजिंग ऑर्डर बताना है, तो सबसे कम तो ओ टू माइनस टू का, फिर ओ टू माइनस का, फिर ओ टू का आएगा, तो फिर ओ टू का, फिर ओ टू प्लस का, तो आपका आंसर आ गया फोर्थ। फिर देख लेते हैं एक बार, इंक्रीजिंग ऑर्डर पूछा है तो इसका होता है वन, इसका वन पॉइंट फाइव, इसका टू और इसका टू पॉइंट फाइव, राइट। श्योरिटी कर लिया करो आंसर की इसे। Next, which of the following is correct statement, ठीक है। ओ टू अणु का बंध क्रम बॉन्ड ऑर्डर दो है भाई, और ये कैसा है, डायमैग्नेटिक है, नहीं ये तो पैरामैग्नेटिक है, ठीक है। तो ये तो आपका क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया। एन टू मॉलिक्यूल का बॉन्ड ऑर्डर थ्री होता है, बिल्कुल फोर्टीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, अपनी उस टेबल में जाके देखो फोर्टीन का कितना मिलेगा आपको बॉन्ड ऑर्डर, तीन मिलेगा। टेबल बनाई थी ना अभी, उस पे जाओ आप, तो कितना मिलेगा, तीन मिलेगा। या फिर आप यहाँ पे आ जाओ, फोर्टीन है, भर के दिखा देता हूं इसका, एन टू का sigma one S two, sigma one S star two, sigma two S two, sigma two S star two, फिर पाई टू पी एक्स, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन होना तो ये नीचे ही रहेगा, पाई टू पी वाई, इसमें कितना आ गया टू टू, और सिग्मा टू पी जेड ये भी टू। तो आ जाओ, बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन कितने हैं टेन, एंटी बॉन्डिंग के कितने हैं फोर, डिवाइड बाय टू कितना आ गया थ्री, बॉन्ड ऑर्डर थ्री। तो एन टू का बॉन्ड ऑर्डर थ्री होता है, ये पैरामैग्नेटिक होता है, गलत बात है, ये तो डायमैग्नेटिक है, तो ये भी गया क्योंकि अनपेड है ही नहीं। फिर एच टू, एच टू है तो एच टू में दो इलेक्ट्रॉन होता है, दो का जीरो पॉइंट फाइव होता है बॉन्ड ऑर्डर, और इसने क्या लिख दिया, जीरो लिख दिया, ये भी गलत हो गया। कैसे, देखो एच टू का क्या होता है सिग्मा वन एस टू, तो बॉन्ड ऑर्डर क्या आ गया two minus zero divide by two, तो आ गया वन, और कैसा हो गया डायमैग्नेटिक। तो ये बात तो सही है डायमैग्नेटिक है, लेकिन वो गलत होगी। सी टू, सी टू में कितना होता है सिक्स, और सिक्स ट्वेल्व है, कोई दिक्कत नहीं। आओ इसी से काम चलाने की कोशिश करते हैं भाई। Sigma two S, sigma two S star two, कितने इलेक्ट्रॉन है? बारह। ये लो भाई बारह electron, two two four two six two eight two ten two twelve है। ये किसका आ गया आपका? सी टू का आ गया। तो बॉन्ड ऑर्डर कितना आ गया? कितना आ गया? टू टू फोर टू सिक्स और two eight. Eight minus four divide by two, तो कितना आ गया? टू। बॉन्ड ऑर्डर टू होता है, सारे पेयर्ड हैं तो ये डायमैग्नेटिक होता है, तो बिल्कुल आपका फोर्थ आंसर इसमें चला जाएगा। बाकी आपकी वो टेबल Best है, समझ रहे हो। In which one of the following ionization process the bond order has increased and magnetic behavior has changed. Bond order बदल जाए, इंक्रीज हुआ है या बदल रहा है, ये देखो, ये ध्यान रखना, इंक्रीज, बॉन्ड ऑर्डर क्या करना है, इंक्रीज। क्लियर? तो आओ पहला ऑप्शन सी टू चेंज हो रहा है किसमें, सी टू प्लस टू में। क्लियर? तो यहां से सोल्व करो, C two sigma one S two sigma one S star two sigma two S two sigma two S star two, फिर pi two P X pi two P Y two two. तो इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आ रहा है, सोल्व करके देखें तो eight minus four divide by two bond order two आ गया और अनपेड इलेक्ट्रॉन क्या आ गया, जीरो आ गया, मतलब डायमैग्नेटिक है। क्लियर? फिर C two plus, C two plus जैसे ही दे दे, देखो तो सी टू है लिख लो इधर, सी टू क्या आ गया, बॉन्ड ऑर्डर तो इसका आ गया दो और अनपेड इलेक्ट्रॉन आ गए जीरो। अब सी टू प्लस, प्लस का मतलब एक इलेक्ट्रॉन कम कर दो, एक इलेक्ट्रॉन कम कर दिया तो वन हो गया, वन हो गया तो कौन सा गया है, बॉन्डिंग में से गया है, बॉन्डिंग में से गया तो बॉन्डिंग का यहां भी कम करना पड़ेगा। अब अब यहाँ पे देखो सी टू प्लस का बॉन्ड ऑर्डर क्या आ जाएगा, seven minus A two two four divide by two, तो ये आ गया वन पॉइंट फाइव। तो ये आ गया bond order C two plus का वन पॉइंट फाइव और अनपेड इलेक्ट्रॉन वन। तो देखो यहां पे लिख देता हूं मैं इसको, इसका तो टू है बॉन्ड ऑर्डर, इसका वन पॉइंट फाइव है, इसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो है, इसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन एक है। तो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी तो इसका बदल चुका है, लेकिन बॉन्ड ऑर्डर वो बदल रहा है लेकिन डिक्रीज हो रहा है, और अपने को क्या देखना है, इंक्रीज होना। इसका मतलब ये तो आंसर अपना नहीं है।
फिर आ जाओ अपने पास, किसके पास, सेकंड ऑप्शन के पास, एनओ। एनओ का तो आठ और सात पंद्रह इलेक्ट्रॉन है, फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन का कॉन्फ़िगरेशन बनना है आपको। Sigma one S two, sigma one S star two, sigma two S two, sigma two S star two. Fourteen से ज्यादा इलेक्ट्रॉन होते ही सिग्मा टू पी जेड पहले भरा जाएगा, sigma two P Z two, फिर pi two P X, pi two P Y, pi two P X star, pi two P Y star. तो इसमें टू टू कितने हो गए, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन कितने हैं, फिफ्टीन, एक इसमें जाएगा। तो बॉन्ड ऑर्डर निकालो इसका, बॉन्ड ऑर्डर कितना आ गया, तो कितना आ गया two two four two six two eight two ten, ten तो हो गए बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन, एंटी बॉन्डिंग कितने आ गए टू टू फोर, एक वो हो गया फाइव टू, तो कितना आ गया टू पॉइंट फाइव। तो इसका बॉन्ड ऑर्डर आ गया टू पॉइंट फाइव और अनपेड इलेक्ट्रॉन कितना है one. NO two plus, NO two plus का मतलब है कि एक इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन निकलने का मतलब ये खत्म, समझ रहे हो ना, ये खत्म, इसका मतलब क्या हो गया अब एंटी बॉन्डिंग के कितने आ गए, अब सिर्फ चार आ गए, चार आ गए तो बॉन्ड ऑर्डर आपका कितना आ गया, तीन आ गया। बॉन्ड ऑर्डर क्या आ गया तीन, तो बॉन्ड ऑर्डर बढ़ा है इसका और अनपेड इलेक्ट्रॉन क्या हो गए, जीरो हो गए। मतलब यहां पर बॉन्ड ऑर्डर इंक्रीज हुआ है और पैरामैग्नेटिक से डायमैग्नेटिक बना है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। फिर ऐसे मैं किसका देख लेता हूं, एन टू का और देख लेता हूं, फोर्थ ऑप्शन को पहले कर देते हैं। तो ये आपका एन टू, एन टू में भी फोर्टीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, उसके लिए सही है, सही है, तो इसके लिए बॉन्ड ऑर्डर तो थ्री आ गया और अनपेड इलेक्ट्रॉन के आगे जीरो। फिर N two plus, N two plus का मतलब है इससे एक इलेक्ट्रॉन और निकाल दो, एक इलेक्ट्रॉन और निकालने का मतलब है तेरह इलेक्ट्रॉन ही करने, ये आ गया, ये एक इलेक्ट्रॉन कम करने का मतलब है यहां पे क्या आ गया, टेन की बजाय नाइन आ गए, नाइन और बाकी माइनस तो वही two two four divide by two, तो कितना आ गया टू पॉइंट फाइव। तो बिल्कुल बॉन्ड ऑर्डर यहाँ पे कम हो गया। हाँ मैग्नेटिक प्रॉपर्टी जरूर बदल गई, लेकिन अपने को तो बॉन्ड ऑर्डर इंक्रीजिंग देखना है, तो ये आंसर भी नहीं है। अब बच गया ये ओ टू वाला और देख लो, तो यहाँ पे मैंने क्या कहा था, इलेक्ट्रॉन सोलह हो गए, सोलह होते ही हल्का हल्का नहीं रहेगा, हल्का भारी हो जाएगा। आ जाओ, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, sigma two P Z two फिर pi two P X pi two P Y two two, फिर pi two P X pi two P Y, ये स्टार वाले हैं, इनमें वन वन है। ये किसका है? ओ टू का है। किसका हो गया? ओ टू का हो गया। तो ये आ जाओ, कितना हो गया? ये कितने हो गए? दस माइनस छः डिवाइड बाई टू कितना आ गया? टू। तो बॉन्ड ऑर्डर आ गया दो। अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने हैं? दो। इसके पास एक कम कर दो, एक कम हो गया, एक जैसे ही कम हो गया एंटी बॉन्डिंग का, तो बॉन्ड ऑर्डर बढ़ जाएगा। ये कितना हो गया? फाइव। तो बॉन्ड ऑर्डर हो गया टू पॉइंट फाइव। तो बॉन्ड ऑर्डर कितना है? टू पॉइंट फाइव। बढ़ गया बॉन्ड ऑर्डर, लेकिन मैग्नेटिक प्रॉपर्टी चेंज नहीं हुई। पहले दो के कारण पैरामैग्नेटिक था, अब एक के कारण पैरामैग्नेटिक है, तो पैरामैग्नेटिक है ना, तो आपका आंसर कौन सा जाएगा? सेकंड जाएगा। अच्छा क्वेश्चन था भाई, इस टाइप के क्वेश्चन ही आते हैं जनरली। फिर आ जाए which concept best explain the orthonitrophenol is more volatile than paranitrophenol. तो इनमें से कौन सी चीज है जो ये बताती है कि ऑर्थोनाइट्रोफिनोल पैरानाइट्रोफिनोल से ज्यादा वोलेटाइल है, मतलब वाष्पशील है। देखो आप इधर आओ, ठीक है, तो ये आपका ध्यान में होगा, ये आ गई आपकी ऑर्थोनाइट्रोफिनोल, यहां पे एच बॉन्डिंग हो गई, और ऑर्थोनाइट्रोफिनोल में ये जो एच बॉन्डिंग हुई है, ठीक है, इस वजह से क्या हो गया, एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर बन गई, तो इसमें थोड़ा सा स्ट्रेन हो गया, ठीक है, और स्ट्रेन होने से इसकी क्या हो गई, बीपी है वो कम हो कम हो गया, और बीपी कम होने की वजह से इसकी वोलेटिलिटी बढ़ गई। ये सब किसकी वजह से हुआ है? इस एच बॉन्ड की वजह से हुआ है। क्लियर। फिर दूसरा चले पैरा, पैरा में क्या होता है, ये है आपका paranitrophenol, O H N double bond O O. दूसरा एक मॉलिक्यूल और आएगा, यहां पे, यहां पे बॉन्डिंग नहीं हो सकती क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्डिंग के लिए आपके पास सिक्स मेंबर रिंग बननी चाहिए, अगर इससे ज्यादा की रिंग बनती है तो वो एग्जिस्ट नहीं करती। तो यहां पे देखो one two three four five six seven eight, eight member ring बन जाती है जो स्टेबल नहीं होती। तो रिंग यहां पे कैसे बनेगी, इस टाइप से बनेगी। इधर की तरफ आपका एन डबल बॉन्ड ओ, ये है तो ऑर्थो पैरानाइट्रोफिनोल ही ना, अब ये लो ओ एच, तो यहाँ पे एच बॉन्डिंग होगी। तो यहाँ पे क्या हो गया, दो मॉलिक्यूल एक जगह जुड़ गए, एसोसिएशन हो गया, एसोसिएशन हो गया तो इसका बीपी बढ़ गया।
सिंपल सी चीज है। और बीपी बढ़ गया तो उसकी वॉलेटिलिटी कम हो गई। तो यहाँ पे इसी वजह से इनको क्या करते हैं, ऑर्थो और जो आपके पैरा आइसोमर है इनको पार्शियल आपका डिस्टिलेशन से इनको अलग किया जा सकता है, क्योंकि इनकी बीपी अलग अलग होती है। और वो किस वजह से हो रही है, यहाँ पे एच बॉन्ड की वजह से हो रही है। तो आपका आंसर क्या होगा, एच बॉन्ड होगा। Clear. Next, HCl is a gas but HF is a low boiling liquid, this is because क्यों? देखो फोन, फोन PHONU नहीं, फोन FON, मतलब जब हाइड्रोजन डायरेक्टली फ्लोरीन से या डायरेक्टली ऑक्सीजन से या डायरेक्टली नाइट्रोजन से जुड़ा होता है तो वो हाइड्रोजन बॉन्ड बनाती है। मतलब if hydrogen, if hydrogen directly bonded with highly electronegativity atom है fluorine, oxygen and nitrogen, then hydrogen bond formed, तो हमेशा हाइड्रोजन बॉन्ड बनेगा। कैसे बनेगा, आप इस चीज को यूँ समझो। अब HCl है, ठीक है, तो इसमें से तो नहीं आ रहा ना, इसका मतलब ये एच बॉन्ड नहीं बनाएगा। अभी इसके HCl हो गया और दूसरा HCl हो गया, इनके बीच अट्रैक्शन होगा, लेकिन ये कैसा होगा, इसके लिए mu is equals to not zero, इसके लिए mu is equals to not zero, यहां पे ये बॉन्ड बोला जाएगा डाइपोल डाइपोल। लेकिन यहां पे जब HF अगले HF के साथ आएगा, हालांकि जिगजैग बॉन्डिंग होती है, लेकिन मैं थोड़ा सा यूँ बना रहा हूं जल्दी, ठीक है। तो यहां पे ये जो डाइपोल डाइपोल, ये भी mu is equals to not zero है, ये भी mu is equals to not zero है। होने को तो ये डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन ही है, लेकिन इसको एच बॉन्ड बोला जाएगा। बात आ गई क्या समझे? और हमेशा ध्यान रखना, डाइपोल से ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है एच बॉन्ड, और एच बॉन्ड स्ट्रॉन्ग होने से इसके कई मॉलिक्यूल एक जगह एसोसिएट हो गए एच बॉन्ड की वजह से, इसलिए ये लिक्विड स्टेज में चला गया और ये आपका गैस रह गया। तो इसका रीजन क्या रहा, H F bond is strong, H F bond strong होता है, बात सही है। H F bond is weak, weak नहीं होता, स्ट्रॉन्ग होता है, क्योंकि हाईली इलेक्ट्रो, जितनी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाइड्रोजन जिस एटम से जुड़ा है उस एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जितनी ज्यादा होगी ना, वो एच बॉन्ड उतना ही स्ट्रॉन्ग होगा। फिर molecule aggregate because of hydrogen bonding, hydrogen bonding HF is a weak acid, तो वही HF bond is a strong, इसमें HF bond strong होता है, इस वजह से ये आपका हो जाएगा। फर्स्ट आंसर अपन इसके साथ ही चले जाएँगे। कितने क्वेश्चन हो गए टोटल है 61। एक मिनट, एक मिनट भाई, एच बॉन्ड होगा इस वजह से देखो मॉलिक्यूल एग्रीगेटेड, एक ऑप्शन और दिया है, सॉरी भाई ऑप्शन पूरे पढ़ना, halogen hydrogen bonding, H bonding की वजह से मैंने क्या बताया था, स्ट्रॉन्ग होते हैं, कई सारे मॉलिक्यूल एक जगह एग्रीगेट हो जाते हैं। अगर ये ऑप्शन मिल गया तो वो उससे ज्यादा बेटर है, तो आप किसके साथ जाओगे, थर्ड के साथ जाओगे। सॉरी ध्यान नहीं देना, इसलिए कहता हूं कि क्वेश्चन के जो ऑप्शन है वो पूरे पढ़े, पहला आंसर मिल जाए ना तो भी आगे के आंसर आप पढ़ो।
Clear? Okay, thank you. Next question, how many hydrogen bond bonded water molecule are associated with CuSO4.5H2O? ओहो, CuSO4.5H2O के साथ कितने हाइड्रोजन बॉन्ड, ये डॉट है ना वो हाइड्रोजन बॉन्ड को ही बता रही है आपका डॉट, ठीक है। कैसे ये क्रिस्टलाइन वाटर को बता रहा है, सॉरी यहाँ पे ये क्रिस्टलाइन वाटर इसके साथ है, लेकिन कितना है वो देखो। तो कॉपर यहाँ पे देखो प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेज में है, कॉपर जब भी प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेज में होता है इसकी कोऑर्डिनेशन नंबर फोर होती है, और कोऑर्डिनेशन नंबर जो हमेशा होती है बैलेंस होती है न्यूट्रल मॉलिक्यूल से। तो चार कोऑर्डिनेशन नंबर है, चार न्यूट्रल मॉलिक्यूल चाहिए, चार लोन लिगेंड देने वाले चाहिए, तो एच टू ओ फोर आ गया, हो गए। फिर आपका ये एस ओ फोर हो गया डॉट एच टू ओ, ये आ गया। तो ये एक वाटर का मॉलिक्यूल एक एच बॉन्ड के साथ इसके साथ अटैच है। हमेशा इंटरस्टेशियल में जो भी देखो इनके बीच आयनिक बॉन्ड होगा, ये प्लस टू ये माइनस टू, यहाँ पे कोऑर्डिनेट बॉन्ड होगा, ये इसके साथ कोऑर्डिनेशन स्फीयर में लिगेंड मेटल के साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है, उपसहसंयोजक बंध है। फिर कोऑर्डिनेशन स्फीयर आपका और आयनाइजेशन स्फीयर के बीच आयनिक बॉन्ड होता है। फिर इंटरस्टेशियल स्फीयर अंतराकाश मंडल, हमेशा इंटरस्टेशियल स्फीयर मतलब कि आयनन, सॉरी आयनन मंडल मतलब आयनाइजेशन स्फीयर के साथ एच बॉन्ड के साथ जुड़ा होता है। आपको ये चीज ध्यान रखनी है। अगर आपके पास ये नहीं हुआ, आयनाइजेशन स्फीयर नहीं हुआ, तो ये भी नहीं होगा। तो कितना बना रहा है, एक वाटर का मॉलिक्यूल है, एक एच बॉन्ड के साथ इसके साथ जुड़ा हुआ है, बात खत्म, क्लियर। नेक्स्ट, NH3 का क्वथनांक PH3 की तुलना में अधिक होता है। NH3 has, has a much higher boiling point than PH3 because, simple सी चीज, फोन, इसको मत छोड़ो आप तो, फोन। तो यहां पे क्या होता है, जो अमोनिया होती है ये आगे एसोसिएट होती जाती है, समझ रहे हो ना, एच बॉन्ड की वजह से, जबकि ये इसमें हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं पाया जाता। सिंपल सी चीज है। तो ये रहा NH3 में हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, क्लियर, ये ध्यान रखना आपको। Which of the following compound show the presence of intermolecular hydrogen bond? Intermolecular hydrogen bond मतलब एक ही मॉलिक्यूल में हाइड्रोजन बॉन्ड प्रेजेंट किसमें, समझ गए? आओ सबसे पहले मैं बात करता हूं किसके, एसिटिक एसिड की। एसिटिक एसिड में अगर एच बॉन्ड बनाओगे आप तो कैसे बनाओगे, यही तो है ना एसिटिक एसिड आपका, C double bond O O H, दूसरा आ जाएगा C double bond O O H, C H three, तो यहाँ पे ये एच बॉन्ड बना, ये दो अलग मॉलिक्यूल के बीच बन रहा है, एक पहला एसिटिक एसिड का मॉलिक्यूल, ये दूसरा। तो यहां पर आपका क्या पूछ रहा है, इंट्रा, जबकि यहां बन रहा है इंटर। बात खत्म, मतलब यहां अंत पूछ रहा है, ये बन रहा है आपका कैसा, अंतरा बन रहा है। तो पहला तो गया, ऐसा ही एच टू ओ टू चला जाएगा, समझ रहे हो, ऐसा ही एच सी एन चला जाएगा। एच सी एन में भी क्या होता है, H C triple bond N. तो हालांकि वीक बनता है यहाँ क्योंकि ये डायरेक्टली कार्बन से अटैच है, फिर भी कहा जाता है कि हल्का सा एच बॉन्डिंग यहाँ पे इसकी हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से ये शो कर जाता है, लेकिन दो मॉलिक्यूल के बीच पाया जा रहा है। वैसे ही इसमें दो के बीच। सेलुलोज, सेलुलोज क्या है, एक पॉलीमर स्पीसीज है, समझ रहे हो। इसके अंदर होता क्या है आपका, देख लो सेलुलोज में कई सारी यूनिट्स होती हैं, हटा देता हूं। सेलुलोज में अभी इतना तो आप पढ़े होंगे, क्लियर। ऐसे आगे चलता रहता है, इधर भी ये यूं आगे चलता रहेगा, समझ रहे हो ना चीजों को। अच्छा सेलुलोज यूनिट, यहाँ पे आपका क्या होता है, एच ओ एच, ये आपका H O H C H two O H H, फिर आपका क्या आ गया ओ एच एच, ये हो जाएगा। तो इसमें क्या होता है, ये यहां से जैसे अब आगे वाले के पास भी होएगा C H two O H H, ये क्लियर है। अब इसमें आपको ज्यादा कुछ नहीं करना होता है, जैसे ये आपका आ गया क्या ओ एच एच, तो बस वो यहीं पे, मतलब कि ये क्या करता है इसके साथ, इस वाले के साथ जैसे एच बॉन्डिंग कर ली, समझ रहे हो ना, तो एक ही मॉलिक्यूल में एच बॉन्डिंग होगी। इसमें कई सारे हाइड्रोजन है जो डायरेक्टली ऑक्सीजन से बॉन्डेड है, तो एक ही मॉलिक्यूल में एच बॉन्डिंग हो जाएगी। तो आपका आंसर कौन सा आ जाएगा, सेलुलोज आ जाएगा, right. Next question, which of the following is incorrect statement, निम्न में से कौन सा कथन गलत है। PbF4 is covalent in nature, आपको यहां पे इनकरेक्ट स्टेटमेंट पहचानना है। ओके, तो देखो PbF4 is covalent in nature, तो एक चीज का ध्यान रखना, PbF4 covalent होता तो ये आपका एग्जिस्ट नहीं करता, ये आपका आयनिक होता है, ठीक है। ये कैसे होता है, Pb plus four और F minus, ये आयनिक बॉन्ड होता है यहाँ पे, तो ये वाला ही आपका गलत हो गया। फिर आगे देखो SiCl4 easily hydrolysed, ये बिल्कुल बात सही है। अच्छा ऐसा ही देखना था क्या, इनकरेक्ट ही देखना था, तो आंसर आपका फर्स्ट ही आ जाएगा। फिर देखो इजीली हाइड्रोलाइज्ड, तो इसमें क्या कहा जाता है, if partially जो आपका पॉजिटिव एटम है वो वेकेंट ऑर्बिटल रखता है, तो उसका हाइड्रोलाइसिस हो जाता है। तो आप यहाँ पे देखो एस आई और सी एल में इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, ये पार्शियल नेगेटिव, ये पार्शियली पॉजिटिव है और इसके पास वेकेंट डी ऑर्बिटल है, इसका मतलब इसका हाइड्रोलाइसिस हो सकता है। फिर ये कहता है इसके अंदर ये कह रहा है जी ई गैलियम एक्स फोर है ना, वो ज्यादा स्टेबल होता है इससे। तो देखो ये एक्स फोर में तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेज प्लस फोर है और इसके अंदर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेज प्लस टू है। तो इनर्ट पेयरिंग इफेक्ट में क्या होता है, नीचे की तरफ जाने पर लोअर की स्टेबिलिटी बढ़ती है, ऊपर की तरफ हायर की बढ़ती है। तो आप देखो ये आपका आ जाओ यहीं से जर्मेनियम से plus four, germanium plus two, tin आपका प्लस फोर, टिन आपका प्लस टू, पीबी आपका प्लस फोर, पीबी आपका प्लस टू। तो एक चीज देखिए, नीचे की तरफ चलेंगे ना तो लोअर की स्टेबिलिटी बढ़ेगी, मतलब ये इससे ज्यादा स्टेबल है, ये इससे ज्यादा स्टेबल है, इनर्ट पेयरिंग इफेक्ट। इसमें देखें तो हायर की स्टेबिलिटी डिक्रीज होगी। और एक चीज का ध्यान रखना, अगर इनमें आपस में कंपेयर करवाए तो ऊपर वालों में तो हमेशा हायर ज्यादा स्टेबल होती है, इसमें तो इसकी ज्यादा स्टेबिलिटी होगी, इसमें से इसकी ज्यादा स्टेबिलिटी, और नीचे वाले में लोअर की ज्यादा स्टेबिलिटी होगी। इनर्ट पेयरिंग इफेक्ट होता क्या है कि जैसे जैसे अपन नीचे चलेंगे तो लेंथेनॉइड कंट्रैक्शन आ जाता है लास्ट पीरियड में, समझ रहे हो नहीं, तो वहां पर जेड इफेक्ट ज्यादा हो जाता है, जेड इफेक्ट ज्यादा हो जाता है, इस वजह से क्या होगा कि जो एनएस इलेक्ट्रॉन है वो बॉन्ड फॉर्मेशन में इन्वॉल्व नहीं होंगे, तो वहां पर सिर्फ बॉन्ड पी वाले बनाएंगे। तो आप अगर इसका देखा जाए तो पी में दो इलेक्ट्रॉन है वही बॉन्ड बनाएगा तो प्लस टू, अगर एस वाले भी ले लेते तो प्लस फोर, लेकिन यहाँ पे लेंथेनॉइड कंट्रैक्शन की वजह से क्या हो गया, जेड इफेक्ट ज्यादा आ गया, और जेड इफेक्ट ज्यादा आ गया तो सिंपल सी चीज है, यहाँ पर क्या होगा, एनएस इलेक्ट्रॉन पर जेड इफेक्ट ज्यादा हो गया, प्रभावी नाभिकीय आवेश क्या आ गया ज्यादा, ऐसे में एनएस इलेक्ट्रॉन बॉन्ड नहीं बनाते। तो नीचे वाले में तो लोअर ज्यादा स्टेबल होती है और ऊपर वालों में हायर ज्यादा स्टेबल होती है। तो ये कह रहा है ये ज्यादा स्टेबल है, इससे बिल्कुल बात सही है। फिर S N F four is ionic in nature tin, तो ये आपका कोवेलेंट नेचर का होता है, S N plus four small size polarisation कर देगा, तो ये आपका कैसा होगा, प्लस फोर नेचर का हो, कोवेलेंट नेचर का हो जाएगा। तो ये आपके कितने क्वेश्चन हो गए, 65। तो कौन सा आंसर इसमें आ जाएगा, incorrect statement first. Clear. Next, the types of bond present in C S, अभी बनाया था देखो, सी यू एस ओ फोर में क्या होता है, एच टू ओ का तो फोर, फिर S O four dot H two O, तो ये तो इसके साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड आ गया, ये यहां पे बना लिया आयनिक बॉन्ड और ये यहां पे आ गया एच बॉन्ड। फिर दूसरी चीज देखो, आयनिक बॉन्ड को आपका इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड भी बोला जा सकता है, आयनिक बोल दो या फिर इलेक्ट्रोवेलेंट। फिर देखो एच टू ओ की स्ट्रक्चर कैसी होती है, एच एच, तो यहाँ पे कोवेलेंट बॉन्ड भी आ गया, तो मतलब इसमें कोवेलेंट बॉन्ड। इसके अलावा ये सल्फेट है S O four minus two, और मैंने कहा था कल की क्लास में अगर पॉलीएटॉमिक आयन है उसमें कोवेलेंट बॉन्ड पक्का, या इसकी स्ट्रक्चर बना के देख लो, S double bond O double bond O, ये कोवेलेंट बॉन्ड भरे पड़े हैं भाई इसमें। देखो तो यहाँ पे कौन कौन से बॉन्ड है, कोऑर्डिनेट उपसहसंयोजक बंध है, तो आ जाओ, इलेक्ट्रोवेलेंट बिल्कुल है, कोवेलेंट है बिल्कुल है, पहला ही सही है। और देखो इलेक्ट्रोवेलेंट है बिल्कुल है, ये रहा, कोऑर्डिनेट है बिल्कुल है, तो बात तो ये भी सही है, इलेक्ट्रोवेलेंट है बिल्कुल है, ये रहा, कोऑर्डिनेट है बिल्कुल ये रहा, कोवेलेंट है बिल्कुल ये रहा, बात ये भी सही है। तो इनमें से देखा जाए तो ये वाला बेटर सही लग रहा है, बाकी सही तो यहाँ पे सारे ही हैं। अगर एच बॉन्ड और होता तो इसमें एच बॉन्ड भी इन्वॉल्व है, उसके साथ जाते, समझ रहे हो ना ये चीजें। नेक्स्ट, मैं कल यही तो बात कर रहा था कि कई बार क्या होता है इनऑर्गेनिक में कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं, कल का मतलब है पीरियोडिक टेबल जब अपन डिस्कस कर रहे थे कि कई क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसके अंदर क्या होता है कि मोर देन वन आंसर आपको सही लगते हैं, तो वहां कंपेरेटिवली ज्यादा सही कौन सा होता है वो चूज करना पड़ता है। इनऑर्गेनिक में सबसे बड़ा लफड़ा यही है, ठीक है, ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। हाँ, the number and types of bond between two carbon atom in calcium carbide. Calcium carbide में दो कार्बन एटम के बीच कौन सा बॉन्ड होता है? तो कैल्शियम कार्बाइड की स्ट्रक्चर क्या होती है, सी ए सी टू। ये बना कैसे है, कैल्शियम प्लस टू है, सी टू माइनस टू है, चार्ज क्रॉस कर दिया, दो से दो गया और तो ये सी ए सी टू बन गया। इसका मतलब सी टू माइनस टू है, इसकी स्ट्रक्चर बनाओ सी ट्रिपल बॉन्ड सी, तो यहां पे ये माइनस, यहां पे माइनस, दो एटम के बीच पॉलीबॉन्ड हो तो एक सिग्मा और बाकी सारे पाई। तो आ जाओ एक सिग्मा दो पाई, ये आ गया, सिंपल सी चीज है। इसी प्रकार तो अब इसका हाइड्रोलाइसिस करवाओगे तो क्या होगा, आप ये चीज ध्यान रखना, हाइड्रोलाइसिस कराओगे तो ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा और ये बन जाएगा C two H two acetylene gas यहां से रिलीज होगी। ऐसे ही आपका क्या होता है, बेरिलियम कार्बाइड होता है बी टू सी या A L four C three, तो इसमें जो कार्बन होता है ना दोनों में ही सी माइनस फोर फॉर्म में होता है। तो अगर इसका आप हाइड्रोलाइसिस करवाते हो तो ये तो बेरिलियम हाइड्रोक्साइड बनाएगा और साथ में मीथेन गैस निकलेगी। वैसे ये एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड बनाएगा और साथ में मीथेन गैस निकल जाएगी, मीथेन गैस निकलेगी सी एच फोर। बात आ गई समझ में? तो इनको तो क्या बोलते हैं अपन, मेथिनेलाइड, इसको क्या बोलते हैं, एसिटिनेलाइड, ठीक है। एक होता है प्रोपिनेलाइड।
वो भी बता देता हूं अब जब इतनी बात आ गई, M G two C three, M G two C three. तो अगर एल्यूमिनियम कार्बाइड बेरिलियम कार्बाइड की बात करें तो वहां ना तो सिग्मा है ना पाई है, ठीक है। अब आ जाए इसमें, तो ये क्या होता है, ये कैसे बना है देखो, एम जी प्लस टू था और सी थ्री माइनस फोर था, तो ये बन गया M G four C three two, तो टू टू, तो ये बन गया M G two C three. तो इसकी स्ट्रक्चर कैसे होगी, C triple bond C C, ये माइनस का तीन हो गया, ये माइनस ऐसे है। तो इसमें सिग्मा कितना है, एक दो, पाई कितना है दो, प्रोपिनेलाइड इसको कहा जाता है। पाई भी दो है, सिग्मा भी दो है। अगर इसका हाइड्रोलाइसिस करवाओगे तो क्या होगा, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा, और साथ में सी थ्री, तो तीन तो थे ही और चार हाइड्रोजन से प्रोपाइन यहां से निकल जाएगी। बात आ गई क्या समझ में? तो कार्बाइड तीन प्रकार के हो गए, मेथिनिलाइड कौन है, बेरिलियम कार्बाइड, एल्यूमिनियम कार्बाइड। फिर एसिटिनेलाइड, एसिटिनेलाइड में कौन आ गया आपका, कैल्शियम कार्बाइड, एसिटिलीन निकलेगी। और फिर आपका आ गया प्रोपिनेलाइड, प्रोपिनेलाइड में कौन आ गया आपका M G two C three magnesium carbide. तो इससे रिलेटेड और कोई क्वेश्चन आएंगे तो मेरे हिसाब से गलत नहीं होनी चाहिए। अब next, which of the following contain both polar and non polar bond. निम्नलिखित में से किसमें ध्रुवीय और अध्रुवीय, पोलर भी और नॉन पोलर बॉन्ड भी हो। तो यहीं से आप स्टडी करना शुरू कर दो, इसको तोड़ो, N H four plus C L minus, clear. ये तो आयनिक बॉन्ड था, ये तो गया। अब यहां से आओ, H H H H plus, तो देखो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.1 होती है और इसकी 3.0 होती है। तो यहाँ पे ये बॉन्ड भी पोलर है, ये भी पोलर है, ये भी पोलर है, ये वाला आयनिक आ गया था, तो इसमें तो सारे बॉन्ड पोलर हैं और एक आयनिक है, तो नॉन पोलर का तो सवाल ही नहीं उठता, ये तो गया। फिर आओ एस सी एन में, H C triple bond N, और इसमें क्या हो गया, ये आ गया एस सी एन यही है। तो इसमें देखो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कितनी है, 2.5, इसकी 2.1 और इसकी कितनी होती है 3.0। तो ये भी पोलर है, ये भी पोलर है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है अगर जिनके बीच बॉन्ड है तो वो पोलर बॉन्ड होंगे। तो ये भी गया, ये गया, ये गया। इसमें आ जाओ H O O H, 2.1, 3.5, 3.5, 2.1, ये पोलर, ये पोलर, लेकिन यहां पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस जीरो, ये नॉन पोलर। तो ये है जिसमें पोलर भी है, नॉन पोलर बॉन्ड भी है। इसकी बात करें तो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.5, इसकी 2.1, तो यहाँ पे भी पोलर है बॉन्ड। तो कौन सा आंसर आएगा, थर्ड आंसर आएगा इसका। Next, The correct order of increasing CO bond length of, simple सी चीज वही बॉन्ड ऑर्डर बताना है। बॉन्ड ऑर्डर आ गया ना तो बॉन्ड लेंथ आ गई। तो पहले तो डाई एटॉमिक कौन सा है, सीओ डाई एटॉमिक है भाई। तो सीओ का देखो आठ और छह चौदह, वही निकाल के दे दो, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन के लिए बॉन्ड ऑर्डर होता है थ्री, थ्री, ठीक है। यूं होती है इसकी स्ट्रक्चर, ओह सॉरी, ये होती है इसकी स्ट्रक्चर, क्लियर। तो बॉन्ड ऑर्डर कितना आ गया, थ्री। फिर आप आओ किसकी, सीओ टू की, बॉन्ड ऑर्डर क्या आ गया, दो। यहां भी दो हमेशा है, यहाँ पे भी दो हमेशा बने रहेंगे, तो बॉन्ड ऑर्डर हमेशा इसका क्या रहेगा, दो रहेगा। फिर आओ CO three minus two, CO three minus two, तो इसकी शेप कैसी आएगी, O minus O minus double bond O. तो टोटल बॉन्ड कितने हैं, फोर। डन। रेजोनेटिव स्ट्रक्चर कितनी होंगी, जितनी ऑक्सीजन है उन सब में घूमेगा पाई बॉन्ड, ये पाई बॉन्ड हर ऑक्सीजन के साथ जाएगा तो तीन रेजोनेटिव हो जाएंगे, तीन ऑक्सीजन है तो थ्री। तो फोर में थ्री का डिवाइड कर दो, कितना आ गया, थ्री, एक बार गया थ्री, तो वन पॉइंट थ्री थ्री आ गया। तो सबसे ज्यादा बॉन्ड ऑर्डर तो इसका है, तो सबसे छोटी बॉन्ड लेंथ इसकी, फिर सीओ टू की, सबसे बड़ी सीओ थ्री माइनस टू की। बॉन्ड ऑर्डर से उल्टी जाएगी ना बॉन्ड लेंथ, तो आ जाओ सीओ नहीं, CO CO two CO three minus two, कौन सा आ गया, फोर्थ आंसर आ गया, right. Next question, match the xenon compound in with it structure is column है, वो कॉलम से इनमें मैच करना है जीनॉन को, ठीक है। एक्स ई एफ फोर, सबसे पहले एक्स ई एफ फोर की बात करता हूं मैं, एक्स ई एफ फोर, तो आ जाओ आठ चार बारह टू आ गया छह, हाइब्रिडाइजेशन आ गया S P three D two. तो एन की वैल्यू तो क्या आ गई सिक्स, सिग्मा कितने चार, तो लोन पेयर कितने आ गए दो। तो आ जाओ जीनॉन, ये फ्लोरीन, ये फ्लोरीन, ये फ्लोरीन और ये फ्लोरीन, ऊपर लोन पेयर और नीचे लोन पेयर, तो स्क्वायर प्लेनर है ये, क्लियर। ऐसा क्यों आप प्लेन स्क्वायर प्लेनर क्यों बोल दिया मैंने इसको, आप यूं देखो ये चार एक ही प्लेन में हो गए फ्लोरीन के साथ, अब ऊपर वाला लोन पेयर नीचे दबाएगा तो नीचे वाला वापस ऊपर उठा देगा, तो ये प्लेनर हो जाएगी स्ट्रक्चर। तो ए तो मैच कर रहा है किससे, सेकंड से, क्लियर। फिर आ जाओ एक्स ई एफ सिक्स के पास, जीनॉन एफ सिक्स की अपन बात करते हैं, जीनॉन हेक्साफ्लोराइड की, तो आ जाओ इसके लिए भी एक्स ई एफ सिक्स, ठीक है। तो यहां से अपन बात करें तो एन की वही एट और सिक्स टू, तो कितना आ गया सेवन, तो एन की वैल्यू तो सेवन है, तो सिग्मा कितने हैं सिक्स, तो लोन पेयर कितना आ गया सेवन माइनस सिक्स वन। तो आ जाओ इसकी शेप बनाओ, तो ये जीनॉन आ गया, one two three four five six, six bond हो गए, एक लोन पेयर आ गया। तो इसको क्या बोल सकते हैं आप, इसको बोल सकते हो पेंटागोनल पिरामिडल बोल दो, या इसको डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल भी बोल दिया जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि इसमें जो लोन पेयर आता है उसका अरेंजमेंट यूं आप शो कर सकते हो, यूं हो जाता है इसकी स्ट्रक्चर जीनॉन, क्योंकि लोन पेयर यहाँ वाली जगह पे आता है इसमें, तो ये आ जाएगा। फिर कहाँ होगा ये, ये और ये एक लोन पेयर। क्लियर? तो आप इसके साथ आ सकते हो, किसके साथ, डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल। अलग इंक से कर देते हैं इसको ताकि आपके ध्यान में रहे। ये इसके साथ मैच हो गया, इसको मैंने मैच कर दिया इसके साथ। फिर आ जाओ किसको, XeO4 को। XeO4 को की बात कर लेते हैं अपन। XeOF4, वही 8 और 4 2 आ गया 6, मतलब sp3d2। Clear? तो इसमें क्या आ जाएगा, एन की वैल्यू तो 6 है ही, लेकिन सिग्मा कितने हैं सिर्फ अब 4 1 5, तो लोन पेयर कितना आ गया 1। तो आ जाओ, ये जीनॉन 1 2 3 4, ये तो फ्लोरीन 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 फ्लोरीन, ये डबल बॉन्ड के साथ ऑक्सीजन, और ये ऊपर आ गया लोन पेयर। तो स्क्वायर है लेकिन इसने नीचे दबा दिया आप लोन पेयर ने, ठीक है, तो प्लेनर नहीं बोल सकते, स्क्वायर पिरामिडल बोलेंगे। तो ये आ गई ये। फिर उसके बाद में लास्ट अपना बच गया XeO3, XeO3, hybridisation वही sp3 आ जाएगा। तो जीनॉन एक लोन पेयर है इसके अंदर, सोल्व करके देख लेना, पहले कर चुका हूं ये मैं, ये पिरामिडल शेप, तो ये कैसा आ जाएगा, पिरामिडल शेप आ जाएगा। तो बस एग्जाम में जब सवाल करना होता है ना तो इतना सोल्व नहीं करना होता है। कैसे, पहला सोल्व करो तो एक से आपका मैच क्या हो गया था, ए से मैच हो गया था आपका सेकंड, तो ए से सेकंड वाले देखो यहां कितने दो हैं, तो आगे जाना पड़ेगा। बी से मैच हो रहा है थर्ड, तो बी से मैच होगा थर्ड, तो बी से मैच होने वाले थर्ड, तो सेकंड ये भी मैच हो गया। फिर सी से मैच हो गया आपका कौन सा, फोर्थ। ऐसा बहुत बार कम मिलता है कि इतना मैच हो जाए, नहीं होता है, तो हो गया फोर्थ। तो कौन सा मैच हो गया, सेकंड, तो सेकंड आपका आंसर हो गया। तो तीन ही सोल्व करो आप, चौथा सोल्व करने की जरूरत ही नहीं है, है ना, लेकिन अपन ने सोल्व कर रखा है। तो डी से मैच हो रहा था आपका कौन सा, फर्स्ट, तो डी से मैच हो गया फर्स्ट, आंसर अपना कौन सा आ गया, सेकंड आंसर आपका यहाँ पे आ गया, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
Identify the incorrect statement related to PCl5 from the following. तो PCl5 के बारे में पढ़ लेते हैं पहले। ये PCl5 है आपका, जिसका हाइब्रिडाइजेशन है sp3d होता है, क्योंकि ओनली PCl5 दे तो हाइब्रिडाइजेशन sp3d जाना है। फिर आप आ जाओ phosphorus Cl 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 और Cl, तो ये कैसा आ गया, ट्राइगोनल है बाई पिरामिडल, ट्राइगोनल है बाई पिरामिडल आ गया, ठीक है ना, ये आ गया। फिर एक चीज का और ध्यान देना इसमें थोड़ा सा, ये बॉन्ड होते हैं ना वो होते हैं एक्सियल, और ये बॉन्ड होता है वो होता है इक्विटोरियल। और एक चीज का ध्यान रखना, एक्सियल है ना वो बड़ा होता है किससे, इक्विटोरियल से। इसमें यहां पर एक तो sp3d में एक्सियल बड़ा होता है और एक sp3d3 में एक्सियल बड़ा होता है। sp3d2 के अंदर एक्सियल और इक्विटोरियल इक्वल लेंथ के होते हैं। जो ऊपर नीचे बॉन्ड बनते हैं ना वो एक्सियल है, बाकी जो प्लेन में बनते हैं वो आपके इक्विटोरियल है। तो बॉन्ड लेंथ की बात करें तो एक्सियल बड़ा होता है, बड़ा होता है तो जब भी बात करेंगे ये तो मोर रिएक्टिव हो जाएगा, क्यों, जैसे इसको गर्म करेंगे ये दो निकल जाएंगे, दो निकल जाएंगे तो आपका PCl5 जैसे ही हीट दोगे आपका किस में चला जाएगा, PCl3 plus Cl2 में, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन तुरंत क्या आ जाएगा, sp3 आ जाएगा। यहाँ पे क्या था, sp3d था। सारी चीजें पढ़ा दी मैंने इसके बारे में। अब आ जाओ इक्विटोरियल में तीन आपके बॉन्ड कैसे हैं, 120 के हैं, तो आ जाओ इक्विटोरियल बॉन्ड कौन सा है, एक तो ये, तो ये वो बॉन्ड एंगल 120 का, एक ये, ये बॉन्ड एंगल भी 120 का, और एक ये, ये बॉन्ड एंगल भी 120 का, तीन है, बिल्कुल सही है। तो पहला आपका स्टेटमेंट बिल्कुल है राइट है। दूसरा कह रहा है एक्सियल है, ठीक है, टू एक्सियल पी, एक मिनट भाई इसको एक्सियल कर लेना, ठीक है, ये आ जाएगा एक्सियल, अक्षीय, क्लियर। तो ये कह रहा है two axial PCl bond make an 180, तो जो एक्सियल बॉन्ड होते हैं ना ये ऊपर वाला और नीचे वाला, मतलब कि ये बात कर रहा है इस बॉन्ड एंगल की, ये बिल्कुल 180 डिग्री का होता है, ये भी सही होगा। फिर ये कह रहा है एक्सियल और निरक्सियल में दो एक्सियल होते हैं ना वो बड़े होते हैं, मैंने बता दिया, बिल्कुल ये भी सही है। Molecular is non non reactive कहा, मैंने तो कहा मोर रिएक्टिव है, तुरंत टूट जाएगा, Cl2 दे देगा, क्योंकि एक्सियल बॉन्ड बड़े हैं, बड़े बॉन्ड कमजोर होते हैं, टूट जाएंगे, ठीक है। तो अपना आंसर कौन सा हो गया, फोर्थ गलत स्टेटमेंट है यहाँ, ठीक है। Next question, The paramagnetic species among the following is, paramagnetic species देखनी है, क्लियर। तो देखो सबसे पहले बी ई पैरामैग्नेटिक स्पीसीज में सबसे देखें बी ई, ये दिखने में थोड़ी विजिबिलिटी सही नहीं आती इनकी। बी ई टू, बेरिलियम के पास कितना इलेक्ट्रॉन होता है, दो, सॉरी चार, तो दो बेरिलियम के पास आठ हो गया। तो configuration sigma one S two, इसमें क्यों भर रहे हैं, क्योंकि मॉलिक्यूल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में sigma one S star two, sigma two S two, sigma two S star two, आ जाओ। तो अनपेड इलेक्ट्रॉन क्या आ गया, जीरो, एट ही तो भरने थे, क्लियर। फिर आ जाओ बी टू के पास टेन इलेक्ट्रॉन, तो यहां तक तो ये सेम चलेगा, टेन भरने ना। फिर आगे क्या आ जाएगा, pi two P X pi two P Y, तो नाइन और टेन, अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने आ जाएंगे, दो। तो पैरामैग्नेटिक ही देखना था, ये हो गया। फिर आपका सी टू, सी टू में क्या होगा, यहां तक सेम चलेगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, pi two P X pi two P Y, बारह इलेक्ट्रॉन है तो एक एक और आ जाएंगे, तो अनपेड इलेक्ट्रॉन क्या आ जाएगा, जीरो। ये हो गया डायमैग्नेटिक। फिर उसके बाद में बात करें एन टू की, तो यहां तक पूरा सेम चला जाएगा, फिर सिग्मा टू पी जेड में टू और आ जाएंगे, यहाँ पे भी अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो, तो ये भी डायमैग्नेटिक। तो पैरामैग्नेटिक कौन सा है, सेकंड, तो आंसर is second. हाँ, तो अब अपन बात करते हैं कौन सा, 73 क्वेश्चन। 73 क्वेश्चन में क्या है आपका, which of the following Lewis acid. आपको यहाँ पे देखना है कौन सा आपका लेविस एसिड है, बिल्कुल सिंपल सी चीज है। तो लेविस एसिड के लिए ध्यान रखो आप, जो लोन पेयर लेने, लेने की नेचर रखे वो लेविस एसिड है। तो एक तो सेकंड है और थर्ड वाले के जितने भी कोवेलेंट कंपाउंड है सारे लेविस एसिड है। इसके अलावा जैसे थर्ड पीरियड वाले पी ब्लॉक में थर्ड पीरियड से नीचे वाले हैं ना, जिनके पास लोन पेयर लेने की नेचर होती है, वो सारे के सारे आपके लेविस एसिड बन सकते हैं। आगे बात समझ, तो आ जाओ अपने यहाँ पे, ये थर्ड ए का है, लेविस एसिड है, S I C L four vacant D orbital है, लेविस एसिड है, इसके पास लोन पेयर है, ये डोनेटिंग लोइस लेविस बेस है, ये आपका लेविस एसिड है, वेकेंट डी ऑर्बिटल इसके पास पड़ा है, क्लियर। ये लेविस बेस है, ये लेविस एसिड है, तो ये लेविस बेस होने की वजह से ये दोनों आंसर गए, तो आपका आंसर फर्स्ट हो गया। ओहो, ये थर्ड ए का है, ये भी लेविस एसिड है, ये थर्ड ए का, ये भी लेविस, तो ये आपके इसमें दोनों आंसर होंगे भाई। आंसर फर्स्ट भी सही है और आपका आंसर थर्ड भी सही है, क्लियर। रीजन समझ में आएगा, इसके पास वेकेंट डी ऑर्बिटल है, लोन पेयर लेने के लिए जगह है, ले सकता है, ठीक है। इसके अलावा A L C L three हो गया, B C L three हो गया, A L C L three हो गया, बिल्कुल ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन, The correct statement about iodine pentachloride and iodine tetrachloride ion. Okay, ICl5 तथा ICl4 minus के लिए सत्य कथन है। देख लेते हैं भाई, हाइब्रिडाइजेशन निकालते हुए अपने को बहुत देर हो गई, आ गया होगा अब तो समझ में। N is to valence electron कितने हैं, 7 और 5 डिवाइड बाई 2 कितना आ गया, 6। 6 का मतलब हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गया, sp3d2, right. इसकी स्ट्रक्चर बनाओ तो लोन पेयर की देखो एन की वैल्यू क्या आ गई, दो, सॉरी 6, सिग्मा कितने आ गए, जितने साइड एटम है 5, तो 6 माइनस 5 लोन पेयर कितना आ गया 1। तो आप बना के देखो, ये तो हो गया ना 1 2 3 4, ये 5, यहाँ पे क्लोरीन आ गया, ये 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 लोन पेयर आ गया। तो आप ICl5 के लिए क्या बोल सकते हो कि ICl5 का हाइब्रिडाइजेशन होता है sp3d2, कैसा होता है, स्क्वायर पिरामिडल होता है कि नहीं होता। फिर लोन पेयर इसके पास कितना होता है, एक होता है। और कुछ इसके बारे में पूछ सकता है क्या, पूछने वाली चीजें मैंने सारी लिख दी, ठीक है। फिर अपन बात करते हैं आगे, ICl4 minus आ जाओ, N is equals to seven plus four plus one, ठीक है, तो कितना आ गया, वही 6 hybridization sp3d2, same hybridization, लेकिन यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी है, वही 6, सिग्मा यहाँ पे सिर्फ 4 है, तो 6 माइनस 4 लोन पेयर कितने आ गए भाई, 2, तो स्ट्रक्चर बना दो, ये आयोडीन्स जिसपे Cl minus है वो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएगा इधर की तरफ, बाकी कोवेलेंट बॉन्ड से जुड़ जाएंगे। ये लोन पेयर आ गया, ये लोन पेयर आ गया, तो ऊपर वाला लोन पेयर नीचे दबाएगा बॉन्ड को, नीचे वाला वापस ऊपर, मतलब ये प्लेनर स्ट्रक्चर हो जाएगी। तो आ जाओ, ICl5 कैसा होता है, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल है, नहीं भाई अपन ने देख लिया, ये रहा गया। ICl5 is square pyramidal, बिल्कुल सही बात है, स्क्वायर पिरामिडल है। ICl4 is tetrahedral, tetrahedral नहीं है भाई, यहाँ पे अपन ने देखा कैसा है, ये स्क्वायर है। ICl5 square pyramidal बिल्कुल सही बात है। ICl5 square planar, बिल्कुल प्लेनर हो गया, ये अपना स्टेटमेंट सही है। Both are iso structure, iso structural नहीं है, देखो दोनों की स्ट्रक्चर अलग आ रही है, तो अपना आंसर is क्या आ जाएगा यहाँ पे, थर्ड। अब अपन लास्ट क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं Chemistry Punch 16 का। Among the following molecule ions which one is diamagnetic and has the shortest bond length. आपको ये जो भी ग्रुप दिए गए हैं ना, उनमें से आपको क्या करना है, डायमैग्नेटिक पहचानना है। अब डायमैग्नेटिक मोर देन वन हो सकते हैं इनमें, साथ में यह भी देखना है इनमें से सबसे कम बॉन्ड लेंथ किसकी है, इसका मतलब जिसका बॉन्ड ऑर्डर सबसे ज्यादा है। और इसके लिए आपको करना है ना, तो सिंपल सा आप आ जाओ पहले तो सी टू माइनस के लिए, क्लियर, सी टू माइनस।
सी टू माइनस की मैं बात करता हूं, सी टू माइनस टू कितने इलेक्ट्रॉन हो गए इसके अंदर, बारह खुद के हैं, दो वो फोर्टीन तो sigma one S two, sigma two S two, sorry sigma one S two, sigma one S star two, sigma two S two, sigma two S star two, फिर सिग्मा पहले pi, pi two P X, pi two P Y two two, फिर sigma two P Z two. Done. तो देखो इसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन ऐसे ही फोर्टीन इलेक्ट्रॉन और किसमें है, किसी में भी नहीं है, तो बस इसी का रखेंगे, ठीक है। तो इसके लिए देखिए यहां लिख देता हूं C two minus two, unpaired electron zero, bond order तीन, क्लियर। फिर आगे देखें एन टू माइनस टू, तो कितने इलेक्ट्रॉन है, सिक्सटीन, फोर्टीन से इलेक्ट्रॉन जैसे ही ज्यादा हो जाए हल्का हल्का नहीं रहेगा, हल्का भारी हो जाएगा। One sigma one S two, sigma one S star two, sigma two S two, sigma two S star two, मतलब अब सिग्मा टू पी जेड पहले भरा जाएगा, फिर pi two P X, pi two P Y, फिर pi two P X star, pi two P Y star two, sorry one और वन इसमें, ठीक है, यह हो गया। तो इसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन कितना है, एक, दो, और बॉन्ड ऑर्डर कितना है, बॉन्ड ऑर्डर मेजर करके देख लो, दो। कैसे, बॉन्डिंग में से एंटी बॉन्डिंग के निकाल के क्या डिवाइड कर दो, दो का। कैसे, बॉन्ड ऑर्डर, बॉन्डिंग ऑर्बिटल कितने हैं, दस, वो कितने हैं, सिक्स डिवाइड बाई टू आ गया टू, तो N two minus two, N two minus two, unpaired electron two, bond order भी टू। फिर सोलह इलेक्ट्रॉन ही इसमें, तो एस आई ओ टू का हो जाएगा, तो ओ टू के पास भी आ जाओ, N is to two, bond order two. फिर इसके पास एटीन इलेक्ट्रॉन हो गए, तो अगर यही कॉन्फ़िगरेशन मैं किसके लिए लेना चाहूं, O two minus two eighteen, तो दो इलेक्ट्रॉन और बढ़ा दो, ये हो गया। तो एंटी बॉन्डिंग में दो इलेक्ट्रॉन और बढ़ गए, बढ़ा दो, क्या आ जाता है, ये लो एट कितना आ गया, वन आ गया। और अनपेड इलेक्ट्रॉन अब कितना हो चुका है इसके लिए, unpaired electron zero, bond order एक, तो आ जाओ O two minus two, unpaired electron zero and bond order is one, done. अब सवाल की तरफ आ जाओ अपने, क्या कहता है, डायमैग्नेटिक कौन सा है, डायमैग्नेटिक एक तो आपका ये रहा, ठीक है, एक तो डायमैग्नेटिक आपका ये आ गया, एक डायमैग्नेटिक ये आ गया, क्लियर। फिर कह रहा है बॉन्ड लेंथ सबसे कम होनी चाहिए, बॉन्ड ऑर्डर जितना ज्यादा बॉन्ड लेंथ उतनी कम। इसका बॉन्ड ऑर्डर वन है, इसका बॉन्ड ऑर्डर थ्री है, तो इसका मतलब ये अपना राइट आंसर हो गया ये। तो ये अपना था Chemistry Punch सोलहवां एपिसोड अपना इनऑर्गेनिक का Chemical Bonding का। आपको कुछ नहीं करना, आपने इसमें क्या किया, 75 क्वेश्चन डिसाइड किए, 75 क्वेश्चन के अंदर अपने पूरा चैप्टर, बिल्कुल मैं दावे के साथ कह सकता हूं, आपने पूरा चैप्टर रिवाइज किया है, एक एक चीज। हाइब्रिडाइजेशन निकालना आपने सीखा है, एमओटी के अनुसार इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अपन ने फिलअप करना सीखा है। इसके अलावा बॉन्ड ऑर्डर की शॉर्ट ट्रिक मैंने आपको सिखाई है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होगा, आपको ऐसा ही आपको, आपको फिजिकल में मिलेगा, ऐसा ही आपको ऑर्गेनिक में मिलेगा, बस आपको साथ लगे रहना है, जुड़ना है। जैसे आपको लेटेस्ट वीडियो मिले उसको स्टडी करो, बस बात इतना सा है, पहले चैप्टर का रिवाइज करो, जिसका आप वीडियो देखने वाले उस चैप्टर को एक बार पहले पढ़ लो, क्योंकि पूरे चैप्टर से क्वेश्चंस हैं, तो इसका मतलब आपके पास पूरी थ्योरी बाइंड अप होगी, तो वो क्वेश्चन सॉल्व होंगे, और थ्योरी बाइंड अप का काम अपन कर रहे हैं। Okay, thank you.